हेलो हेलो, एक बार माइक चेक कर लें जल्दी से, वरना कल, कल के जैसा मोए मोए हो जाएगा। एक बार जल्दी से बता दो, am I audible? Am I audible and visible? हाँ, very good, very good, very good. जल्दी से बताओ, am I audible and visible? तभी, तभी मैं चिल्लाना <laughs> शुरू करूंगी यहाँ पर। एक बार जल्दी से बता दो। Okay okay, all right. Good morning my class tenthies, good morning my beautiful students and my lovely students. Welcome to Science and Fun. Welcome to your English session. I am Deepika, your English educator. कैसे हो सब लोग, कैसे हो सब लोग, जल्दी से बताओ, जल्दी से बताओ, कैसी चल रही है तैयारी? देखो पहले मैंने सोचा ना, पढ़ा तो मैं रही हूँ रोज, ठीक है, लेकिन, लेकिन एक बार हालचाल पूछ लेना भी जरूरी है, है ना, बहुत जरूरी है, because बहुत ज्यादा इस टाइम पर बच्चों के लिए डिस्ट्रैक्शन है, बहुत सारे फैक्टर्स हैं, आप लोग अलग-अलग तरह से डिस्ट्रैक्ट हो जाते हो, फोकस नहीं कर पाते हो, तो सोचा एक बार हालचाल भी पूछ ले, कैसी चल रही है तैयारी? गुटन मॉर्गन, ओके, अच्छा तो फिर फ्रेंच में ही बोल देती हूँ, बोजूर, बोजूर एवरीवन, है ना, फ्रेंच एंड English मिक्स हो गया, तुम लोग गुटन मॉर्गन कर लो, जर्मन होता है ना ये, जर्मन लैंग्वेज में, if I am not wrong. By the way language subjects का भी, रीजनल लैंग्वेज, अ, के भी एग्जाम्स वगैरह हैं, तो जो भी बच्चे रीजनल लैंग्वेज के एग्जाम्स दे रहे हैं, wish you guys all the best. Her exam में, हर एग्जाम में एकदम आग लगा के आओ, मतलब चाहे वो सब्जेक्ट देखो यहाँ है नहीं है, बट, अ, science and fun का हर एक बच्चा पूरी तरह से, आपको पता है ना, देखो एक पूरा एग्रीगेट तो बनेगा, तो एकदम अमेजिंग परफॉर्मेंस तुम्हें दे के आनी है। और जल्दी से अभी थोड़ा सा वेट कर लेती हूँ सभी बच्चों को, अभी नींद से जागो। दीपू मैम, अरे वाह, अरे वाह, हाँ बिल्कुल, मैं हूं तो डरने की क्या बात है, डरने की क्या बात है। अ, ग्रामर का सेशन आप लोगों का कल है, ठीक है, ओके, विद रीडिंग, मैं रीडिंग भी उसमें कराऊंगी। और, अ, रिसेंटली काफी बच्चों के ना मेरे पास मैसेजेस आए, आप लोगों को बड़ा कंफ्यूजन है। कुछ तो बच्चे पूछ रहे थे कि मैम, अ, बहुत से जगह पर बोला जा रहा है कि सब्जेक्ट नहीं लिखना है लेटर्स में, तो यार ऐसा कुछ नहीं है। ये देखो अलग-अलग, अलग-अलग तरह से तुम लोग कंफ्यूज मत हो, जैसा सिखाया है जैसा बताया है उसी को फॉलो करो। दस तरह की चीजों को अलग-अलग तरह से देखते हो फिर प्रॉब्लम हो जाती है, कंफ्यूज हो जाते हो। इस टाइम पर एक चीज फॉलो करो, उसको डेडिकेटेडली, बिल्कुल डेडिकेशन के साथ फॉलो करो, ठीक है, ओके। अरे यार इतना जर्मन मत बोलो मेरे साथ, मुझे जर्मनी, जर्मन नहीं आती है, मैं जर्मनी बोल रही हूँ, मुझे जर्मन नहीं आती है, ठीक है। और ग्रामर का सेशन आप लोगों का कल है मॉर्निंग में, आ, छोटा सा सेशन हम लोग ashu sir के साथ कर लेंगे, जिसमें कि आप ही लोगों ने बोला मैम उनसे ग्रामर पूछो और थोड़ा सा मिक्स क्वेश्चंस बेसिकली, ठीक है। जल्दी से जल्दी से सेशन को पहले शेयर करो फटाफट से, फटाफट से। रिपोर्टेड स्पीच सारे टॉपिक्स कराऊँगी कल, टेंशन मत लो, ठीक है। कल 8 बजे ग्रामर हम लोग करने वाले हैं। फटाफट से सेशन को शेयर करो जल्दी जल्दी से। बिल्कुल करेंगे आयुष, स्टार्ट करेंगे, बच्चों को जगा लें जल्दी से एक बार, ठीक है। Good morning Divyanshu, hello hello, मैं ठीक हूँ, मैं ठीक हूँ, तुम लोग कैसे हो? आज ना हम लोग पूरा First Flight का चैप्टर्स करेंगे। अ, बहुत से बच्चे ऐसे हैं जिनके एग्जाम है रीजनल लैंग्वेजेस का, तो मोस्ट प्रोबेबली, अ, रात को अगर आप लोगों ने वीडियो देखी है, आप लोगों को एक वीडियो भी मिली होगी अपलोडेड First Flight की, तो वो भी देख लिया होगा, तो रिविजन आपका चल रहा होगा। और यहाँ पर लाइव मैं आपको कराऊँगी, इसमें हम लोग चैप्टर का रिकॉल लेंगे सारे चैप्टर्स का, ठीक है। जिस बच्चे ने एक भी चैप्टर को टच भी नहीं किया है उसको भी ऐसा लगेगा जैसे आपने लाइन बाय लाइन पढ़ लिया है, क्योंकि मैं सारे हाईलाइटेड आई मीन इंपॉर्टेंट जो फ्रेजेस होते हैं वो भी कवर कराऊँगी, साथ में हम लोग थीम्स भी डिस्कस करेंगे, ठीक है। इनिशियल चैप्टर्स जो इंपॉर्टेंट है उनके थीम्स तो मैं आपको बताऊँगी, फिर हम लोग आपस में डिस्कस करेंगे सारा कुछ अच्छे से, और थीम्स भी लिखेंगे कि भाई थीम क्या-क्या है। देखो बहुत से बच्चे अग्री करेंगे कि एक से ज्यादा थीम्स होती है, तो वो सारा कुछ, सारा कुछ हम लोग, अ, साथ में यहाँ पर करेंगे। उसके बाद कैरेक्टर स्केच जो बहुत जरूरी है, क्योंकि कई बार हमारे पास कैरेक्टर्स को कंपेयर करने के लिए क्वेश्चंस आ जाते हैं, ठीक है। अब कैरेक्टर स्केच आपको बहुत अच्छे से कर लेना है, पैरेलल क्वेश्चंस में वो काम आएगा। थीम बेस्ड क्वेश्चंस आपको बहुत अच्छे से समझने हैं, कोई आपके इनपुट्स होंगे तो डेफिनेटली वो भी हम यहाँ पर डिस्कस करेंगे। डाउट्स में हर चैप्टर को कवर कराने के बाद, देखो बहुत आराम से मैं कराऊँगी, मुझे कोई जल्दबाजी नहीं है, आराम से तसल्ली से लेकर बैठो, खाने पीने, खाना पीना सब लेकर बैठो, क्योंकि हो सकता है, देखो मैंने बोला है कि कोई एंड टाइम नहीं है क्लास का, शुरू अभी 8 बजे हुई है लेकिन एंड कब होगी मुझे खुद को आइडिया नहीं है, ठीक है। तो और सबसे दूसरी बात जो बहुत जरूरी है, ब्रेक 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 मत करना, ठीक है। मुझे लगेगा थोड़ा सा गला मेरा आप देख रहे हो कि अब गड़बड़ होने वाला है, तो मुझे पता है कि आगे अभी और सेशंस लेने हैं, उस हिसाब से जहाँ पर मुझे लगेगा कि हाँ अभी थोड़ा सा पॉज लेना जरूरी है तो ब्रेक भी होगा, ठीक है। क्लियर? चलो अभी तुम लोगों का रेशियो ठीक नहीं लग रहा है मुझे, फटाफट सेशन को शेयर करो, फटाफट से ये लाइक और व्यूअर्स का रेशियो ठीक करो जल्दी से। उसके बाद हम लोग प्रोसीड करेंगे अपने First Flight के साथ। फुटप्रिंट्स आपकी होगी ट्वेंटी फिफ्थ को, पूरा वन गो में मैं आपको फुटप्रिंट्स करा दूँगी, रिकॉल भी हम लेंगे, क्वेश्चंस भी हम लोग करेंगे, ठीक है। चलो शुरू करें, शुरू करें जल्दी से। पहले सेशन को लाइक करो, ऐसे नहीं चलता है, ऐसे नहीं चलता है, बराबर करो, उसके बाद हम लोग शुरू करेंगे फटाफट से, फटाफट से।
Okay, by mistake letter में लाइन नहीं लीव किया तो मार्क्स डिडक्ट होते हैं। मुस्कान देखो, लो लाइन का स्पेसिंग का मैंने आप लोगों को राइटिंग सेक्शन में ऑलरेडी बताया है कि कहाँ कहाँ पर आपको स्पेसिंग देनी है। उसके अलावा पैराग्राफ्स के बीच में अगर आप स्पेसिंग नहीं भी देना चाहते और आपकी राइटिंग एकदम प्रेजेंटेबल है तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, वहां पर चलेगा। लेकिन senders address, date, receivers address, subject, इनके बीच में आपको स्पेसिंग देनी जरूरी है, ठीक है, ओके। हाँ तो यार ऑब्वियसली ना हिमांशु, टोन तो बदलेगा ही अगर आप, अ, कितने two x, three x, four x पर देखोगे, ठीक है। और याद रखना आज ashu sir की english की क्लास है, आना जरूरी है, क्योंकि देखो तुम लोग बहुत ऑलरेडी पैनिक वैनिक मचा के रखते हो, डरे रहते हो, तो ग्रामर मैं वहां पर क्वेश्चंस लेकर आऊंगी, थोड़ा टेस्ट भी कर लोगे तुम्हारी ग्रामर क्या सिचुएशन है, किन जगहों पर, मुझे भी आइडिया लग जाएगा किस पर्टिकुलर एरिया पर मुझे ज्यादा फोकस करना है कल ग्रामर की क्लास लेते हुए, और कुछ मैं उसमें लिटरेचर भी ऐड कर दूंगी, ठीक है। और हाँ, एक और इंपॉर्टेंट, अगर तुमको बीच में कहीं पर लगे कि कोई वर्ड मेरे गले के बिल्कुल यहीं तक रह गया है और बाहर नहीं क्लियर हुआ है, प्लीज कमेंट में बोल देना ma'am please repeat the sentence या जो भी है, क्योंकि मुझे थोड़ा सा डाउट है कि वर्ड्स जो है स्किप हो सकते हैं बीच बीच में, ठीक है, क्योंकि अभी गले का लग रहा है मुझे ऐसा गड़बड़, तो प्लीज इस चीज को लेकर थोड़ा सा पेशेंस रखना, समझ गए? चलो ऑल राइट, तो सबसे पहले हम लोग एक बार चैप्टर्स के ओवरव्यू लेते हैं। हमारे पास First Flight में क्या-क्या चैप्टर्स हैं। अ लेटर टू गॉड आपका सबसे पहला चैप्टर और सबसे इंपॉर्टेंट चैप्टर है ये। इससे आपके पास एक शॉर्ट आंसर टाइप तो जरूर आएगा, जरूर आएगा। A letter to God record रहा है, जितने भी पास्ट ईयर के क्वेश्चंस आप उठा लो, अ लेटर टू गॉड जितना ही इंस्पायरिंग चैप्टर है, जितना अच्छा ये चैप्टर है, जितना ईजी ये चैप्टर है, उतना ही जरूरी है, ठीक है, ओके। उसके बाद अगला हमारा Nelson Mandela long walk to freedom, ये भी जरूरी है, बच्चों को ये बड़ा डिफिकल्ट लगता है, लेकिन इसको मैं आपको बिल्कुल तर-, तरी-, तरीके से एकदम शॉर्ट पीसेस में बहुत तरीके से समझाऊंगी सारे वो इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट्स जिस पर क्वेश्चंस बनते हैं, ठीक है। लॉन्ग आंसर टाइप में आपको अभी के सेशन से बहुत हेल्प मिलेगा, क्योंकि तुम्हारे पास भर भर के कंटेंट आएगा लिखने को कि कहां पर किस कीवर्ड, किस फ्रेज का यूज करें, किस तरह से आपको अपने आंसर को एक तरह से स्ट्रक्चर करना है, ठीक है। गोल्ड गॉड गेमिंग पैसेज हमारा रा-, जिस दिन ग्रामर का सेशन है उसी दिन होगा, ओके। अच्छा, फेवरेट कौन सा फेवरेट है तुम लोगों का चैप्टर? कौन सा तुम लोगों ने Telegram चैनल ज्वाइन किया यार? कल रात को ही मैंने भेजा है, ऐसा मैं तो बिल्कुल टाइमली भेज दे रही हूँ, ऐसा कुछ नहीं है। दूसरे टेली-, Telegram चैनल को क्यों ज्वाइन कर रहे हो? लगा हुआ है देखो डिस्क्रिप्शन पर लिंक होगा, आप उसे ज्वाइन करो। इसके बाद है टू स्टोरीज अबाउट फ्लाइंग, ठीक है, जैसा कि चैप्टर का नाम है, यहाँ पे दो स्टोरीज है अबाउट फ्लाइंग। और देखो फ्लाइंग यहाँ पर अलग-अलग पर्पस से देखेंगे। पहला जो हमने देखा इसमें it is about a young seagull, ठीक है, बेबी सीगल, उसकी फ्लाइट हमने देखी, क्या उसमें ट्रांसफॉर्मेशन हुआ वो हम इसमें जानेंगे। उसके बाद दूसरा वो वाला फ्लाइट है द ब्लैक एरोप्लेन वाला फ्लाइट, ठीक है, वो हम यहाँ पर देखेंगे फर्दर। फिर आती है आप सबकी फेवरेट, मेरी फेवरेट एन फ्रैंक, ठीक है, हम लोग करेंगे from the diary of Anne Frank. और मैंने देखो अपने class 10th के सभी बच्चों को बोला है जब तुम लोगों के एग्जाम्स ओवर हो जाएँगे ये बुक जरूर पढ़ना। ये तो छोटा सा चैप्टर है तुम्हारी बुक में एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से, लेकिन एग्जाम्स ओवर होने के बाद एकदम जब फ्री हो जाओगे अपने थर्टींथ या फोर्टींथ मार्च के बाद, ये जरूर पढ़ना। जो ऑनलाइन पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं वहाँ से पढ़ना, अदरवाइज बुक परचेज कर सकते हो तो वो भी करना, ठीक है। बहुत अच्छा है, तुम लोगों को काफी इंस्पायरिंग ये लगेगा। उसके बाद अगला आता है ग्लिम्पसेस ऑफ इंडिया, ठीक है। ये जो चैप्टर है ये एक्सप्लोर कराता है हमें अलग-अलग जगहों से, ठीक है। हमने आ, अगर आप लोगों ने प्रॉपर लाइव सेशंस अटेंड किए थे, पेड बैच वालों को भी पता है कि कितनी अलग-अलग जगह घुमाया था हमने ग्लिम्पसेस ऑफ इंडिया के थ्रू, ठीक है। कौन सी कौन सी जगह थी, हम लोग गोवा घूमे थे। देखो वैसे तो जाने से रहे हम लोग साथ में, लेकिन वर्चुअली मैं अपने सभी बच्चों को कहाँ कहाँ लेकर गई, गोवा लेकर गई, कुर्ग लेकर गई, उसके बाद हम असम गए, राइट। तो इस चैप्टर्स के बहाने ही सही, देखो class 10th को तुम इतना बुरा भी मत बोलना, ग्लिम्पसेस ऑफ इंडिया की वजह से हम इतनी सारी जगहों पर घूम आए, ठीक है। इसके बाद है अ बेक, इसी में था a baker from Goa, Coorg and tea from Assam. Clear. अच्छा, बहुत बच्चे डर रहे हैं कि मैम क्या हम ये ऑथर्स के नाम याद करें, तो यार देखो इतना कोई नेसेसरी नहीं है, ठीक है, इतना कोई नेसेसरी नहीं है क्योंकि क्वेश्चंस में आपको ऑलरेडी प्रोवाइडेड होगा, ओके, ठीक है। हाँ, उसके बाद आता है हमारा प्यारा mijbil the otter. तुम्हें ऐसा नहीं लगता सारे हमारी फैमिली के कैरेक्टर्स हैं? इट्स लाइक कि अलग-अलग इंसान अलग-अलग अपने ही परिवार, जैसे एक पेट है हमारे पास यहाँ पर ऑटर, हमारे इस प्यारे से First Flight चैप्टर में ये हमारी First Flight फैमिली है, ठीक है। इसमें हमारे पास ये अलग-अलग कैरेक्टर्स हैं, अलग-अलग हमारे ऐसे समझ लो रिश्तेदार हैं जिनके पास, किसी के पास पेट है, कोई असम रहता है, कोई कुर्ग रहता है, कोई गोवा रहता है। इट्स लाइक दैट, ऐसे कनेक्ट करो अपने चैप्टर्स को, ठीक है। उसके बाद हमने मैडम राइड्स द बस पढ़ना है। वल्ली तो भाई हम तो फैन हो गए इस बच्ची की कि भाई जिस एज में हम लोग आ, को मतलब सोचो यार इतनी छोटी एज में जब हम लोग पेरेंट्स के साथ और किसी और को रिलाय ट्रस्ट भी नहीं कर सकते, वो बच्ची आराम से बस से अपने विलेज से टाउन पहुँच गई, है ना, इंटरेस्टिंग। इसके बाद था द, इसके बाद है द सरमन एट बनारस। अब यार इतना सब कुछ पढ़ लिया, थोड़ा लाइफ का लेसन भी हमें मिलना चाहिए। दुनिया भर की स्ट्रगल जो हम करते हैं कहीं ना कहीं उसमें भावुक हो जाते हैं, तो भाई यहाँ पर गौतम बुद्ध आए हैं हमें लाइफ के एक्सपीरियंस देने। फिर लास्ट में आ गया प्रपोजल, ठीक है, ये तो तुम लोगों का फेवरेट है, है ना। फॉर एन ग्रेगरी में तुमने सीखा प्यार की परिभाषा, यहाँ पर तुम्हें मिल गया असलियत, बिल्कुल कि भैया क्या है, कुछ नहीं है प्यार व्यार, है ना। अल्टीमेटली क्या होता है, सब लोग सिक्योरिटी देखते हैं डेफिनेटली, ठीक है। तो यहाँ पर द प्रपोजल से हमने ये देखा, ऑल्दो इसके बहुत सारे और भी एस्पेक्ट्स हैं, हम सब कुछ डिस्कस करेंगे। क्लियर है, समझ में आ गया? क्रेजी स्टूडेंट हम शुरू कर रहे हैं, एक बार ओवरव्यू लेना बहुत जरूरी है चैप्टर्स का, क्लियर है? क्लियर है? चलो, सारे बहुत इजी चैप्टर्स हैं, आराम से हम लोग इनको कवर करेंगे। तो सबसे पहला चैप्टर है आपका अ लेटर टू गॉड। अब आपको क्या करना है, अब आपको क्या करना है कि ये जितने भी कैरेक्टर्स मैं आगे आपको बताऊंगी, इसको याद करने के लिए, थोड़ा सा फन लर्निंग के लिए आप लोग क्या करोगे, अपने कैरेक्टर्स पर you can try making some sort of shayaris. देखो मैं इस चीज में बड़ी बेकार हूँ, मुझे नहीं आता है, पर पीयर लर्निंग की हेल्प हम जरूर लेंगे। आपस में आप लोग एक दूसरे को याद कराने के लिए, जैसे हमारा इसमें कैरेक्टर है, देखो इसको आप प्रोनाउंस कर सकते हो लेंचो, इस चैप्टर में जो आपके कैरेक्टर हैं उसको लेंको भी बहुत जगह पर बोलते हैं, ठीक है। तो लेंको लेंचो ज्यादा डरो मत, इट्स ओके फाइन, स्पेलिंग आनी चाहिए। अब उसका कैरेक्टर, उसके क्या ट्रेट्स हैं, किस तरह का उसने थ्रू आउट अपना दिखाया कैरेक्टर पूरे चैप्टर में, उसको याद करने के लिए तुम बिल्कुल, मैं आज तुम्हें छूट दे रही हूँ कि, अ, आप कैरेक्टर बेस्ड शायरी जरूर बना सकते हो, यू आर मोस्ट वेलकम, ताकि सब लोग आराम से याद कर ले। द हंड्रेड ड्रेसेस आपके सिलेबस में नहीं है, ठीक है, ओके। मैं सच बताऊं, ये सेशन लेने के बाद कोई भी चैप्टर बुक से रीड करने की नौबत नहीं आएगी। तुम लोग अपने आगे के एग्जाम के लिए भी पढ़ सकते हो, बीच का जो टाइम जब मैं अवेलेबल नहीं होती हूँ, इस तरह से पूरा डिजाइंड है, ठीक है, क्लियर है। चलो ऑल राइट, अब मुझे नहीं आती है शायरी तो तुम लोग कर सकते हो, लेकिन हम लोग सबसे पहले शुरू करेंगे इस चैप्टर के थीम के साथ। तो a letter to God chapter का जो टाइटल है ये क्लियरली दिखा रहा है किसके बारे में बात हो रही है, एक लेटर के बारे में बात हो रही है जो कहाँ जा रहा है, गॉड तक जा रहा है। तुम में से किसी ने आज तक कभी गॉड को लेटर भेजा है? करा तुमने ऐसा? बताओ। अच्छा, सम्यक कह रहे लेंको नहीं बोलेंगे हम, लेंचो ही बोलेंगे। Okay, what is the lesson we get from the proposal? The real Rishabh पूछ रहे हैं। See, it's, it's not just about moral, but then कई चैप्टर्स ऐसे होते हैं जो आपको एक सोसाइटी का रिफ्लेक्शन देते हैं। अब द प्रपोजल जो है वो एक रशियन सोसाइटी का पूरा हमें एक ओवरव्यू देता है कि कैसे लोग, जब मैं आऊंगी ना इस चैप्टर पर ऋषभ तो आपको अच्छे से एक्सप्लेन करूंगी कि इसमें वो क्या दिखाते हैं कि जितने भी, अ, रिच एलीट क्लास लोग होते हैं, मेजॉरिटी, लाइक उस टाइम पर रशियन कल्चर में कैसे लोग होते थे जो वेल्थ को बहुत ज्यादा वेटेज देते थे, तो उन पर बात की गई है, ठीक है। तुम लोगों ने नहीं लिखा है किसी ने लेटर टू गॉड, लिखना चाहिए था यार, छोटी क्लासेस में ऐसा टीचर्स ने लिखवाना चाहिए था तुमसे। तो तुम क्या डिमांड करते, क्या डिमांड करते? यहाँ पर हमारा जो मेन कैरेक्टर है लेंचो, उसने लिख दिया गॉड को लेटर, ठीक है। अब यहां से क्या थीम सबसे पहले देखने मिलती है, पहले मैं थीम्स डिस्कस करूंगी, फिर हम चैप्टर का रिकॉल लेंगे। सबसे पहला थीम, आप भी अपने इनपुट्स दे सकते हो, नो डाउट, और भी थीम्स हो सकती हैं जो आपको लग रही हैं, पर मैं ऑब्वियसली अभी क्योंकि एग्जाम आ रहा है तो सिर्फ मेरा फोकस उन थीम्स पर है जो एग्जाम में पूछ लिए जा सकते हैं, और डायरेक्टली आपको कोई नहीं पूछेगा व्हाट आर द थीम्स, ठीक है। आपसे पॉइंटर्स मैं करवा रही हूँ यहाँ पर ताकि इससे रिलेटेड कोई क्वेश्चन आए तो यू कैन एक्सप्लेन। क्या है, सबसे पहले बात की गई है ह्यूमन रेजिलियंस पर कि देखो कितनी डाइवर्सिटी आ जाए, कितनी मुसीबत, आई मीन डाइवर्सिटी कह रही हूं मैं, कितना ज्यादा प्रॉब्लम आ जाए, ठीक है, कितनी भी ज्यादा प्रॉब्लम आ जाए, एडवर्सिटी आ जाए, एडवर्सिटी क्या होता है, प्रॉब्लम आ जाए, कई बार ऐसा होता है कि हम लोग होपलेस हो जाते हैं, लेकिन इस चैप्टर में हमने क्या देखा कि लेंचो ने डेमोन्स्ट्रेट किया, क्या एक्सप्लेन किया, अपना रेजिलियंस, अपनी ताकत दिखाई कि भाई मैं सरवाइव कर जाऊंगा, कोई बात नहीं। रीजन क्या था उसका? अनवेवरिंग फेथ, ठीक है, ये वर्ड याद रख लेना, अनवेवरिंग फेथ, अनवेवरिंग फेथ याद रखो, बिल्कुल कमेंट्स भर दो इस फ्रेज से, इंपॉर्टेंट है इस चैप्टर के, के लिए, ठीक है। अनवेवरिंग फेथ क्या होता है? अनफेवरिंग फेथ, अनफेवरिंग फेथ होता है, unwavering, I am so sorry, unwavering faith होता है जो कभी तोड़ नहीं सकते, ऐसा आपका भरोसा, ठीक है। Okay, yes, faith can move mountains, absolutely absolutely, कि भाई अगर आपको किसी चीज पर भरोसा है तो वो पहाड़ भी हिला सकता है, है ना, ठीक है। तो यहां पर बस वही चीज को रिफ्लेक्ट किया गया है, ऑल्दो एक बैलेंस्ड वर्जन में, पॉजिटिव भी है इसका, नेगेटिव भी है इसका, राइट। अब इस चैप्टर में हमने ह्यूमन रेजिलियंस देखा कैसे, क्योंकि लेंचो के खेत पर जब इतना ज्यादा हेल स्टॉर्म्स आ गए, इतने ओले पड़ गए, तो कोई भी फार्मर जो होता है, हम इतने केसेस सुनते हैं ना सुसाइड वगैरह के, तो परेशान हो जाता है। लेकिन यहाँ पर लेंचो ने अपना फेथ जो है वो मेंटेन रखा, उसने अपनी होप को बनाए रखा और उसने ठान लिया कि यार कुछ नहीं होगा, मेरे साथ मेरे गॉड है, ठीक है। तुम लोग सेशन को लाइक नहीं कर रहे हो, बहुत गलत बात है, बहुत गलत बात है, जल्दी से सेशन को लाइक करो। इसके बाद हमने, मैं जो अभी बात कर रही थी कि जरूरी नहीं है कि हर बार फेथ पॉजिटिव ही रहे। अब एक बात बताओ, इतना भी क्या फेथ कि यार तुम खुद से कुछ नहीं कर रहे हो और सब भगवान भरोसे छोड़ दिया। अभी जैसे आप में से बहुत बच्चे होंगे जो इस मोमेंट पर भी सेशंस नहीं ले रहे हैं, इस फाइनल मोमेंट पर भी, ये जो एक पीक आवर है आपका, इस टाइम पर भी पढ़ाई नहीं कर रहे हैं और सब भगवान भरोसे छोड़ा है। Let me tell you guys, God helps those who help themselves, right? जो खुद की मदद करते हैं बस उन्हीं की मदद भगवान करते हैं। तो यहाँ पर, यहाँ पर यही कॉम्प्लेक्सिटी डेवलप की गई है फेथ को लेकर कि कैसे इंडिविजुअल्स जो है वो डाउट और अनसर्टेनिटी फेस करता है इन टाइम्स ऑफ क्राइसिस, कि वो कुछ भी डिसाइड कर रहा होता है। फिर अब क्राइसिस का टाइम है, मुसीबत का टाइम है, पढ़ना चाहिए ना अभी इस टाइम पर तुम लोगों को, लेकिन क्या करते हो, तरह तरह के आप बस मोटिवेशन लेने की कोशिश कर रहे हो कि किसी तरह बस हम जो नहीं पढ़ रहे हैं उसमें हमें कोई मोटिवेट कर दे, है ना। तो ये नहीं करना है। यहाँ पर लेंचो की बस ये एक छोटी सी गड़बड़, अगर वो पोस्ट मास्टर तक नहीं पहुंचता लेटर तो क्या होता, उसे कहां से मिलते पैसे, ठीक है। इसके बाद अगला जो थीम बहुत प्रोमिनेंट है इस चैप्टर से वो है इंपैक्ट ऑफ बिलीफ। क्या कि भाई ये चैप्टर क्या हाईलाइट करता है कि बिलीफ, जो ह्यूमंस जो होते हैं वो बिलीफ के बेसिस पर जीते हैं, है ना। तो ये क्या रिफ्लेक्ट करता है, पोर्ट्रेइंग का मतलब होता है रिफ्लेक्टिंग, ठीक है, कि कैसे फेथ जो है वो अल्टीमेट स्ट्रेंथ देता है, होप देता है, even in the darkest of times. Darkest of times आप लिख सकते हो। डार्क टाइम्स का मतलब अंधेरा नहीं होता है, कहने का मतलब ये नहीं कि लाइट चली गई, लाइट चली गई तो आप क्या करें, ऐसा नहीं। डार्क टाइम्स मतलब प्रॉब्लम्स, ठीक है, जब आपकी लाइफ में प्रॉब्लम्स हो तो हम उसको डार्केस्ट टाइम्स, डार्क टाइम्स ऐसे बोलते हैं। आई समझ में बात? ठीक है, पीपीटी डेफिनेटली मिलेगी भाई, विनोद तुम्हें कैसे भूले हम, विनोद को तो जरूर मिलेगी। ठीक है, इंग्लिश ग्रामर कल करेंगे, कल करेंगे। समझ में आया थीम्स? इसके बाद और क्या हमने देखा है, इसके अलावा अगर आप लोगों की कोई थीम्स है तो आप डेफिनेटली यहाँ पर बता सकते हो। डिफिकल्ट कुछ भी नहीं है यार, और डिफिकल्ट की स्पेलिंग ठीक करो, ठीक है, ओके क्लियर है? ओके, क्या लिखा है तुम लोगों ने? अरे अलौकिक थोड़ी अच्छी बनाओ ना यार, ये क्या लिख रहे हो, ये क्या लिख रहे हो? अनब्रेकेबल फेथ, ओके हाँ बिल्कुल बिल्कुल Ifsha, definitely you can write unbreakable faith, बिल्कुल बिल्कुल। ओके एक मिनट रुको जरा, तुम्हारे कमेंट्स बहुत जल्दी जल्दी भाग रहे हैं, let me open it here as well. Okay चलो, ओके ठीक है, अनब्रेकेबल लिख सकते हो, बिल्कुल लिख सकते हो। Dark times, darkest of times चलेगा। Okay, true generosity, accepting gratitude, okay ठीक है। Unshakable faith, meaning of resilience, यार मीनिंग ऑफ रेजिलियंस का मतलब होता है कि कोई भी सिचुएशन हो आप हंस हंस के उसको आराम से पार कर जाते हो, दिस इज रेजिलियंस। क्लियर है? ठीक है, ओके। यार 80-20 रूल ऑब्वियसली एग्जाम डे के बिल्कुल सुबह सुबह आऊँगी तभी होगा ना, अभी थोड़ी होगा। क्या तुम लोग भी अभी पढ़ोगे नहीं, कुछ नहीं पढ़ना है क्या तुम्हें? हर चीज के लिए मना कर देते हो। So Lencho was a farmer who had the field of ripe corn dotted with the flowers. Lencho कौन था भाई? लेंचो कौन था? सबसे पहले लेंचो वाज अ फार्मर, है ना? वेरी गुड, आप लोग बहुत अलग-अलग फ्रेजेस दे रहे हो, मैं सब यहाँ लिखूँगी ताकि पीयर लर्निंग का एक बहुत अच्छा इम्पैक्ट, इम्पैक्ट पड़े। ऐसा नहीं है कि सिर्फ मैं ही आपको पढ़ा रही हूँ, देखो सब आपके फ्रेंड्स आपको साथ में पढ़ा रहे हैं। So he had immense faith in God, definitely. Immense का मतलब क्या होता है? ह्यूज, बहुत ज्यादा, कि उसको भयंकर तरह से फेथ था। एक वो होता है, वो वाला फेथ होता है कि आप बस सुबह पूजा कर रहे हो और फिर आप, आ, अपने काम पर जा रहे हो, लेकिन लेंचो का फेथ बहुत भयंकर था, ठीक है। Yes, he was a farmer, definitely. Businessman मत लिख के आना, कौन कह रहा है बिजनेसमैन? कौन कह रहा है businessman? Very good, he had robust faith, strong faith, very good, शाबाश। तुम लोगों का सबका वोकैबुलरी चेक भी हो रहा है साथ के साथ, ठीक है। रोबस्ट का मतलब होता है एकदम स्ट्रॉन्ग फेथ, ठीक है। पुअर फार्मर था लेकिन ऑनेस्ट था। उसका खेत जो था वो कैसे दिखाया हुआ है? Ripe corn dotted with the flowers, मतलब उसके किसके खेत थे? तुम लोग लिख, ये मत लिखाना कि चने का खेत था, किसका खेत था? उसका राइप कॉर्न, है ना, कॉर्न का खेत था। डॉटेड विद द फ्लावर्स का मतलब है कि भाई कॉर्न के फील्ड में आपको छोटे छोटे फ्लावर्स भी विजिबल हो जाएँगे। He lived in the house, कहाँ था उसका घर, ये थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है, कई बार एक्सट्रैक्ट में आ जाता है। The only one in the entire valley, पूरी वैली में इकलौता उसका घर था, बहुत दूर दूर तक ऐसा नहीं था कि नेबर्स रहते थे, ठीक है, ओके, वेरी गुड, शाबाश। लेंचो को लेकर हम लोग और चीजें भी, मैं साथ के साथ आप लोगों के कमेंट्स भी पढ़ रही हूँ और ये भी लिख रही हूँ, ठीक है। ही रिमेन कंपोज्ड, ठीक है, आप इसके पहले काम भी लिखो, काम and composed in difficult times, very good, शाबाश, इसे कहते हैं पढ़ना, है ना, ग्रुप स्टडी हो रही है तुम लोगों की। So sat on the crest of a low hill, एक छोटे से पहाड़ के क्रेस्ट पर वो था। He hoped for a downpour. Now what is downpour? Downpour होता है एकदम हैवी रेनफॉल। अच्छा एक बात बताओ, तुमको लाइक करने के लिए मेरे को क्या बताना पड़ेगा कि किस कौन सी लैंग्वेज में बोलूं, कौन सी लैंग्वेज में मैं बोलूं अभी, ठीक है। आते ही मैंने फ्रेंच बोल दी, यहाँ पर जर्मन बोल दी है, english में पढ़ा रही हूँ, हिंदी में बोल रही हूँ, चार लैंग्वेजेस में मैंने तुम्हें बोल दिया। फटाफट से सेशन को लाइक करो जल्दी से, ठीक है। डाउनपोर होता है हैवी रेनफॉल, ओके। तो वो वेट कर रहा था बड़े टाइम से कि भाई बारिश हो जाए तेजी से किसी तरह, या कुछ नहीं तो थोड़ी सी तो बारिश हो जाए, थोड़ी सी तो बरसात हो ऊपर से। ड्यूरिंग द मील, और खाना खाते time big drops of rain began to fall, और भगवान ने सुन ली। बस अगर ऐसा कोई इंसिडेंट हो जाए कि हम कोई प्रार्थना करें, जैसे अभी मैं बोल रही हूँ भगवान से कि भगवान जी बच्चे मेरे एकदम बढ़िया स्कोर करके आए, और मुझे जैसे ही आप लोग 26 को अपना एग्जाम देकर आओ, भर भर के मुझे इंस्टाग्राम पर या जहां भी आप मुझसे कनेक्ट कर सकते हो, आप मुझे मैसेजेस करो कि मैम हम फोड़ कर आए हैं एग्जाम। बस ये फेथ मुझे बिल्कुल ऐसा ही फेथ मैं अभी बनाए बैठी हूँ, लेकिन लेंचो वाला इतना कॉम्प्लेक्स फेथ नहीं है मेरा। हम, मुझे पता है आप लोग हार्डवर्क करोगे, मैं हार्डवर्क करूंगी, तो डेफिनेटली मिलके हम लोग कवर करेंगे अपना पूरा बढ़िया से सिलेबस। इसके बाद देखो, अब ड्यूरिंग मील, जब वो खाना खा रहे थे बारिश होने लगी। He was happy to see mountain of clouds, वो बड़ा खुश हो गया माउंटेन ऑफ क्लाउड्स देखकर। अब ये माउंटेन ऑफ क्लाउड्स क्यों बोला है, क्यों बोला है माउंटेन ऑफ, क्यों बोला है माउंटेन ऑफ क्लाउड्स, ये दिखाने के लिए कि भाई प्रॉपर आसमान में बादल छा गए थे, ठीक है। अब हैवी रेनफॉल की एक्सपेक्टेशन यहां पर थी, तो खुशी का माहौल था पूरी फैमिली में। अब वो क्या बोलता है इनको देखकर, दीज आरंट रेन ड्रॉप्स, ये बारिश की बूंदें नहीं है जो स-, ऊपर से गिर रही है, falling from the sky, they are new coins. ये क्या है, ये न्यू कॉइन्स है, ठीक है। न्यू कॉइन्स बोला है उसने किसको, बारिश की बूंदों को। क्यों बोला है न्यू कॉइन्स, रीजन क्या है उसका, जल्दी से बता दो। The big drops are 10 cent, बड़ी बड़ी बूंदों को उसने 10 सेंट बोला है, 10 सेंट पीसेस, और छोटी छोटी को उसने 5 सेंट पीसेस बोला है। कहने का मतलब ये है कि लेंचो ने रेन ड्रॉप्स को किससे कंपेयर किया है, बारिश की बूंदों से। क्यों किया है, क्यों किया है, जल्दी से बताओ। Very good, very good. Mountain of cloud is basically black cloud, absolutely.
वेरी गुड। हाँ, लेट आने वालों गुड मॉर्निंग, गुड मॉर्निंग। चलो यहां पर क्यों बोला है, क्यों बोला है जल्दी से बताओ। I am suffering from error correction questions. ये कौन सी बीमारी है, ये कौन सी बीमारी है? <clears throat> वाह वाह वाह, अलौकिक ने बोला है एबिलिटी के लिए यूज करते हैं हम कैन, और लेंचो था ऑक्स ऑफ अ मैन। शाबाश, यहां से तुम्हें याद हो गया कि Lencho was an ox of a man. Ox of a man का मतलब होता है हार्ड वर्किंग, डेफिनेटली। देखो यहां पर वेरी गुड, हम लोग उसने क्यों मनी से कंपेयर किया है, क्योंकि rain is going to help him, rain is going to या विल हेल्प हिम, एक ही बात है, कुछ भी लिख दो, ठीक है। Rain will help him earn money, क्योंकि जब बारिश होगी तभी तो अच्छी हार्वेस्ट होगी, अच्छी हार्वेस्ट होगी तभी तो उसके पास पैसा आएगा, है ना, सिंपल। इसके बाद सडनली, अभी तक सब अच्छा चल रहा था, बहुत बढ़िया चल रहा था, लेकिन यहां पर पानी फेर गया इसकी सारी प्लानिंग्स पर। स्ट्रॉन्ग विंड बिगैन, बहुत तेज हवा चलने लगी, to blow with the large hail stones, और साथ में ओले पड़ गए, ठीक है। ये सारी की सारी प्रॉब्लम आ गई बेचारे लेंचो के लिए। और अब ये इनको क्या बोल रहा था, they resembled new silver coins. इसने क्या बोला कि ये जो हेलस्टोन्स दिख रहे हैं किसके जैसे दिख रहे हैं, वो दिख रहे हैं न्यू सिल्वर कॉइन्स के जैसे, क्योंकि पूरे पूरे वो जब नीचे गिर रहे थे तो ऑब्वियसली सिल्वर शाइनी थोड़ा सा आपने देखा, अगर ओले देखे, हेलस्टोन्स देखे हैं तो वो कैसे चमकते हैं ना, तो बिल्कुल वैसे ही कंपेयर कर दिया। किसके जैसे, न्यू सिल्वर कॉइन्स। किसको कंपेयर किया है, हेलस्टोन्स को। याद रखना, एक्सट्रैक्ट बेस्ड में कई बार पूछते हैं, एक्सट्रैक्ट बेस्ड में कई बार पूछते हैं, प्लीज इसको याद रखना। क्या है, रेन ड्रॉप्स को कंपेयर किया है कॉइन से, ठीक है, न्यू कॉइन से। छोटे वाले को किससे, 5 सेंट पीसेस से, बड़े वाली ड्रॉप्स को 10 सेंट पीसेस से। हेल स्टोन्स को कंपेयर किया है न्यू सिल्वर कॉइन से। समझ में आ गया, clear? It's okay, it's okay Neeraj, कोई बात नहीं, कोई बात नहीं, आप आगे कंटिन्यू करो, फिर पीछे का जो रह जाएगा आप देख लोगे। ओके, इसके बाद बहुत घंटों तक बारिश हुई, मतलब बहुत नहीं, आ, एक घंटे तक बारिश हुई, for an hour. And the field was white as if covered with salt. ये इंपॉर्टेंट है, ठीक है। फील्ड जो है वो एकदम व्हाइट हो गया जैसे कि सॉल्ट से कवर्ड हो, राइट। क्यों बोला है ऐसा, क्योंकि दिख रहा है सामने। और यहाँ पर आप क्या देख रहे हो, यहाँ पर कंपेयर किया हुआ है उसको फील्ड को, क्योंकि उसके ऊपर हेलस्टोन्स पड़ गई थी, एकदम व्हाइट हो गया था, और वो किसके जैसा दिख रहा था, एज if वो किससे कवर्ड है, सॉल्ट से कवर्ड है। यार पोएम्स हम लोग कर चुके हैं, पोएम्स जिन बच्चों ने नहीं लिया है वो हम कर चुके हैं, ठीक है। आज हम लोग, अ, सारा चैप्टर्स करेंगे। इट लेफ्ट नथिंग, कुछ भी नहीं बचाया। Not a leaf remained on the trees. क्यों बोला ऐसा लेंचो ने? ये वाली लाइन आ सकती है आपको और पूछ सकते हैं explain not a leaf remained on the trees. तो आप क्या लिखोगे यहां पर, आप क्या लिखोगे कि भाई बिकॉज कुछ बचा ही नहीं ना, सारा का सारा डिस्ट्रॉय हो गया था, ठीक है।
crop was destroyed. पूरी क्रॉप खराब हो गई थी, कुछ भी नहीं बचा, पेड़ पर एक पत्ता तक नहीं बचा, इतने हेल स्टोन्स थे। He told his sons, उसने अपने बच्चों को क्या बोला कि a plague of locusts would have left more than this. कि भाई लोकस्ट क्या होता है, एक तरीके का कीड़ा होता है जो आपने देखा होगा कि, अ, खेतों के ऊपर आपको मिलेगा पूरे ग्रुप में, कि भाई इसका पूरा ग्रुप भी आता तो भी शायद कुछ बचा देता, ठीक है, लेकिन यहाँ मेरे खेत में इस हेलस्टोन ने तो कुछ छोड़ा ही नहीं, ठीक है, ओके। अब Lencho had an unwavering faith on God, ये तो तुमने ऑलरेडी बता दिया है मुझे और हमने भी पढ़ लिया है कि लेंचो का तो बिल्कुल अनशेकेबल फेथ था, कोई नहीं तोड़ सकता था। So he decided to seek help from him, तो उसने बोला कि चलो यार अब भगवान जी के ही भरोसे है, कुछ नहीं कर सकते, ठीक है। तो he wrote a letter demanding 100 pesos. अब ये थोड़ा सा महान काम किया है, 100 पेसोस की डिमांड कर दी है, ठीक है। टिड्डा, टिड्डे को कहते हैं लोकस्ट, हाँ मैं ये बोलना नहीं चाह रही थी, तुम लोग मजबूर कर देते हो, मजबूर कर देते हो। अनंत कपूर का पढ़ लेते हैं। हमें नहीं अच्छी लगती है books, and Lencho declared those post office employees a bunch of crooks. ये बहुत अच्छा था Anant, well done, well done, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। ओके, अब यहाँ पर देखो क्या डिमांड किया, 100 पेसोस, ताकि वो क्यों डिमांड किया, क्वेश्चन अगर आ गया तुमसे वाई, तो कैसे आंसर करोगे। देखो मैं तुम लोगों को साथ के साथ सब्जेक्टिव के लिए भी हेल्प कर रही हूँ कि क्यों अगर पूछेंगे क्यों डिमांड किया, पार्टी करने के लिए नहीं, ठीक है, या कहीं बैंक में जमा करने के लिए नहीं, क्यों, ताकि वो अपनी फील्ड को फिर से सो कर सके, उगा सके नई crop, and to live until the crops come. जब तक उसकी क्रॉप वापस से नहीं ग्रो कर जाती है तब तक क्या खाएगा उसका, अ, पूरा का पूरा परिवार। तो उसके लिए उसने पहले से प्लान बना लिया, बैकअप प्लान, कि भाई 100 पेसोस भगवान जी मुझे लाके देंगे। और जब पोस्टमैन ने ये लेटर को रीड किया तो वो बड़ी जोर जोर से हंसा। तो पहला रिएक्शन क्या था पोस्टमैन का, उसका रिएक्शन था बहुत ही फनी, है ना, वो हंसा, उसको ये बहुत फनी लगा, उसको बिल्कुल फन, मजा नहीं आया कि यार ये क्या, मतलब ये कैसा लेटर है, ये किसको दिया है, किस एड्रेस पे डाला हुआ है, ठीक है। लेकिन पोस्ट मास्टर जो कि कैसा था, पोस्ट मास्टर का कैरेक्टर स्केच देखो, he was a fat amiable man. Now what is amiable? Amiable क्या होता है, कौन होता है एमिएबल? एमिएबल इज लाइकेबल, जिसको सब लोग पसंद करते हैं, ठीक है, जिसको सब लोग पसंद करते हैं। So he decided, he decided to help. उसने बोला पोस्ट मास्टर ने कि यार देखो आज की दुनिया में कौन ही इतना भरोसा करता है यार, चलो इसका जो फेथ है ना इसको हमें तोड़ना नहीं चाहिए, इसके फेथ को हमें बनाए रखना है। तो एक काम करते हैं, जो ये बोल रहा है इसको करके दे देते हैं, इसको पता नहीं चलने देंगे कि किसने दिया है, ठीक है। ही कलेक्टेड 70 पेसोज, और यार वो कहाँ से इतने पैसे लाता, 100 pesos meant a lot at that time, वो कहाँ से लाता। वेरी गुड, एमिएबल के लिए you can use other words, आप लिख दो जॉयफुल, ये आपको हेल्प करेगा कैरेक्टर स्केच में, ठीक है। इनकेस अभी मैं आगे कराऊँगी बट फिर भी आप अपने भी तो वर्ड्स डालो। It was a joyful, okay, uh, Loving person. एमिएबल याद नहीं रहेगा, जॉयफुल लिख देना, फ्रेंडली लिख देना, ठीक है, फ्रेंडली लिख देना, चल जाएगा, बहुत बढ़िया। आगे इसके बाद वहाँ पर उसने अपने सारे एम्प्लॉइज को बोला कि चलो यार मदद करते हैं इसकी, एक एक्ट ऑफ चैरिटी है ये, ठीक है। क्या बोला कि ये एक्ट ऑफ चैरिटी है, हमें कहीं दान देने, तो इकट्ठा करा उन लोगों ने सबने मिलके 70 पैसों, कितने भले लोग हैं। And he himself gave part of his salary, अपनी सैलरी का एक छोटा सा पार्ट दे दिया। बहुत बड़ी बात है, मैं बता रही हूँ, अपनी सैलरी का ऐसे इतना बड़ा हिस्सा देना कहीं, ये तो बिल्कुल भयंकर बात हो गई, मतलब एकदम दिल पे पत्थर रख के दिया होगा इसने, ठीक है। Very good, he was एम्प्लेंट। देखो भले ही मैं नेम्स नहीं ले रही हूँ आप लोगों के, but I am reading your comments and बहुत अच्छे वर्ड्स आप लोग ले रहे हो, very good. The next Sunday Lencho came to collect the money. अगले संडे लेंचो पैसे लेने आ जाता है, ठीक है। But he was disappointed to find only 70 pesos. और वो क्या देखता है कि यार सिर्फ 70 पेसोज है, हमने तो इससे मांगे थे 100 पेसोज, ये क्या हो गया। आइडियली रिएक्शन क्या होना चाहिए था, क्वेश्चन आ जाता है कई बार कि what do you think an ideal reaction for receiving 70 pesos should be. क्या आइडियल रिएक्शन होना चाहिए था? आइडियल रिएक्शन ये होना चाहिए था कि वो खुश होना चाहिए था उसको कि चलो कुछ तो मिला है ना, लेकिन यहाँ पर वो डिसअपॉइंटेड था, ठीक है। उसका रिएक्शन क्या था डिसअपॉइंटमेंट का, कि वो सरप्राइज थी यार ये क्या है, सत-, 100 मांगे थे 70 दिए हुए हैं। ही वॉज एंग्री, और वो गुस्सा भी बहुत हुआ। उसका एक और रिएक्शन आप देखोगे, डिसअपॉइंटेड था, एंग्री था, और उसने फिर से एक लेटर लिखा है सेकंड टाइम। तो टोटल कितनी बार, कितनी बार लेंचो ने लेटर लिखा? 2 बार लेटर लिखा। पहली बारी में क्या किया उसने, डिमांड किए, कितने पैसे, 100 पेसोज मिले, कितने, 70 पेसोज, ठीक है। अब दूसरी बारी में उसने फिर से लेटर लिखा, और अब उसने कैसे लिखा, with much wrinkling of his brow. ये जो much wrinkling of his brow है, रिंकलिंग क्या होता है, अपने ऐसे एकदम स्ट्रेस में आके, टेंशन में आके जब आप ऐसे लिखते हो कि और ऐसे कैसे हो गया, मैं, मैंने 100 मांगे थे, मुझे सिर्फ 70 क्यों मिल रहे हैं, ऐसा सोच के टेंशन में, स्ट्रेस में, इस तरह से जब आपकी ब्राउज ऐसे रिंकल करती है, तो ऐसे ही लेंचो के साथ हुआ था, रिंकलिंग ऑफ हिज ब्राउ के साथ ही। क्यों बोला है ऐसा? क्योंकि उसने बहुत एफर्ट्स मारे लिखने में, ठीक है। तो ये भी आपसे कई बार पूछ लेते हैं। मैंने कहा ना आज का सेशन लेने के बाद लाइन बाय लाइन पढ़ने की नौबत नहीं आएगी, तो इसीलिए आगे बढ़ो। Demanding the rest of the money, उसके बाद उसने बोला बाकी पैसे लाओ भाई मेरे, ठीक है। ही ऑल्सो रोट, उसने और क्या लिखा कि गॉड जो है उनको क्या, पहला चीज उसने क्या लिखी कि भाई मेरे 70 पैसों जो है, मुझे सिर्फ 70 पैसों रिसीव हुए, 100 नहीं हुए, ठीक है। उसके बाद दूसरी चीज उसने क्या लिखी कि आप प्लीज ये पैसे जो है मेल से भेजो। क्यों? क्योंकि पोस्ट ऑफिस के एम्प्लॉयज जो है they were a bunch of crooks. और ये हो गई एक आयर-, आयरनी। आयरनी मैंने कल समझाई थी, क्या होता है आयरनी, जल्दी से बता दो, जल्दी से बता दो क्या होता है आयरनी, फटाफट से। ही वॉज बिलीव गॉड्स नहीं बोलेंगे, ही बिलीव्ड इन गॉड, ठीक है, ओके।
<clears throat> ओके, अगर खाना बच जाए तो रख दो इन फ्रिज। और एक फ्रेज यूज हुआ है जो कि है not a leaf remained on trees. क्या बात है अलौकिक, तुम आंसर्स क्यों लिखते हो यार, तुम शायरी लिखा करो अपने आंसर्स में, मजाक कर रही हूँ, मार्क्स नहीं मिलेंगे इसके, ठीक है। बहुत बढ़िया तरीका है लेकिन चीजों को याद करने का, है ना। वेरी गुड, अनएक्सपेक्टेड एंडिंग हो गई, वेरी गुड। यहाँ पर देखो आयरन, आयरॉनिकल एंडिंग तो है ही, साथ में ये अनएक्सपेक्टेड एंडिंग है। क्वेश्चन आ जाता है कई बार ऐसे, क्यों बोलेंगे हम इसे अनएक्सपेक्टेड एंडिंग? क्योंकि आपने और हमने ये एक्सपेक्ट नहीं किया था लेंचो से, इसने हमारे बिल्कुल एकदम नजरों में गिर गया ये हमारी। क्यों? क्योंकि यार उसके लिए इतनी मेहनत करी और उनको ही बंच ऑफ क्रूक्स बोल दिया। क्रूक्स होते हैं ठग, ठीक है। Okay, very good Anurag, ironical ending है ना, ऑपोजिट। आयरनी का मतलब पता है क्या होता है? एग्जैक्ट ऑपोजिट तो नहीं होता, आयरनी का मतलब है कि बोल कुछ रहे हैं और कर कुछ रहे हैं। तो यहाँ पर हुआ क्या, जैसे कल अमांडा में हम लोगों ने देखा था, है ना, यहाँ पर बंच ऑफ क्रूक्स बोल दिया उनको जो एक्चुअली में लेंचो की हेल्प कर रहे थे, तो ये तो एकदम उल्टा हो गया, राइट। तो ये आयरॉनिकल एंडिंग हो गई, ठीक है। Okay, very good Sanjeev. When situation occur differently than the real world, clear? समझ में आई बात? क्लियर है? हाँ, very good Ravi. No one will say, no, no one will say do faster. Characters in this chapter are Lencho and postmaster. बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। हाँ ठीक है, तो कहीं ना कहीं यहाँ से आपको नहीं लगता कि लेंचो ने एक छोटा सा ग्रीड नहीं बोलेंगे यार, इसे ग्रीड नहीं बोलेंगे, ये उसका फेथ है, उसका ये इतना भयंकर फेथ है कि उसको लगा कि गॉड ही उसको पैसे भेज रहे हैं, हंड्रेड पैसों, और उसको ये भी भरोसा था कि अगर गॉड भेजेंगे तो वो एक रुपए भी कम नहीं भेजेंगे, तो ये कैसे हो गया, ठीक है। तो इसको ग्रीडी नहीं बोलो, ठीक है। आज खाने में खाई है कड़ी और हो रही है आयरनी, थोड़ा सा close enough, close enough, close enough, है ना। अनप्रिडिक्टेबल सिचुएशन यहाँ पर हो गई है। क्लियर हो गया? कोई डाउट अभी तक? अभी तक कोई डाउट, कोई पॉइंटर जो आपको समझ में नहीं आया हो? ठीक है, okay. And said don't जज anyone on his looks. Lencho thought employees were a bunch of crooks. Winner Sakshi Jha, you are the winner so far. बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। दो चैप्टर्स को इस तरह से आपने, आ, यूज किया है, बहुत बढ़िया। And said don't जज anyone on his looks. Lencho thought employees were a bunch of crooks. शाबाश, बहुत बढ़िया। चलो आगे बढ़े। चलो इसके बाद कैरेक्टर स्केच कर लेते हैं लेंचो का। ऑल्दो हमने काफी फ्रेजेस, काफी वर्ड्स लिख लिए, लेकिन फिर भी आगे कंटिन्यू करते हैं। तो Lencho was a hard working farmer, ठीक है। आप यहाँ पर क्या लिख सकते हो, an ox of a man, ठीक है, इसके साथ ही उसको बहुत भरोसा था गॉड पर। उसको क्या था कि गॉड जो है वो अच्छे दिल वालों की बड़ी मदद करते हैं ना, बड़े दिल वालों की मदद करते हैं। लेकिन उसको ये नहीं पता था कि यार देखो भगवान जो है उसी की मदद करते हैं जो अपनी मदद खुद करता है। यहाँ पर थोड़ा सा डिफरेंट तरह से है लेंचो का फेथ, क्योंकि वो बिल्कुल अंध भर, अंधा भरोसा करता था। कहीं ना कहीं इससे एक क्वेश्चन आपका डेवलप हो जाता है कि यार क्या इस तरीके का फेथ किसी के लिए हार्मफुल हो सकता है। तो इस केस में आप लोग ना लिखना कि yes such faith can turn out to be a you know disaster for a person जो अपने एक्शंस पर फोकस नहीं कर रहा है, सिर्फ और सिर्फ, अ, फेथ, उस फेथ के भरोसे है। ठीक है, ओके। थला को कहते हैं धोनी। चैप्टर की एंडिंग है, चैप्टर की एंडिंग में है आयरनी। शाबाश, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, loving it. When he faced hunger and lost hope, जब उसको पता चला कि भैया अब भूखे मर सकते हैं, उसकी सारी होप चली गई, वो भगवान की तरफ मुड़ गया। Even the postmaster was amazed by his faith and decided to help. Postmaster तक हैरान हो गए उसकी इस, अ, फेथ को देखकर। Lencho despite being a farmer could write a letter. और ये भी बहुत अच्छी बात थी कि देखो फार्मर्स के हम लोग क्या बिलीव लेके चलते हैं कि यार फार्मर है तो लिखना पढ़ना ज्यादा नहीं आता होगा, लेकिन Lencho he was able to write a letter. ठीक है, okay. He showed his goodness, और उसने अपनी गुडनेस कैसे दिखाई, अपना फेथ कैसे दिखाया, गॉड को डायरेक्टली लेटर लिखकर। However he doubted people's intentions, लेकिन एक छोटा सा गड़बड़ उसने क्या कर दिया, उसने लोगों के इंटेंशंस को डाउट किया और उसको ये रियलाइज ही नहीं हुआ कि भैया उसकी हेल्प करने वाले एक्चुअली में क्रूक्स नहीं थे। ठीक है, तो ये आयरॉनिक उसके एंड से थोड़ा सा गड़बड़ हो गया। ठीक है, क्लियर है, समझ में आ गई बात। अब उसके बाद आपके पोस्ट मास्टर का कैरेक्टर स्केच इंपॉर्टेंट हो जाता है। सो पोस्ट मास्टर कैसा था, एक बहुत ही काम एंड रिलीजियस पर्सन। रिलीजियस पर्सन का मतलब यहाँ पर ये नहीं है कि भगवान, ऐसा नहीं है कि एकदम, अ, भगवान पर उसका बहुत लेंचो जैसा ही फेथ था, ऐसा कुछ नहीं है इतना ज्यादा। अपनी ड्यूटीज को रिलीजियसली फॉलो करता था। रिलीजियस पर्सन इसलिए भी बोलेंगे, यहाँ पर रिलीजियस क्यों डाला है, रीजन ये है कि उसने नहीं चाहा कि लेंचो का फेथ किसी तरह से भी टूटे, तो वो लेंचो का फेथ बनाए रखना चाहता था, इसीलिए यहाँ पर रिलीजियस पर्सन लिखा है। समझ गए? उसका ये एक्शन तो यही शो करता है ना। एक बात बताओ, अगर कोई रियलिटी चेक देना चाहता लेंचो को तो सीधा जाता कि भाई तुझे क्या हो गया, कहाँ था तू कल रात, होश में था या नहीं था, क्या गड़बड़ करके आ गया ये, कहाँ भगवान जी तुझे वापस दे, कहाँ से लाएँगे भगवान जी पैसे तेरे लिए, कैसे दे सकते हैं, पॉसिबल है ये, है ना। तो लेकिन वो रिलीजियस पर्सन था, ये शो करता है उसका ये डिसीजन कि भाई मुझे इसका फेथ बनाए रखना है। ओके, ठीक है। एट फर्स्ट, तो शुरू में उसने लेंचो को, जब लेंचो का लेटर पढ़ा उसे फनी लगा, लेकिन फिर उसने डिसाइड किया कि भाई मुझे इसकी हेल्प करनी चाहिए। व्हेन ही सीज, जब उसको पढ़कर समझ में आया कि इसको अभी कितनी जरूरत है, तो भाई बहुत ही काइंड एंड जेनरस पर्सन था। ठीक है, तो ये भी आप ऐड कर सकते हो।
Clear? He can't give Lencho all the money, सारे पैसे नहीं दे सकता था, कहाँ से लाता, but he still decides to help by collecting money from his coworkers. लेकिन फिर भी उसने क्या डिसाइड किया कि चलो कैसे भी करके मैं इसके लिए पैसे जमा करूँगा। Even though he is not the main character, although वो इस चैप्टर का प्रोटैगनिस्ट नहीं है, मेन कैरेक्टर के लिए एक अच्छा वर्ड आप लोग लिख लो, प्रोटैगनिस्ट, ठीक है। लेकिन उसके एक्शंस जो है बहुत बड़ा डिफरेंस लाते हैं स्टोरी में। अगर लेंचो इस चैप्टर का मेन हीरो है तो पोस्ट मास्टर भी कहीं पीछे नहीं है, बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले किया है उन्होंने, ठीक है। वो लेंचो की लाइफ में होप लेकर आए और उन्होंने ये हमें क्लियरली दिखा दिया कि आज की डेट में भी इंसान एक दूसरे की मदद कर सकता है, even when there are rules to follow. देखो अब वो पोस्ट मास्टर थे, ऐसे थोड़ी ना कि वो किसी को भी बोल देते लाओ भाई पैसे इकट्ठे करो और जमा करो। कुछ रेस्ट्रिक्शंस होते हैं अलग-अलग इंस्टीट्यूशंस के, आप किसी भी ऑर्गेनाइजेशन का पार्ट हो वहाँ के कुछ रूल्स एंड रेगुलेशंस होते हैं, तो वो सब कुछ छोड़कर इग्नोर करके पोस्ट मास्टर ने आउट ऑफ द वे जाकर लेंचो की हेल्प की, ठीक है। क्लियर है? क्लियर हो गया ये चैप्टर। एक बार फटाफट से डाउट्स ले लूं मैं और तुम लोगों की शायरियां पढ़ लूं जल्दी से, कुछ अच्छा अच्छा है तो। मेरे पास नहीं है money, in this chapter there is irony. वाह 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 वाह, बहुत बढ़िया, शाबाश। Ma'am, what reaction of post master when Lencho again post a letter to post office? अच्छा हाँ David, very good, very good David, that is a good question. अब एक बात बताओ, बहुत क्वेश्चंस मैंने देखे थे ऐसे कि जब सेकेंड टाइम लेंचो ने पोस्ट मास्टर को लेटर भेजा होगा तो क्या रिएक्शन रहा होगा उनका? खुश हुए होंगे? खुश हुए होंगे? बताओ क्या रिएक्शन रहा होगा? क्या लगता है तुम, तुमको? ये तुम्हारे पास ना एक सब्जेक्टिव है, इनकेस तुमको ऐसा कोई आंसर आ गया टू मार्कर थ्री मार्कर में, तो कैसे प्रेजेंट करोगे, क्या लिखोगे कि अगर आ, पहली बारी में तो चलो उसको फनी लगा नो डाउट, लेकिन उसने कंपैशनेट होकर हेल्प करने की सोची, लेकिन दूसरी बारी में क्या होगा, क्या लिख सकते हो? रोबस्ट होता है एकदम strong personality. Okay, sad, okay very good, है ना। मैं यहाँ पर एडिशनली लिख दूं यहाँ पर अलग से, ओके आ, मैं लिख देती हूँ post masters reaction, post masters reaction after the second letter, ठीक है। क्या था, क्या क्या डाल सकते हो? सैड हुआ होगा, ठीक है, और क्या उसके कैरेक्टर के हिसाब से, और कैरेक्टर के हिसाब से और क्या दे दोगे? डिसअपॉइंटेड, वेरी गुड, उसको अब डिसअपॉइंटमेंट हुई होगी कि यार मैंने इतने एफर्ट्स डाले और इसने ये किया, है ना, वेरी गुड। शॉक भी उसे लगा होगा कहीं ना कहीं, सरप्राइज हुआ होगा, शॉक नहीं लिखते, चलो सरप्राइज लिख देते हैं।
ठीक है, बेसिकली यही, ठीक है। हाँ वेरी गुड। अ, विपन कह रहे हैं मैम ये भी तो हो सकता है कि वो रिग्रेट कर रहा होगा, तो लिख सकते हैं एक पैरेलल वर्ल्ड में। वैसे मुझे पर्सनली ऐसा लगता है कि जिस तरीके का कैरेक्टर हमें दिखाया गया है पोस्ट मास्टर का, बड़ा ही फ्रेंडली और एमिएबल पर्सन है, तो वो इतना हो सकता है रिग्रेट करे, यू नेवर नो, हो सकता है। चलो लिख लेते हैं, ठीक है, हम लिख देते हैं ही माइट हैव रिग्रेटेड, ठीक है, might have thought about his action. मैं एकदम सिंपल वर्ड्स में लिख रही हूँ ताकि आप लोग एग्जाम में आराम से लिख सको। Thought about his actions and was regretful, ठीक है, क्लियर हो गया। और किसी के कोई क्वेश्चंस है यहाँ से? He was startled, very good Surabhi, okay. Palak Jain पहले वाले में नहीं, सेकंड टाइम पूछा। <laughs> प्रियांशु कह रहे हैं ma'am legend he still in depression है ना, तो लेजेंड्स कहते हैं अभी भी। Very good, devastated, excellent excellent. Postmaster got stunned, शाबाश। Trust issues got developed, trust, very good Pratham, very good. उसके बाद उसको ट्रस्ट इश्यूज हो गए होंगे, है ना, ठीक है। Heart breaking, broken trust, okay. Pleased, बादल क्यों सेटिस्फाइड कैसे होगा यार, थोड़ा सा नाराज तो हुआ ही होगा ना। हाँ चलो क्लियर है, डन है। एक थोड़ा सा इंपॉर्टेंट कंपोनेंट है इस चैप्टर का, वो ये है कि क्या इफेक्ट पड़ा हेलस्टोन का लेंचो की क्रॉप पर। तो ये थोड़ा सा जरूरी है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से, इसलिए I have added some points, इसको एक बार रिव्यू कर लेते हैं। लेंचो प्रिडिक्टेड रेन, लेंचो ने रेन को प्रिडिक्ट किया था और ऐसा हुआ भी, मतलब लेंचो को उम्मीद थी कि बारिश होगी और बारिश हुई भी, काफी तेज बारिश हुई, ठीक है। ही वॉज हैप्पी, बड़ा खुश था और रेन ड्रॉप्स को एंजॉय करने बाहर चला गया। हाउएवर, लेकिन फिर स्ट्रॉन्ग विंड्स आए और उसकी पूरी फील्ड को तबाह कर दिया एक तरह से, ठीक है। अ, विंड्स, हवा चलने लगी, बारिश होने लगी साथ में, और बड़े-बड़े हेलस्टोन्स ऊपर से गिरने लगे जो किसके जैसे दिख रहे थे, सिल्वर कॉइन्स जैसे। With in an hour, with in an hour, एक घंटे के अंदर पूरी वैली जो है हेलस्टोन से कवर हो गई, जो किसके जैसे लग रही थी, एकदम white like salt. The hailstorm destroyed the entire corn crop, पूरी कॉर्न की क्रॉप जो है वो डिस्ट्रॉय हो गई, एक भी पत्ता नहीं बचा, ठीक है, सारे फ्लावर्स जो है प्लांट से झड़ गए। Lencho was left feeling miserable, Lencho एकदम हेल्पलेस फील कर रहा था, मिजरेबल फील कर रहा था इस डिस्ट्रक्शन को देखकर, लेकिन फिर उसका ये फेथ वापस जागा टुवर्ड्स गॉड, ठीक है। डन, चैप्टर डन, सारे कंपोनेंट्स हमने डिस्कस कर दिए हैं, ठीक है, क्लियर है।
पढ़ाई करके हम हैं बेहोश। Lencho asked for hundred pesos. Very good. कुछ आगे के चैप्टर्स के लिए भी बचाओ। चलो ओके ठीक है। अब ये आपके कुछ इंपॉर्टेंट फ्रेजेस हैं जो कई बार आपसे पूछ लेते हैं एग्जाम में, पैरेलल क्वेश्चंस बनते हैं। Humanity still exists, this is what we get to know after reading a letter to God, in which firm faith in God of a poor farmer and helpfulness of the post office employees are aptly depicted. ये क्यों लिख रखा है? अच्छा, aptly depicted thought कि भाई ये जो आपके दोनों कैरेक्टर्स हैं और उनके साथ जो हुआ, इससे हमें क्या पता चलता है कि ह्यूमैनिटी अभी भी एग्जिस्ट करती है। अगर इस तरीके का कोई क्वेश्चन बने तो आप क्या लिखोगे? आप इसमें सबसे पहले तो आपका जो मेन कैरेक्टर डिस्क्राइब करोगे वो है पोस्ट मास्टर, ठीक है। पोस्ट मास्टर के एक्शन को एक्सप्लेन करोगे, समझ गए? अगर ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में आता है लॉन्ग आंसर टाइप, तो उसमें आप क्या करोगे? ह्यूमैनिटी स्टिल एग्जिस्ट, कि इंसानियत अभी भी जिंदा है, ये हमें इस चैप्टर से पढ़ने को मिलता है, राइट? जिसमें कि firm faith in God of a poor farmer, एक गरीब फार्मर का फेथ हमें देखने मिलता है, और कैसे पोस्ट ऑफिस की हेल्प जो हमने देखी, पोस्ट ऑफिस एम्प्लॉयज की हेल्प। तो मतलब मैंने तो यहाँ लिख दिया post masters actions, but, but तुम ऑब्वियसली सारे एम्प्लॉयज का दिख-, देखना क्योंकि उन्होंने सभी ने कॉन्ट्रीब्यूट किया था, ठीक है। तो इसमें आपको इस तरह से आंसर करना है, समझ में आई बात? ठीक है। और क्या पूछ सकते हैं, देखो इस तरह से, post master gathers money with the assistance of his post office employees. Post master ने अपने पोस्ट ऑफिस एम्प्लॉइज की मदद से क्या किया था, पैसे इकट्ठे किए थे, uh, and helped Lencho on behalf of God. और क्या किया था कि भाई गॉड के बिहाफ में साइन किया था। क्यों किया था, क्या रीजन हो सकता है, क्या रीजन हो सकता है? देखो साइन एंड में उन्होंने ये नहीं लिखा कि पोस्ट मास्टर कि भाई मैंने दिए हैं पैसे, उन्होंने अपने आप को क्रेडिट नहीं दिया, उन्होंने क्रेडिट दे दिया सारा गॉड को ही। लेटर को साइन कराया by the name of God. क्या रीजन था उसका? उसका रीजन था ताकि लेंचो का जो फेथ है वो ना टूटे। क्लियर? ठीक है, समझ में आई बात? तो ये सारे इंपॉर्टेंट कंपोनेंट्स हम डिस्कस कर चुके हैं चैप्टर के। अब हम आगे बढ़ते हैं अपने अगले चैप्टर की तरफ, which is Nelson Mandela. Clear हो गया? क्योंकि यार ये देखो लेंचो वाला इंपॉर्टेंट चैप्टर है, इसीलिए जो जो इंपॉर्टेंट होंगे डेफिनेटली हमें उसे ज्यादा टाइम देना पड़ेगा। ठीक है, ओके, क्लियर है? हाँ, ताकि उसका फेथ ना टूटे। क्लियर है? चलो यार एक बार मैं जल्दी से सेल चेंज कर लेती हूँ, उससे पहले मेरी आवाज बंद।
ओके, अभी ठीक है ना? अभी ठीक है ना? चलो कंटिन्यू करते हैं हम लोग अपने मंडेला के साथ। चलो चलो, अब मंडेला जी से आप लोगों को डरना नहीं है, ठीक है, ध्यान से चीजें सुननी है, समझना है, ठीक है। वर्ड मीनिंग्स कहाँ आते हैं, तुम लोग छोटे बच्चे थोड़ी हो, छोटे बच्चों में आते थे पहले, ऐसे वर्ड मीनिंग्स याद कराते थे ना पेरेंट्स। यहाँ पर मेरी मम्मा तो ऐसे ही याद कराती थी, ये सामने वर्ड्स हैं, यहाँ पे मीनिंग्स से हाथ रख के याद करो, ठीक है। सही तरीका नहीं है वैसे वो, बचपन में पर उतना चल जाता है, एग्जाम में मार्क्स आ जाते हैं, ठीक है। अब, अब इधर आ जाओ। सबसे पहले आपको क्या चीज ध्यान में रखनी है कि ये जो चैप्टर है वो एक ऑटोबायोग्राफी है। ऑटोबायोग्राफी है। क्या होता है ऑटोबायोग्राफी? ऑटोबायोग्राफी में इंसान अपनी स्टोरी जो है खुद से लिखता है, ठीक है, अपने लाइफ के बारे में वो खुद से लिखता है। तो ये नेल्सन मंडेला का जो चैप्टर है ये उसने खुद से एक बुक लिखी है जिसका नाम है लॉन्ग वॉक टू फ्रीडम। उसका छोटा सा एक एक्सर्प्ट आपके पास है, ठीक है। अपार्थाइड के बारे में इस चैप्टर में बात की गई है। अपार्थाइड क्या है? It is a political system. एक ऐसा पॉलिटिकल सिस्टम था जिसमें कि लोगों को उनके रेस यानी कि नस्ल के वजह से अलग-अलग भेदभाव किया जाता था, ठीक है, क्लियर है। तो इस चैप्टर में नेल्सन मंडेला ने इन एस्पेक्ट पर बात की है। स्पेसिफिकली अगर आप देखोगे तो नेल्सन मंडेला ने क्या चीजें रिफ्लेक्ट की हैं अपने इस चैप्टर से, तो एक बार हम लोग जल्दी से थीम से गो थ्रू करते हैं और फिर हम आगे चैप्टर का रिकॉल लेंगे और सारी चीजें डिस्कस करेंगे। तो इस चैप्टर में हम देख रहे हैं रेजिलियंस, ठीक है। मैंने आप लोगों को रेजिलियंस बताया था कि चाहे कितनी ही डिफिकल्ट सिचुएशन आ जाए, आप हंस के उसका सामना करते हो, आप परेशान नहीं होते हो, ठीक है, ओके, हाँ, वेरी गुड, वेरी गुड। अच्छा, तुम लोग किसके लिए कांग्रेट्स बोल रहे हो? सेवन नाइनटी के के लिए। कांग्रेचुलेशंस तुम लोगों को भी यार, सिर्फ मेरा नहीं है वो अकेले का, या हमारा नहीं है, science and fun में तुम लोग हो, तो तुम लोगों को पहला कांग्रेचुलेशंस, ठीक है, ओके। चलो, वाह वाह वाह, क्वेश्चन तो देखो। हाँ, अब यहाँ पर रेजिलियंस क्या है? रेजिलियंस मंडेला की जो जर्नी है, आप लोगों ने चैप्टर देखो लाइन बाय लाइन पढ़ा था, तो वहां से आप लोगों को पता चला होगा कि उसने रेजिलियंस दिखाया कैसे सालों तक, डेकेड्स ऑफ इम्प्रिजनमेंट, बहुत सालों तक उन्हें जेल में रहना पड़ा था, जो कि ऐसा नहीं है कि वो जेल में रहे और उनको प्रॉब्लम, फिर उन्होंने हंस के वो सारी चीजें सॉर्ट करी बहुत समझदारी से, ठीक है, परेशान नहीं हुए, पैनिक नहीं मचाया, और उनकी जो ये स्ट्रगल थी, ठीक है, किसके अगेंस्ट, अपार्थाइड के अगेंस्ट, इसमें उनके इस रेजिलिएंट नेचर ने बहुत हेल्प की, ठीक है। अब आपको नेल्सन मंडेला पर शायरी करनी है तो सोच लो, सोच लो, ठीक है। चलो, justice and equality, justice and equality पर बात हुई है। Mandela's unwavering commitment to justice and equality, ये भी हमने इस चैप्टर में देखा कि कैसे वो इक्वालिटी को फेवर कर रहे हैं बिना रेस और बैकग्राउंड के बारे में सोचे, राइट। इसके बाद हमने देखा फॉरगिवनेस कि भाई इतने सालों तक वाइट्स ब्लैक्स के अगेंस्ट ऑपरेशन करते रहे, लेकिन फिर भी मंडेला ने, मंडेला ने क्या किया, मंडेला ने उनको माफ कर दिया। आप आगे देखोगे उन्होंने ऑप्रेसर्स और ऑप्रेस्ड पर एक कंपोनेंट डिस्कस किया है और वहां पर उन्होंने क्लियरली बोला है कि हमें ऑप्रेसर्स को फॉरगिव कर देना चाहिए। ऑप्रेसर कौन होता है? जो अत्याचार करता है, माफ कर दो उन्हें, ठीक है, वो ये बोलते हैं। तो उन, उनका फॉरगिवनेस हमने इस चैप्टर में देखा। लीडरशिप की थीम हम यहाँ से देखते हैं कि मंडेला की ये लीडरशिप क्वालिटी ही तो थी जिसकी वजह से, और इन, उसके साथ साथ उनका करेज, उनका डिटर्मिनेशन, डिटर्मिनेशन इज दृढ़ संकल्प, ठीक है। तो ये सारी चीजें, ये सारे एलिमेंट्स बने मिलकर तभी तो वो आराम से इतने अच्छे से अपने गोल तक पहुँच पाए। उन्होंने अपार्थाइड के अगेंस्ट फाइट किया। इसके बाद आप देखोगे फ्रीडम, ठीक है, पूरे चैप्टर में है ही क्या, अ लॉन्ग वॉक टू फ्रीडम तो टाइटल ही है, राइट। तो मंडेला की लाइफ स्टोरी क्या दिखाती है, उनकी फ्रीडम के लिए फाइट, ओके, सिर्फ अपने लिए नहीं, उन्होंने सिर्फ अपने फ्रीडम के लिए फाइट नहीं किया, वो फाइट था उनके देश के लोगों के लिए, समझ गए, ठीक है। ये आपकी प्रोमिनेंट थीम रही है। अब मंडेला थे कौन? Nelson Mandela, the first black president of South Africa who fought for the equal rights for his people. अपने लोगों के लिए उन्होंने इक्वल राइट्स के लिए फाइट किया, ओके, ठीक है। He suffered a lot of pain for the freedom. और इतना आसान नहीं था कि हमने आज हम चैप्टर पढ़ रहे हैं तो इतना आसान नहीं। Very good. He spent around 27 years in the jail, 27 साल जेल में रहे हैं वो, तो हल्के में मत लो मंडेला को, ठीक है। इसके बाद उनके साथ साथ कुछ कैरेक्टर्स और ऐड किए गए हैं चैप्टर में, आई मीन इस, अ, जो आप लोग चैप्टर पढ़ रहे हो उसमें। तो जनानी कौन थी? नेल्सन मंडेला की डॉटर थी, वो अपने फादर के साथ इनॉग्रेशन डे पर वहाँ पहुँची थी और काफी क्लोज थी अपने फादर के वो, राइट। देन, अ, थाबो एम्बेकी कौन थे ये? First deputy, first deputy president of South Africa who was very close to Mandela, ठीक है। ये वाला कोलन हम हटा देते हैं, बहुत क्लोज थे मंडेला के। And mister de Klerk, he was second deputy president of South Africa. तो ये इनके बाद ओथ टेकिंग सेरेमनी थी जहाँ पर मंडेला ने ये अपनी स्पेसिफिक स्पीच दी थी। तो ये जो चैप्टर है ये एक छोटा सा पार्ट है, छोटा सा एक्सर्प्ट है नेल्सन मंडेला की original autobiography long walk to freedom का, समझ गए। मंडेला कौन थे? First black president South Africa के, अभी आपको पता चला। और हम उन्हें एक इंटरनेशनल हीरो बोल सकते हैं। क्यों बोल सकते हैं इंटरनेशनल हीरो? जल्दी से बताओ क्यों बोलेंगे उन्हें हम इंटरनेशनल हीरो, फटाफट से, जल्दी से। दिल बोलता है मंडेला मगर दिमाग बोलता है थोड़ा पढ़ लेना। नहीं नहीं कपिल, और अच्छा, थोड़ा सा और अच्छा, वेरी गुड। इंडिया में है लोनावला खंडाला, साउथ अफ्रीका के हीरो थे नेल्सन मंडेला, शाबाश। We love Deepika maam of English for English, okay, जो भी लिखना चाहो। Black people sang the national anthem of English, okay okay. Lencho को शार चाहे था क्योंकि उसको करना था सो अपना खेत, लेंचो को था भगवान जी में unwavering faith. Nice, not bad. तुम वोकैबुलरी याद कर जाओगे, बहुत बढ़िया। मेरी वॉइस डोरेमोन जैसी लगती है, हैं? ऐसा मैंने कभी, मुझे पहली बार बोला है किसी ने ये, ऐसा है क्या? इंटरनेशनल हीरो क्यों बोला था? चलो very good, very good, okay. He fought against the system, no doubt, ठीक है।
Mm, he inspired everyone due to his very determined, due to his determination towards his freedom. Very good Srujan, he set an example. Very good. देखो नेशनल हीरो नहीं बोला है, इंटरनेशनल हीरो बोला है, क्योंकि ही सेट एन एग्जाम्पल, उसने पूरी दुनिया में एग्जाम्पल सेट कर दिया, ठीक है। Whose lifelong dedication to the fight against race, racial oppression in South Africa won him the Nobel Peace Prize, और जिसकी वजह से उनको नोबेल पीस प्राइज भी मिला और, अ, 1994 में वो प्रेसिडेंट भी बने फाइनली। समझ में आई बात? इसके बाद डेट क्या थी उस इनॉग्रेशन की? टेंथ मई। बहुत बड़ा दिन था साउथ अफ्रीका के लिए, क्योंकि पहला नॉन रेशियल गवर्नमेंट उनके यहाँ बननी थी। पहली बार ऐसा हो रहा था कि कोई ब्लैक जो है प्रेसिडेंट बन रहा है, इसीलिए ये मोमेंट स्पेशल है, ठीक है। Very good Anshuman, he fought for world peace, definitely उन्होंने पूरी दुनिया में ये कन्वे कर दिया। तो क्वेश्चन आ जाता है कि इंटरनेशनल हीरो क्यों बोलते हैं उन्हें, ठीक है। अब इंटरनेशनल लीडर्स एंड डिग्निटरीज वहां पर आए। डिग्निटरीज होते हैं बड़े-बड़े दिग्गज, ठीक है, बहुत बड़े-बड़े लोग वहां पर आए उस इनॉग्रेशन सेरेमनी में। और वो कहाँ हुआ था? Lovely sandstone amphitheatre formed by the Union Buildings in Pretoria. इसको बिल्कुल अच्छे से रट डालो। ओथ टेकिंग सेरेमनी जो हुई, शपथ ग्रहण जिसे बोलते हैं, वो कहाँ हुई? और जहां पर सारे ही डिग्निटरीज गैदर हुए थे, sandstone amphitheatre formed by the Union Buildings in Pretoria. समझ गए? इसके बाद, इसके बाद it was the site of a rainbow. एक फ्रेज आपके इस, इस पर्टिकुलर, अ, पार्ट में ऐड है कि भाई यहाँ पर बहुत, it, it was more like a rainbow, as if rainbow हो। कैसे? Gathering of different colours and nations, कि अलग-अलग देशों से लोग यहाँ आए थे। इसीलिए लेंचो ने क्या बोला है कि यहाँ पर अलग-अलग जगह से लोग आए थे, और यहाँ पर ये स्टेटमेंट क्लियरली ये एक्सप्लेन करती है। जैसे रेनबो में डिफरेंट कलर्स होते हैं, बिल्कुल वैसे ही ये सामने लोग जो आए हैं ये अलग-अलग नेशन से आए हैं, तभी उन्होंने ये लाइन दी है। इंपॉर्टेंट है, आपसे एक्सट्रैक्ट में पूछ लिया जा सकता है। इसके बाद मंडेला ने स्पीच दी जिसमें उन्होंने बात की अपनी विक्ट्री की, ऑब्वियसली जीते थे तो बात होगी। उसके बाद उन्होंने जस्टिस पर बात की, फ्रीडम पर बात की, ह्यूमन डिग्निटी की। यार देखो, इंसानियत जो एक चीज़ होती है, ह्यूमैनिटी, उसके लिए सबसे ज़्यादा मैटर करता है उसकी खुद की डिग्निटी। तो हमारी डिग्निटी तो हमसे छीन ली गई थी, हम अब हमने फाइट बैक किया है, राइट, तो इस पर बात की है। ही प्लेज्ड टू लिबरेट, उन्होंने प्लेज किया, शपथ ग्रहण की कि भाई मैं अपने लोगों को, लिबरेट मतलब होता है फ्रीडम, कि मैं अपने लोगों को गरीबी से, सफरिंग से, डिस्क्रिमिनेशन से दूर करूंगा, ओके। और उन्होंने एक वर्ड यूज किया है एन एक्स्ट्राऑर्डिनरी ह्यूमन डिजास्टर। किसके लिए बोला है उन्होंने एन एक्स्ट्राऑर्डिनरी ह्यूमन डिजास्टर? किसे बोला है? ह्यूमन डिजास्टर क्या होता है? एक ऐसी चीज जो तबाह कर देती है इंसान को। और यहाँ पर वो एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी, नॉर्मल से अलग, ऑर्डिनरी का मतलब होता है कॉमन, आम, एकदम नॉर्मल। एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी इज जो कॉमन से थोड़ा ज्यादा हो, ठीक है। तो ह्यूमन डिजास्टर क्या हो गया, किसको बोला? अब इस चैप्टर में तो ह्यूमन डिजास्टर क्या होगा भैया, अपार्थाइड पर बात हुई है, है ना, तो अपार्थाइड। आई समझ में बात क्लियर है? हाँ, Very good Shankar, very good Chandan, है ना, apartheid. Referring to the practice of, यहीं से उन्होंने क्लियरली रेफर कर दिया कि भैया साउथ अफ्रीका का मेजर कंसर्न, सबसे बड़ा डिजास्टर वहां का अपार्थाइड ही है। नहीं Shivam, I am not ignoring anyone, I am trying to teach you. उसके बाद वहां पर क्या थे, जेट्स एंड हेलीकॉप्टर्स आए, बहुत कलरफुल शो हुआ, जैसा प्रॉपर सेरेमनी में होता है, जैसे आप लोग हमारे इंडिया के रिपब्लिक डे में देखते हो, वो सब कुछ हुआ। फिर दो नेशनल एंथम्स गाई गई, कोसी सिकेलेल वाइट्स ने गाया, डायस टेम ब्लैक्स ने गाया। दोनों नेशनल एंथम्स गाने के पीछे का रीजन क्या था? देखो दोनों ही गाएंगे। अभी यहाँ पर मंडेला ये नहीं चाहते थे कि ब्लैक्स की सरकार बन रही है तो इसका मतलब ये नहीं है कि मैं ब्लैक्स के ही लिबरेशन के लिए काम करूंगा। तो ये जो उनका डिसीजन था कि दोनों ही हमारी, अ, जो है नेशनल एंथम गाई जानी चाहिए, वो क्या रिफ्लेक्ट करता है? यूनिटी इन डाइवर्सिटी। ये क्वेश्चन एग्जाम में आ जाता है कई बार, ठीक है। चलो ओके, अरे वाह, चलो। Mandela was overwhelmed with a sense of history. अब एक सेंटेंस और है आपके पास चैप्टर में कि मंडेला जो है वो एकदम सेंस ऑफ हिस्ट्री से इमोशनल हो गया था। क्यों? यहाँ पर overwhelmed with a sense of emotion, sense of sadness नहीं बोला है, सेंस ऑफ हिस्ट्री बोला है। क्यों बोला है? क्योंकि जब वो अपने इस जर्नी को देखता है तो उसको पीछे के सारे स्ट्रगल याद आते हैं, उसको सब कुछ याद आता है कि कैसे इस फ्रीडम के लिए उन्होंने वाइट से फाइट किया है, राइट। तो ये इंपॉर्टेंट है। और वो सारे अपने इंडिविजुअल्स को, सभी लोगों को thank you बोलते हैं जितने को, जितनों ने भी सैक्रिफाइस किया है वहां पर। और सैल्यूटेशंस टू फ्रीडम फाइटर, जैसे कि अलग-अलग नाम है। अब बच्चे पूछेंगे मैम ये नाम याद करने जरूरी है? बिल्कुल जरूरी नहीं है, ठीक है। इनको बस ये क्या बोलते हैं, मैन ऑफ एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी करेज। लेकिन अगर जो कुछ बच्चे याद कर लेते हैं तो बहुत बढ़िया बात है, लेकिन इतना हार्ड एंड फास्ट कोई रूल नहीं है कि ये याद करे बिना तो काम नहीं चलेगा, ऐसा कुछ नहीं है, ठीक है। ओके, रवि का पढ़ते हैं। We are our nation's pride, Nelson Mandela fought against freedom and apartheid. Very good, Divyanshu. He was a courageous person and a determined leader. He struggled for almost 8 decades to win freedom for his country against racial oppression and discrimination. Very good. He worked all his life for peace. शाबाश। अब मंडेला ने किस बात पर स्ट्रेस डाला है कि भाई देखो किसी भी कंट्री की जो रिचनेस होती है, वेल्थ होती है, वो उसके लोग होते हैं, ठीक है, वहां के मिनरल्स नहीं। आपको पता है अफ्रीका जो है वो मिनरल्स के लिए कितना जाना जाता है, लेकिन मंडेला का मानना था कि यार मिनरल्स विनरल्स कोई मैटर नहीं करता, लोग मैटर करते हैं, क्योंकि लोग जब वहां के अच्छे होंगे तभी वो कंट्री ग्रो करेगी। तो यहाँ पर उन्होंने people as a resource, human resource chapter तुम लोग पढ़ते हो, उस पर फोकस डाला हुआ है, ठीक है। उसके बाद वो करेज की डेफिनेशन देते हैं कि भैया करेज क्या है। क्वेश्चन आ जाता है कि मंडेला का क्या डेफिनेशन है करेज को लेकर, तो करेज को उन्होंने कैसे डिफाइन किया है? करेज को उन्होंने डिफाइन किया कि देखो ऐसा कोई करेज वरेज असली करेज, करेजियस इंसान वो नहीं होता जिसे डर ही नहीं लगता। डर सबको लगता है, मुझे भी लगता है, आपको भी किसी चीज से डर लगता होगा, किसी को स्पाइडर से डर लगता होगा, किसी को डार्कनेस से डर लगता होगा, किसी को अकेले रहने से डर लगता होगा, बहुत सारी चीजें हैं। तो यहाँ पर मंडेला ने बोला है courage is not the absence of fear but the victory over it. Courage का मतलब है असली बहादुर इंसान वही है जो अपने डर पर विक्ट्री पाता है, ठीक है। किसी को स्टेज फ्राइट होता है, डर लगता है, ठीक है, मुझे भी डर लगता था कि पता नहीं कैसे मैं बच्चों को पढ़ा पाऊंगी, नहीं पढ़ा पाऊंगी। होता है कभी कभार, जब मैं पहली बार पढ़ाने गई थी, आज से काफी साल पहले की, पहले की बात है, ठीक है, ऑफलाइन बच्चे बैठे थे, बहुत डर लगता है कि पता नहीं क्या हम बोल दें, क्या गलत हो जाए, क्या क्वेश्चन पूछ लें और नहीं दे पाए तो क्या होगा। लेकिन आपको पता है वही विक्ट्री है, वही करेज है, जब मतलब करेज वही है जब आप अपने उस फियर को फियर से फाइट बैक करो। अगर मैं ये सोच के बैठ जाती कि नहीं यार मैं नहीं, मुझे डर लग रहा है, मैं नहीं जा रही हूँ पढ़ाने, तो शायद आज मैं यहाँ पर होती भी नहीं तुम लोगों के सामने, ठीक है। पीपल शुड लव अदर्स, और यहाँ से वो ये भी बोलते हैं कि चाहे कोई भी रिलीजन हो, कुछ भी कलर हो, लोगों को एक दूसरे से प्यार वाली फीलिंग रखनी चाहिए, ह्यूमैनिटी रखनी चाहिए, क्योंकि लव जो है वो नेचुरल गुडनेस है, वो हर किसी के अंदर होती ही होती है हंड्रेड परसेंट, ठीक है। ओके, अब उन्होंने बात की है ट्विन ऑब्लिगेशंस को लेकर। अब ट्विन ऑब्लिगेशंस क्या है, बहुत इंपॉर्टेंट है ये, ध्यान से सुन लो, ठीक है, ध्यान से सुन लो, ध्यान से सुन लो इसको। ट्विन ऑब्लिगेशन मतलब कुछ दो ड्यूटीज, कुछ ऐसी rules, I mean moral duties होती हैं कि करना ही करना है। वो ट्विन ऑब्लिगेशंस क्या थी? सबसे पहली तो किसी भी इंसान की लाइफ में दो ऑब्लिगेशन होती है। पहली टुवर्ड्स हिज फैमिली, कि अपने पेरेंट्स का, अपने वाइफ का, अपने बच्चों का ध्यान देना है, या अगर एक फीमेल की बात करूं तो अपने पेरेंट्स का, अपने हस्बैंड का, अपने बच्चों का ध्यान देना है। The second obligation is to his people. दूसरी जो ऑब्लिगेशन होती है वो अपने लोगों की तरफ होती है, अपनी कम्युनिटी की तरफ होती है, अपनी कंट्री की तरफ होती है। और everyone fulfils his duties as per his inclination, और हर कोई अपनी ड्यूटीज अपनी इंक्लिनेशन के हिसाब से, कि मान लो मुझे मेरे लिए मेरी फैमिली ज्यादा इंपॉर्टेंट है तो वो अपनी फैमिली की देखभाल करता है। किसी को लगता है कि मेरे लिए मेरी कंट्री ज्यादा वैल्यू रखती है तो कंट्री को ज्यादा ध्यान देता है, ठीक है। लेकिन यहाँ पर मंडेला ने बोला कि यार ब्लैक्स के लिए ये फुलफिल कर पाना थोड़ा मुश्किल है, क्योंकि यार वो लोग इतने ऑप्रेस्ड है, इतने ज्यादा उनके साथ, अ, उनको इतना कुछ झेलना पड़ा है, अपने स्ट्रगल्स इतने रहे थे कि ब्लैक्स जो है वो सक्सेसफुली अपने ट्विन ऑब्लिगेशंस को फुलफिल नहीं कर पा रहे थे, ठीक है, क्लियर है? हाँ, उसके बाद उन्होंने फ्रीडम का कॉन्सेप्ट दिया है। क्या फ्रीडम दिया, एक बार मैं जल्दी से ये टॉपिक कवर करती हूँ, उसके बाद तुम लोगों के कमेंट्स पढ़ती हूँ, तुम लोग क्या लिख रहे हो, क्या बातें कर रहे हो, पता चल जाएगा मुझे, पढ़ नहीं रहे हो ना अभी भी। चाइल्डहुड परसेप्शन उन्होंने क्या दिया, देखो फ्रीडम का कॉन्सेप्ट मंडेला ने क्या समझाया कि जब मैं बच्चा था, छोटा था, तब मुझे लगता था कि फ्रीडम क्या है, सिर्फ कि मैं तो फ्री ही पैदा हुआ हूँ, मुझे आजादी है, मैं अपने फादर के रूल्स वगैरह फॉलो कर रहा हूँ, ट्राइबल कस्टम्स को फॉलो कर रहा हूँ, तो मैं आजाद हूँ, कोई दिक्कत नहीं है। वो इतना उनका बिलीफ था।
ठीक है। लेकिन जब वो बड़े हुए तो उनका पर्सपेक्टिव चेंज हुआ। मंडेला को लगा कि यार फ्रीडम क्या है एक्चुअली में, फैमिली को प-, बड़ा करना, फैमिली को पालना, लाइवलीहुड, अपनी कमाई, उनकी जीवनी चलाना, ये सब उनके लिए फ्रीडम था। लेकिन बाद में फिर उनको रियलाइज हुआ कि नहीं यार, सिर्फ इतना ही नहीं होता फ्रीडम, ये तो सेल्फिश थॉट हो गया कि मैं सिर्फ अपनी फैमिली को लेकर सोच रहा हूँ। फिर उनकी अंडरस्टैंडिंग को थोड़ा ब्रॉड किया गया तो उन्हें पता चला कि यार ये सिर्फ फ्रीडम, ये फ्रीडम नहीं है, तो लिमिटेड है, ट्रांजिएंट है, ये तो बहुत ही रेस्ट्रिक्टेड फ्रीडम मैं देख रहा था। एक्चुअली में तो मुझे पता चला कि फ्रीडम है ही नहीं, फ्रीडम तो कर्टेल्ड है, हमें दी ही नहीं गई है, ब्लैक पीपल के पास फ्रीडम है ही नहीं, ठीक है। तो फ्रीडम की डेफिनेशन उन्हें धीरे-धीरे समझ में आई, ये इंपॉर्टेंट है, ठीक है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। Very good Neeraj. The black and the colored people of South Africa did not have any freedom. Nelson Mandela joined African National Congress to struggle for the achievement for freedom of his people. Very good. Comrades होते हैं साथी, दोस्त, ठीक है। इंक्लिनेशन मतलब झुकाव। फिर मंडेला ने क्या बोला, मंडेला ने उसके बाद ऑप्रेसर और ऑप्रेस्ड पर बात की है, बड़ा इंपॉर्टेंट है ये भी। मंडेला ने बोला कि भाई हम लोगों को ना देखो, जो ऑप्रेस्ड है, जो जिस पर अत्याचार हो रहा है वो तो ठीक है, उसको तो आजादी चाहिए, लेकिन जो अत्याचार कर रहा है, जो ऑप्रेसर है, उसको भी आजादी चाहिए। अब ये क्या बोल दिया, ऑप्रेसर को किस बात की आजादी यार, वो तो दूसरे पर अत्याचार कर रहा है, तो उसको किस बात की आजादी, उसको किस चीज से फ्रीडम चाहिए? तो भाई देखो, उसको फ्रीडम चाहिए अपने प्रेजुडिस से। उसके दिमाग में ना कुछ चीजें भरी पड़ी होती है, हेट्रेड भरी पड़ी होती है। जो अत्याचार कर रहा है, जो ऑप्रेसर होता है, जो ऑप्रेसर होता है वो प्रिजनर ऑफ हेट्रेड होता है, ठीक है। उसके मन में वो कैद है, उसके मन में क्या भरा पड़ा है, हेट्रेड भरी पड़ी है, right. This imprisonment is characterized by prejudice and narrow mindedness, छोटी सोच होती है उसकी। और यही रीजन है कि मंडेला बोलते हैं कि ऑप्रेसर को भी फ्री करो, ऑप्रेसर को भी फ्रीडम की जरूरत है, ठीक है। मंडेला असर्ट्स, और मंडेला इस बात पर फोर्स डालते हैं कि true freedom is not achieved, असली फ्रीडम तब नहीं अचीव की जाती जब कोई दूसरे की फ्रीडम छीन रहा है। यानी कि अगर ऐसा समझे कि आज तक अंग्रेजों ने जो हम पर रूल किया था, ठीक है, तो ये मान के चलें कि हम फ्री नहीं थे, तो इसका कहीं ना कहीं ये भी आप बोल सकते हो कि अगर मंडेला की डेफिनेशन के हिसाब से जाएँ तो वो कोई फ्री नहीं थे, ब्रिटिश कोई फ्री नहीं थे, वो भी ऑप्रेस्ड थे। क्यों? क्योंकि उनके मन में किस क्या भरा हुआ था, उनको कौन कंट्रोल कर रहा था, हेट्रेड। उनको कौन कंट्रोल कर रहा था, नेगेटिविटीज। आई समझ में बात? ठीक है। क्या गोरा क्या काला, नेल्सन मंडेला है प्रेसिडेंट ऑफ साउथ अफ्रीका वाला। अच्छा जी, चलो <laughs> क्लियर है। उसके बाद उन्होंने फ्रीडम को इनडिविजिबल बोला है। क्या होता है भाई इनडिविजिबल? देखो मंडेला थॉट दैट फ्रीडम एक पूरा पैकेज है। मंडेला कहते हैं कि ये पूरा पैकेज होता है और इसको तुम तोड़ नहीं सकते हो पीसेस में। और फ्रीडम का मतलब ये नहीं है कि मान लो मैं कह रही हूँ कि चलो तुम्हें आजादी है, तुम पॉलिटिकली फ्री हो लेकिन तुम्हें बोलने की आजादी नहीं है, ठीक है, तुम कल्चरली फ्री, फ्री हो लेकिन, अ, तुमको जॉब करने की आजादी नहीं है, तुम कोई भी रिलीजन अडॉप्ट कर सकते हो लेकिन तुमको इस पर्टिकुलर चीज को करने की फ्रीडम नहीं है। तो बिट्स एंड पीसेस में नहीं होती आजादी, इसको नहीं बोलते फ्रीडम। तो क्या बोलते थे नेल्सन मंडेला कि फ्रीडम इज इनडिविजिबल, आप उसको डिवाइड नहीं कर सकते हो, टुकड़ों में नहीं दो, दोगे आप फ्रीडम को। If someone can't speak freely about politics तो ऑब्वियसली बात है, मान लो एग्जाम्पल दे देते हैं, अगर कोई पॉलिटिक्स पर खुल के बात नहीं कर सकता तो डेफिनेटली उसके बाकी फैक्टर्स अफेक्ट करेंगे, वो मेजोरिटी केसेस में शांत रहना पसंद करेगा, वो अपने ओपिनियंस नहीं दे पाएगा, तो उसकी फ्रीडम यहाँ पर रोक दी गई ना। So Mandela believe that freedom is all connected, इसीलिए फ्रीडम को कनेक्टेड मानते हैं कि भाई फ्रीडम है तो भाई सब में होनी चाहिए। Okay, and you need all parts of it to have true freedom, आपको सब हिस्सों में आपको फ्रीडम मिलनी चाहिए। क्लियर, समझ में आई बात? तो बहुत इंस्पायरिंग कैरेक्टर है मंडेला हमारे लिए और उनका छोटा सा कैरेक्टर स्केच तुम लोग आराम से कर सकते हो। आप जल्दी से मुझे अपने डाउट्स रखो यहाँ पर फटाफट से, फटाफट से। ओके वेरी गुड। हमारा हेड हो रहा है स्पिन और मंडेला का ऑब्लिग-, मंडेला के ऑब्लिगेशंस थे ट्विन। क्या बात है मिष्टी, वेरी गुड। प्रो मैथसन कह रहे हैं मैम थोड़ा स्लो चलिए। देखो यार आज तो मैं वैसे भी स्लोली ही जा रही हूँ क्योंकि ये इंपॉर्टेंट चैप्टर्स है यार, इससे स्लो तो फिर बहुत लंबा हो जाएगा ना, ठीक है, इससे स्लो तो फिर बहुत लंबा हो जाएगा। नोट करने के लिए आपको मैं पीडीएफ प्रोवाइड कर दूँगी, नोट क्यों करना है आप क्वेश्चंस, अब यहाँ से आप लोग सीधा क्वेश्चंस अटेम्प्ट करना, आज के सेशन कंप्लीट करने के बाद सीधा क्वेश्चंस पर टूट पड़ो, आंसर लिखने लायक हो जाओगे, ठीक है। Okay very good. Money won't create success, the freedom to make it will. Very good. Prejudice का मतलब क्या होता है? प्रेजुडिस का मतलब होता है यार जब आप, अ, किसी के बारे में पहले से कुछ सोच के बैठ जाते हो, ठीक है, कि ये ऐसा ही होगा, ये ऐसा ही होगा, मैं अपने दिमाग में आप चीजें बैठा लेते हो, तो हम उसको बोलते हैं प्रेजुडिस, ठीक है। तो मंडेला का क्या, मंडेले का बोल रही हूँ, <laughs> मंडेला का कैरेक्टर स्केच आप आराम से अटेम्प्ट कर सकते हो क्योंकि मैंने जितनी भी चीजें बताई वहाँ से ये आराम से फ्रेम हो जाएगा, ठीक है। इसके बाद हम आते हैं टू स्टोरीज अबाउट फ्लाइंग पर। पहले ये बताओ कोई भी डाउट है अभी मंडेला वाले चैप्टर का, जल्दी से बता दो जल्दी से। फुटप्रिंट्स हम लोग ट्वेंटी फिफ्थ को करेंगे। काव्या क्या डाउट है? आ सकते हैं किलर गेमिंग, बिल्कुल आ सकते हैं।
नेल्सन नहीं थे white, that's why he gave apartheid a good fight. Well done. इससे तुम्हें एक चीज याद करने में हेल्प मिलेगी। पहला, Nelson Mandela was a black president. दूसरा, he fought against apartheid. Very good, very good, very good Jeevan. Nostalgic होता है जब आप पुरानी चीजों को इमोशनली याद करते हो, ठीक है। और यश कह रहे हैं ma'am please explain courage once again. बताओ भाई करेज बताओ, यश को समझाओ जल्दी से, फटाफट से करेज को समझाओ। सोनू भी पूछ रहे हैं करेज क्या होता है। नेल्सन मंडेला के हिसाब से courage is not you know कि जब आपको बिल्कुल डर नहीं लगता, it's not absence of fear, courage is victory over fear. जब आप अपने डर के ऊपर जीत हासिल कर लेते हो, वो कौन सा ऐड था यार, डर के आगे जीत है, बस वही वही, ठीक है, समझ में आई बात। रिंकलिंग ऑफ ब्राउ बताया तो था, ऐसे करना, ठीक है। लिखना क्यों है, लिखना क्यों है, ये तो मैं तुम्हें बस समझा रही थी। चलो अब इस चैप्टर पर आते हैं, टू स्टोरीज अबाउट फ्लाइंग। अब ये जो आपका चैप्टर है टू स्टोरीज अबाउट फ्लाइंग, इसमें देखो हम लोगों ने, हम लोगों ने दो चैप्टर्स पढ़ने हैं, हिज फर्स्ट फ्लाइट और द ब्लैक एरोप्लेन, ठीक है। द, हिज फर्स्ट फ्लाइट हो गया और द ब्लैक एरोप्लेन हो गया। अब इसमें आप लोगों को क्या करना है, सबसे पहले तो देखो इस चैप्टर में क्या देखा, ओवरकमिंग फियर, कि, अ, डर के आगे आप कैसे जीतते हो, डर से कैसे बच सकते हो, है ना, क्या आपको करना। अभी अभी पीछे हम लोगों ने, हम लोगों को एक अच्छी डेफिनेशन दी करेज की मंडेला जी ने, और वहीं से, वहीं से हमें पता चलेगा कि भैया आगे कंटिन्यू हम करेंगे कि डर से बचना कैसे, बचना एज इन फाइट कैसे करना है। ये तो बता दिया मंडेला जी ने कि करेज पे, करेज पर आपको, करेज का मतलब क्या है, फियर से आपको जीतना है, उससे भागना नहीं है, लेकिन कैसे। तो इस स्टोरी में किस बात पर स्ट्रेस डाला गया है, एम्फोसाइज करने का मतलब होता है किसी बात पर स्ट्रेस डालना, किस पर, ओवरकमिंग फियर, कि भाई डर से आपको जीतना है। कैसे, इस चैप्टर में यंग सीगल जो था शुरू में बड़ा डर रहा था कि यार मैं अपनी फर्स्ट फ्लाइट कैसे लूँगा, मैं कैसे पहली बार, आप लोग भी डर रहे होंगे पहला board exam कि मैं क्या, पता नहीं मैं क्या करके आ जाऊँगा, क्या मैं लिख दूँगा, है ना। लेकिन यहाँ पर वही चीज हुई, बट इवेंचुअली उसने इस पर जीत हासिल कर ली। कॉन्कर्स का मतलब होता है विंस इट, किसकी मदद से, अपनी मदर की मदद से, ठीक है, okay. This chapter is a narrative that describes the maiden flight of young seagull. Very good. The young seagull is scared of taking the first flight of his life down the cliff. Absolutely, absolutely. बहुत बढ़िया। फिर उसके बाद आ जाते हैं सेल्फ डाउट और कॉन्फिडेंस पर। तो इस चैप्टर में सेल्फ डाउट, कॉन्फिडेंस, इस पर बात हुई है, ठीक है, कि भाई कैसे आपने देखा यंग सीगल शुरू में खुद पर डाउट करता है, अपनी एबिलिटीज पर डाउट करता है और वो कॉन्फिडेंस गेन करने की कोशिश करता है। His ability to fly before gaining the courage to take flight, और कहीं ना कहीं, आ, अपने करेज पर भी उसको शक होता है कि पता नहीं यार अगर मैं उड़ने की कोशिश करूँ और पता चला गिर जाऊँ, ठीक है, तो ये सब कुछ उसके साथ हुआ। फिर आ जाते हैं एक इंपॉर्टेंट हमारे थीम पर, वो है मैटरनल सपोर्ट एंड गाइडेंस की रोल ऑफ मदर। यहाँ पर इस चैप्टर में मदर का रोल बहुत जरूरी है, तो ये एक इसमें हो गया। और आप फुटप्रिंट्स विदाउट फीट में एक चैप्टर और पढ़ोगे तो मेकिंग ऑफ अ साइंटिस्ट, जिसमें आपको मदर का रोल देखने मिलेगा, है ना। तो वहाँ पर भी मदर जो है बहुत हेल्पफुल रोल निभा रही है, और यहाँ पर भी एक तरह से, लेकिन थोड़ा सा हमने जब अमांडा के इसको पैरेलल पढ़ा था तो देखा था कि और बैलेंस्ड हो सकता था। ऑल्दो मदर सीगल ने अपनी बेस्ट ट्राई करा कि भाई मैं अपने बच्चे को कैसे उसकी फर्स्ट फ्लाइट लेने में हेल्प करूँ, ठीक है। कैसे उन्होंने क्या किया था, उसको फिश का लालच दिया था ना, ठीक है, उसके सामने ऐसे फिश दिखाई थी और उसकी फर्स्ट फ्लाइट सक्सेसफुल हो गई थी। पहला तो हंगर भी एक रीजन था, दूसरा वो फिश भी थी। क्लियर। इसके बाद डेफिनेटली करेज एंड डिटर्मिनेशन, ये तो है ही इस चैप्टर में कि क्यों जरूरी है करेज और डिटर्मिनेशन, क्योंकि वो होगा नहीं तो वैसे भी तुम कोई चैलेंज जीत नहीं पाओगे, ठीक है। ओके, समझे? Young seagull is the best example of courage. Very good Aditya, absolutely absolutely, ठीक है। अब इसके बाद ये जो स्टोरी है ये किसके इर्द गिर्द घूमती है भाई, किसके इर्द गिर्द घूमती है? ये जो स्टोरी है ये एक यंग सीगल के आसपास पूरी स्टोरी घूमती है। वो अकेला लेज पर बैठा था, ठीक है, और बाकी उसके सिबलिंग्स जो थे, सिबलिंग्स कौन थे भाई, दो भाई एक बहन हो गए, ये ऑलरेडी उड़ चुके थे, मतलब वो ही एक बच्चा था जिसको उड़ना नहीं आ रहा था, ठीक है। तो उसके लिए, उसके लिए थोड़ा सा मुश्किल था ये कि कैसे वो अपनी फर्स्ट फ्लाइट ले, और वो काफी पेसिमिस्टिक था। जल्दी से बता दो पेसिमिस्टिक का मतलब फटाफट, कल बहुत हमने ये वर्ड यूज किया है कल की क्लास में, फटाफट। लेटर भी हो चुका है यार, राइटिंग सेक्शन तो मैं करा चुकी हूँ तुम लोगों को। हाँ जी, शाम को क्लास है, बताओ फटाफट। वेरी गुड ऋषि। आ, देखो आरव, पॉइंट्स में मत लिखना कैरेक्टर स्केच, इट्स बेटर कि आप प्रॉपर पैराग्राफ में अपने आंसर्स को फ्रेम करो, ठीक है। पॉइंट्स में लिखकर आप याद कर सकते हो। वेरी गुड, शाबाश एवरीवन। पेसिमिस्टिक का मतलब होता है जब आप नेगेटिव अप्रोच लेते हो, है ना, नेगेटिव पॉइंट ऑफ व्यू होता है जब आपका किसी चीज को लेकर, तो वो बड़ा घबरा रहा था। इसका ऑपोजिट क्या होता है पेसिमिस्टिक का, जल्दी से बताओ पेसिमिस्टिक का ऑपोजिट। हाँ गुड अनुष्का, वेरी गुड। <coughs> पेसिमिस्टिक का ऑपोजिट क्या होता है फटाफट से, वोकैबुलरी चेक भी तो करना है, पता चला फिर कुछ वोकैबुलरी आ गई तुम लड़खड़ा गए। Very good, very good Divyanshu and Rishi, शाबाश। पेसिमिस्टिक का ऑपोजिट होता है ऑप्टिमिस्टिक, पॉजिटिव अप्रोच, ठीक है। तो वो नेगेटिव बहुत सोच रहा था कि पता चला मेरे विंग्स ही नहीं काम किए और मैं नीचे गिर गया। पेरेंट्स ने उनको उसको पनिश कर दिया कि भैया ठीक है हम तुम्हें अकेले छोड़ देंगे अगले 24 घंटे तक बिना खाना पीना कुछ दिए। तुम्हारे पेरेंट्स ने किया है कभी तुम्हारे साथ ऐसा कि पढ़ो नहीं वरना हम छोड़ देंगे तुम्हें इस कमरे में बिना खाना पीना दिए? करते हैं ऐसे कुछ?
मस्टर अप का मीनिंग पूछ रहा है एक बच्चा। मस्टर अप का मतलब होता है गैदर करना, इकट्ठा करना, करेज इकट्ठा कर रहा है वो बेचारा यहाँ बैठ के, ठीक है, ओके। जैसे अभी मुझे करेज की बड़ी जरूरत है कि मुझे पता है कि मुझे सब एक एक पॉइंट, मैं ये चाहती हूँ कि कुछ भी पॉइंट मिस ना हो चैप्टर का जो तुम्हारे एग्जाम में आ जाए, ठीक है। तो young seagull is left in isolation, तो अगले दिन भी उसको अकेला छोड़ दिया गया, बेचारा भूख से पागल हो रहा था और उसको अटेंशन भी चाहिए था कि कोई देख नहीं रहा क्या मुझे, प्लीज देखो मैं यहाँ भूख से मर रहा हूँ। किस बोल नहीं रहा था वो, लेकिन ऐसे तिरछी नजरों से देख रहा था कि भाई भूख लगी है, प्लीज प्लीज कोई मेरी तरफ देखो और मुझे खाना दो, ठीक है। His mother preparing to eat a fish, और उसकी मदर, देखो मम्मा से कुछ नहीं छुपा सकते हो ना ना ना, उनको पता चल गया कि ये भूखा है, ये देख रहा है, चलो यही ट्रिक अप्लाई करती हूँ, इसके आगे मैं कुछ प्लान करती हूँ। तो मदर ने यहाँ पर एक पॉजिटिव अप्रोच ट्राई किया, उनका अप्रोच अच्छा था, मुझे अच्छा लगा पर्सनली, ठीक है। उन्होंने अपने बेटे को देख लिया जो भूख से रो रहा था। स्टार्विंग का मतलब होता है भूखा, अपने बच्चे को उन्होंने देख लिया, वो खुद फिश खाने की तैयारी में थी और जैसे उन्होंने देख लिया, अब सोचो अभी अगर मान लो मुझे भूख लगी और मेरे आगे रख दे कोई मोमोज यहाँ लाके, बस फिर देखो तो ठीक है, बट अभी मैं नहीं खाऊँगी जब तक तुम्हारे एग्जाम नहीं हो जाते, मैंने सोचा है, ये प्रण लिया हुआ है, ठीक है। The mother intervenes and places bait in front of the seagull. Mother ने जैसे ही देख लिया, उन्होंने बोला अच्छा इसको भूख लगी है, चलो एक काम करते हैं, एक काम करते हैं, इसके सामने इसको एज अ बेट रख देते हैं, ठीक है, ये इसको देखेगा, इसको भूख लगेगी और ये इसकी तरफ भागेगा, right. Hungry he finally dives for a scrap of fish, और भूख से वो उस फिश के ऊपर जंप करता है। क्यों? As the sight of the food maddened him, ठीक है, क्योंकि उस खाने को देखते ही वो पागल हो गया, राइट। तो यहाँ पर हंगर हम देख रहे हैं as a source of motivation, भूख जो है वो मोटिवेशन का काम कर रही है। आई समझ में बात? Hunger as a source of motivation कैसे बोल सकते हो? डिवाउर होता है यार टेस्ट करना, इससे मतलब एकदम मजे लेकर खाने का, ठीक है। यहाँ देखो hunger as a source of motivation, यहाँ से हमें पता चला कि कैसे उसकी मदर ने सोचा कि क्यों ना मैं इसको, इसकी भूख का एक पॉजिटिव यूज करूँ और इसको मोटिवेट करूँ। Overcoming his fear and finally ये बिल्कुल सक्सेसफुल रहा। यंग सीगल ने अपनी पहली फ्लाइट ले ली, surprising himself and his family, खुद को भी सरप्राइज किया, फैमिली को भी सरप्राइज किया, और उसकी फैमिली ने ये विक्ट्री जो है सेलिब्रेट की, सब खुश हो गए, उसके चारों तरफ घूमने लगे, ठीक है। बेट क्या होता है? बेट का मतलब बताओ जरा। मैंने यहाँ पर वर्ड यूज किया है बेट, ये वर्ड तुम भी यूज कर सकते हो एग्जाम में अगर ये क्वेश्चन आए कि उसकी मदर ने इंटरवीन किया, ठीक है, और उसके सामने बेट रख दिया, places it as a bait. क्या होता है बी ए आई टी? जल्दी से बताओ, जल्दी से बताओ, बी ए आई टी बेट क्या होता है, जल्दी से।
फटाफट फटाफट, स्पैम मोमोज नहीं, जल्दी जल्दी। हाँ वेरी गुड, चारे के जैसे रख दिया उसके आगे, है ना, कि ये भाई ऐसे इसके सामने रख देती हूँ, क्या पता ये पिघल जाए, है ना, ठीक है। ट्रैप, एक्सीलेंट एक्सीलेंट, ठीक है। तो ये ट्रैप एक जाल है फंसाने के लिए। ओके क्लियर, चलो समझ में आया। अब यंग सीगल ने फाइनली कॉन्फिडेंस गेन किया और उसका जो अटेम्प्ट था सी में फ्लोट करने का वो अचीव कर लिया बाय कॉन्करिंग हिज फियर, अपने डर पर जीत पाकर। ही रियलाइजेस दैट, उसको क्या रियलाइज हुआ कि फियर कुछ नहीं होता यार, सिर्फ एक माइंडसेट होता है, दिमाग में होता है। तुम लोगों के ना, मैं बताती हूँ प्रॉब्लम क्या होती है एग्जाम में, क्यों तुम लोग सोचते हो कि हमें आंसर्स नहीं आ रहे, क्यों तुम लोग सोचते हो हमें वोकैबुलरी नहीं आ रही है, इसका रीजन क्या होता है, दिमाग में होता है। फियर अपने दिमाग में, इट इज अ माइंडसेट। अगर तुम ये सोच के चलो कि हमें सब आता है, पॉजिटिव आउटलुक रखो, पॉजिटिव अप्रोच रखो, लेकिन ऑफ कोर्स आपको पढ़ना भी पड़ेगा उसके लिए, ये नहीं कि कुछ करके नहीं गए बस सोच रहे हैं हमें सब आता है, तो एग्जाम में डेफिनेटली वोकैबुलरी नहीं आएगी। अगर आपको पता है, आपको कॉन्फिडेंस कब आएगा एग्जाम में, जब आपको पता है कि आपने प्रॉपर तैयारी की है, आपने पढ़ाई की है, तो कॉन्फिडेंस डेफिनेटली आएगा और उस पर ही आपको अपना भरोसा रखना है। डर सिर्फ आपके दिमाग में होता है, एंड that करेज, और यही करेज आपको आपके, अ, सक्सेस तक पहुंचाएगा, ग्रेट अकम्प्लिशमेंट्स, अचीवमेंट्स आपको दिलाएगा, ठीक है। english में आप लोग प्लीज पैराग्राफ में आंसर लिखना, पॉइंट्स में आंसर सिर्फ और सिर्फ याद करने के लिए लिख सकते हो, क्योंकि जब आप पॉइंट्स में आंसर लिखते हो थोड़ा सा आपको दिमाग में, वही मैंने बोला ना, सब दिमाग का खेल है, आपको ये लगेगा कि अरे ये तो छोटा छोटा सा है, है ना, तो आप आराम से उसे याद कर लोगे, ठीक है। क्लियर, समझ में आई बात? ओके। अब यहाँ पर सीगल का कैरेक्टर स्केच क्या डेवलप कर सकते हो, ये मैंने आपके लिए लिखा है, आप कुछ मुझे वोकैबुलरीज दो जरा जल्दी से, फटाफट से, पूरा मैंने आपको डिस्क्राइब किया चैप्टर। अब सीगल के लिए आप क्या-क्या वर्ड्स दे सकते हो। सबसे पहले तो सीगल जो था वो डरा हुआ था, उसके अंदर कॉन्फिडेंस नहीं था, ठीक है, उसके पेरेंट्स ने उसे सिखाने की कोशिश की और फाइनली, अ, देखो सक्सेसफुल भी हुए, लेकिन शुरू में क्या-क्या प्रॉब्लम्स फेस की, अब वो डरा हुआ था तो वो खुद पर भरोसा भी नहीं कर पा रहा था, है ना, ही रिफ्यूजेस, उसको एफर्ट ही नहीं लगा रहा था, विल पावर ही नहीं डेवलप कर पा रहा था, ठीक है। सीगल महेश्वरी, ये कौन लिख रहा है सीगल महेश्वरी? आदिक, मुझे इसके लिए एक सेकंड चाहिए। ये तुम्हारा जो तुमने लिखा ना सीगल महेश्वरी, भाई तुम लोग कितने क्रिएटिव हो, कहाँ से ये कहाँ से आता है दिमाग में, और फिर खुद को जज करते हो कि हमें कुछ नहीं आता। वाह क्या कनेक्ट किया है seagull Maheshwari, nice, loved it, loved it, मजा आ गया आज तो मुझे तुम लोगों के साथ।
वेरी गुड, ठीक है। तो यहाँ पर हमने क्या देखा, हम क्या देखेंगे ना, अगर आपको सीगल का कैरेक्टर स्केच सपोज आ जाता है, इतना डायरेक्ट क्वेश्चन तो कोई पूछेगा नहीं वैसे, लेकिन अगर आता है तो तुमको पूरा ट्रांसफॉर्मेशन दिखाना पड़ेगा कि पहले वो एकदम डरा हुआ था, कॉन्फिडेंस नहीं था, ठीक है, अ, उसको डिस्ट्रस्ट था अपने विंग्स पर, सोचो अपने ही पंखों पर उसको ट्रस्ट नहीं था। तो ये क्या दिखाता है कि आपको बाहर से मोटिवेशन नहीं लेना है, आपके लिए आपका मोटिवेशन आप खुद हो, अपने नॉलेज पर बिलीव करो, ठीक है, आप अपनी मेहनत पर भरोसा करो। तुम ये सोच रहे हो कि कोई बड़ी-बड़ी बातें करेगा और तुम्हें मोटिवेट करेगा तब जाके तुम एग्जाम में फोड़ कर आओगे, तो ऐसा कुछ नहीं होता है, ठीक है, तुम्हें खुद से करना है। हाँ, टिमिड लेकिन इनिशियली, पेसिमिस्टिक लेकिन शुरू में, इनिशियली वर्ड जरूर लगाना, शुरू में वो बड़ा पेसिमिस्टिक था, ठीक है, बहुत डरा हुआ था, लेकिन उसकी मदर ने उसे हेल्प किया नो डाउट, ठीक है, और उसने खुद ने, मदर से ज्यादा उसकी खुद की करेज डेवलप हुई, प्लस हंगर बहुत बड़ा फैक्टर था, हंगर ने बड़ी हेल्प करी उसकी। भूख लगती है ना इंसान को तो वो कुछ भी फिर खा लेता, फिर नखरे नहीं चलते कि मम्मा टमाटर नहीं खाना, ये हटाओ वो हटाओ, भूख लगती है तो सब होता है। तो यहाँ पर वही हुआ और अल्टीमेटली वो सक्सेसफुली अपनी गोल तक, उसने वो गोल तक पहुँच गया, ठीक है, क्लियर, डन है। अगला आ जाते हैं द ब्लैक एरोप्लेन, ठीक है, क्लियर हो गया, क्लियर। यहाँ पर कोई डाउट है तुम लोगों को? यहाँ पर कोई डाउट है? ओके, सीगल का कमबैक, पूरी मूवी बना दो सीगल पर। Thank you monster slayer, means a lot. Very good. Initially he was demotivated, sceptical, very good, sceptical लिख सकते हैं, नेगेटिव है ना, जो डाउट करता है, ठीक है, क्लियर है। चलो चलो, अब यहाँ पर, यहाँ पर देखो, अब क्या चैप्टर है हमारा, द ब्लैक एरोप्लेन। अब ये ब्लैक एरोप्लेन टाइटल तो है, लेकिन इस चैप्टर में बात क्या हुई है, ये हमारा एक कॉन्सेप्ट पर बात करता है, किस पर, कि वही करेज पर अगेन, ठीक है, करेज पर बात करता है, स्ट्रेंथ पर बात करता है, जो हम अपने आप में देखते हैं ड्यूरिंग डिफिकल्ट टाइम्स। अक्सर ऐसा होता है कि मुसीबत के टाइम पर हम बाहर करेज ढूंढते हैं, आई मीन बाहर मोटिवेशन ढूंढते हैं, लेकिन, लेकिन वो मोटिवेशन कहाँ मिलती है हमें, हमारे अंदर ही, वो हम खुद ही हैं। करेजियस कौन होता है, हम खुद होते हैं, बाहर फैक्टर्स ढूंढते हैं मोटिवेशन का, है ना। Doubt and fear can make decision making challenging. Doubt यानी कि शक और डर कई बार हमारा डिसीजन मेकिंग बड़ा मुश्किल बना देती है। Leading individuals to seek external help, जिसकी वजह से लोग क्या करते हैं, अब जैसे क्या होता है, तुम लोगों का ही एग्जाम्पल देके बोलती हूँ, पढ़ाई लिखाई नहीं करी होती है जिस बच्चे ने, ठीक है, थ्रू आउट, वो क्या करता है, फिर वो दस जगह के मोटिवेशन सुनता है, ठीक है, वो देखता है कि और कहाँ कौन मुझे मोटिवेट कर दे बस, और किसी तरह मैं उस ब्लाइंड मोटिवेशन को बिल्कुल बेहिसाब फॉलो करने लगूं, और वही एक्सटर्नल हेल्प की बात की जा रही है, वो अपने आप पर ट्रस्ट नहीं करता है कई बार, राइट, जिसकी वजह से उसको लगता है, और बाय चांस अगर कुछ मिरेकल हो जाए तो फिर उसे लगता है अरे वाह, अरे वाह, जादू हो गया, है ना, ठीक है। तो ये क्या फोर्स कर रहा है, ये जो चैप्टर है किस बात पर एम्फेसाइज कर रहा है, आपके डिसीजन मेकिंग को बताने के लिए कि भाई देखो कई बार क्या होता है, ऐसे लाइफ में डिसीजन आएँगे जहाँ पर आप लड़खड़ाओगे भी, लेकिन आपको अपने ऊपर भरोसा करना है। ओके, ठीक है। The story suggest that what may seem like miraculous help. Story बताती है कि कई बार आपको जो लगेगा कि एकदम चमत्कार हो गया आपकी जिंदगी में, वो हो सकता है आप ही का मैनिफेस्टेशन हो। मैनिफेस्टेशन मतलब आप खुद से जो एफर्ट्स और जो सोच रहे थे, पॉजिटिव फैक्टर जो आप लेके आना चाहते थे, वो बस वही हो। जरूरी नहीं है कि ये क्या है, ये आपका कोई चमत-, चमत्कार, ऐसा कुछ नहीं है, ठीक है। कई बार ऐसा नहीं होता है। ओके, सेल्फ आप मोटिवेट खुद को करते हो, self motivation is a factor here. The pilot's encounter with the black aeroplane. अब चैप्टर में कैसे है ये बात, जब पायलट ब्लैक एरोप्लेन से मिला, हम लोगों ने डिस्कस भी किया था ये बात कि कौन था वो ब्लैक एरोप्लेन, भगवान जी आए थे क्या इसकी हेल्प करने के लिए? लेकिन ऐसा कुछ नहीं था। अगर आप प्रैक्टिकली सोचोगे तो भगवान जी कैसे वहाँ पर होंगे, ऐसा नहीं होता है ना, ठीक है। ऐसे थोड़ी ब्लैक एरोप्लेन बन के वो आ जाएँगे, यू नेवर नो, ऐसा हो भी सकता है, क्या पता। लेकिन अगर आप इसको अपने प्रैक्टिकल रियल सिचुएशन से जोड़ोगे तो वो ब्लैक एरोप्लेन कुछ नहीं था, वो सिर्फ और सिर्फ उस पायलट का अपना मैनिफेस्टेशन था। उसको क्या लगा कि भाई ये मैं, उसको लगा कोई और हेल्प कर रहा है, लेकिन एक्चुअली मैं उस डिफिकल्ट सिचुएशन में वो खुद ही अपनी हेल्प कर रहा था, ठीक है। क्लियर, समझ में आई बात? So ultimately the theme stresses on the power of human determination and inner strength. तो ओवरऑल, ओवरऑल ये चैप्टर किस पर बात करता है, इनर स्ट्रेंथ पर, ताकि हम अपने चैलेंजेस से ओवरकम कर सके और अनसर्टन सिचुएशन, यानी कि अनसर्टन मतलब हर चीज बता के नहीं आती है प्रॉब्लम, ठीक है, तो आपको ऐसी सिचुएशंस को पार करने की हेल्प करता है, ठीक है। ओके, समझ गए? चलो, काफी मोटिवेशन मिल गया आज तो। अब इस चैप्टर में क्या रिफ्लेक्ट किया है कि कैसे किसी का जजमेंट कई बार डिस्टॉर्ट हो जाता है, लड़खड़ा जाता है अक्सर फैंटेसाइज करने की वजह से, और वो प्रॉब्लम में आ सकते हैं। जैसे कि क्या ये लाइन को क्या कौन सी बात जस्टिफाई करती है, चैप्टर में नरेटर कौन सा प्लेन उड़ा रहे थे, old Dakota D S zero eight eight, ठीक है, ये थोड़ा सा याद रखना, एक्सट्रैक्ट बेस्ड में पूछ लेते हैं कई बार, ऑप्शंस आते हैं वैसे, ठीक है, ऑप्शंस आते हैं। हाँ, इमेजिनेशन बोल सकते हैं, हैलुसिनेशन बोल सकते हैं, बहुत अलग-अलग रीजंस हैं, लेकिन अगर आप थोड़ा सा वेरी गुड सबकॉन्शियस माइंड था उसका, डोंट यू थिंक कि यार वो अपनी खुद की मदद कर रहा था, है ना, तो ये रीजन ज्यादा होते हैं, ज्यादा ये रीजंस हैं, ठीक है। अब नरेटर जो है वो old Dakota D S zero eight eight उड़ा रहा था over France back to England at one thirty in the morning, सुबह सुबह एक बज के तीस मिनट पर। अब ऐसा नहीं था कि कोई, अ, नया नया पायलट था, एक्सपीरियंस्ड पायलट था, और इन लोगों को सिखाया भी जाता है कि भाई देखो कोई सिचुएशन, कोई प्रॉब्लम सामने आए तो उसको वहाँ से क्या करना है तुम्हें, आइडली वहाँ से साइड हो जाओ। स्टॉर्म है, कुछ भी ऐसा आपको लग रहा है कि आसमान <coughs> आसमान में प्रॉब्लम है, तो आप क्या करेंगे, जस्ट गिव मी मिनट, तो आप क्या करोगे, वहाँ से आप रिवर्ट हो लो, यही करते हैं प्रोफेशनली, ठीक है। ये नहीं कि जबरदस्ती जाओ और अपनी जान खतरे में डालो, ऐसा कोई नहीं सिखाता है, ठीक है। अब यहाँ पर, यहाँ पर सुबह जब 1:30 इन द मॉर्निंग वो अपनी प्लेन पर थे, ओल्ड डकोटा उड़ा रहे थे, सब कुछ आस-, आसान था, स्मूथ एकदम मौसम था, सब कुछ साफ था। I should call Paris control soon, उन्होंने खुद से ये बात की, खुद से बोल रहे थे कि यार अब मुझे पेरिस कंट्रोल फोन कर लेना चाहिए, to ask for directions for his smooth landing, ताकि मैं अपनी स्मूथ लैंडिंग की प्रिपरेशन करूँ, right. He checked the map, उसने मैप चेक किया, कंपास चेक किया, सब कुछ सही था। Switched over to his second and last fuel, अपने आखिरी फ्यूल टैंक पर चेंज किया, पहला फ्यूल टैंक खत्म हो चुका था, आखिरी फ्यूल टैंक पर उसने अपने प्लेन को उड़ाने, उड़ाना ठीक समझा और डकोटा को थोड़ा सा डायरेक्शन दी, 12 डिग्रीज वेस्ट की तरफ टुवर्ड्स इंग्लैंड वो उड़ाने लगा, राइट। अच्छा, यहाँ तक सब ठीक था, एकदम स्मूथ मौसम, सब बढ़िया। उसको वो खुश भी हो रहा था कि अपनी फैमिली के साथ मैं जाऊँगा और इंग्लिश ब्रेकफास्ट करूँगा, बड़ा ही खुश हो रहा था, सब कुछ बढ़िया था, सपने सजाने लगा था अपनी फैमिली के साथ हॉलिडे मनाने का, ठीक है। लेकिन सडनली सामने से क्या देखता है, स्टॉर्म क्लाउड्स आ जाते हैं, ठीक है, ह्यूज स्टॉर्म क्लाउड्स, तूफान आ जाता है सामने से, जो किसके जैसा दिखता है, लुक्ड लाइक ब्लैक माउंटेन्स। ये यहाँ पर आप देख रहे हो सिमिली के मदद से कंपैरिजन किया हुआ है, ठीक है। स्टॉर्म क्लाउड्स को किससे कंपेयर किया है, ब्लैक माउंटेन से, ठीक है, काले पहाड़, काले आपके पहाड़ों से। क्यों? क्योंकि बहुत ह्यूज वो क्लाउड था, बहुत ह्यूज स्टॉर्म सामने से आ रहा था, standing in front of him across the sky. अब यहाँ से उसको आइडियली क्या करना था, उसको घूमना चाहिए था, वापस चले जाना चाहिए था, लेकिन उसने ऐसा नहीं किया। क्यों? क्योंकि उसको तो अपने घर जाना था, अपने बच्चों से मिलना था, उसको तो इंग्लिश ब्रेकफास्ट करना था। कंपास, रेडियो, अदर इंस्ट्रूमेंट सब खत्म हो गए, फ्यूल टैंक में भी इतना फ्यूल नहीं था कि उसको स्मूथ लैंडिंग करा पाए, सब कुछ गड़बड़ हो गया था, ठीक है। He saw a black plane, लेकिन सडनली वो क्या देखता है, इतनी सारी प्रॉब्लमैटिक सीन में साइड से एक ब्लैक प्लेन आ रहा है, ठीक है, और उसके विंग्स पर लाइट भी नहीं है, तो बिना, बिना उसके विंग्स पर लाइट ही नहीं है प्लेन के, तो वो कैसे चला रहा है, डाउट तो होने लगा था। लेकिन अब इस सिचुएशन में वो क्या करता, उसके प्ला-, पायलट ने ऐसा, वो हमारा पायलट कह रहा है कि उस ब्लैक एरोप्लेन के पायलट ने उसकी तरफ वेव किया, सिग्नल किया कि मेरा पीछा करो, और ऑथर के पास यहाँ पर कोई ऑप्शन नहीं थी तो वो उसके पीछे चले गए, बिल्कुल एक ओबीडियंट चाइल्ड के जैसे, ठीक है, लाइक एन ओबीडियंट चाइल्ड। उन्होंने इसको प्रॉपरली फॉलो किया कि भाई ठीक है, अभी तो कोई ऑप्शन है नहीं, जान बचानी है किसी तरह, तो जहाँ बोल रहा है वहाँ चल देता हूँ, ठीक है।
और बिल्कुल जैसा कि यहाँ पर लिखा है, एकदम ओबीडियंट चाइल्ड जैसा फॉलो किया और उस डार्क स्टॉर्म से वो निकल आया बाहर। पायलट जो है वो आराम से सेफली उसने लैंड किया और ऐसा नहीं है कि बिल्कुल सेल्फिश था और घर चला गया सीधा खाने के लिए इंग्लिश ब्रेकफास्ट। यहाँ पर, यहाँ पर वो सीधा गया कंट्रोल वहां पर ऑफिस में, ठीक है, कंट्रोल रूम में, और वहां उसने सोचा कि यार ग्रैटिट्यूड एक्सप्रेस करता हूँ, पायलट को थैंक यू बोलता हूँ। लेकिन to his surprise woman in the control centre informed, उसने क्या बताया कि भाई वहां तो कोई एरोप्लेन विजिबल ही नहीं था रडार में तुम्हारे अलावा, ठीक है। अब देखो इसके बहुत सारे बच्चों ने अलग-अलग कॉन्सिक्वेंसेस देखे, बोले कि मैम ये रीजन भी तो हो सकता है कि रडार डिटेक्ट ही नहीं कर पाया हो, कोई और हेल्प करने आया हो, ये भी एक रीजन है, ठीक है। लेकिन अगर हम इस चैप्टर की थीम के हिसाब से चलें, अगर हम इस चैप्टर की थीम के हिसाब से चलें तो ये क्या बोलता है कि भाई वो जो पायलट था उसने अपनी मदद खुद कर ली थी, वो सिर्फ और सिर्फ ये सोच रहा था कि कोई और मिरेक्युलस पावर, कोई सुप्रीम पावर उसकी मदद करने आया, लेकिन ऐसा कुछ नहीं हुआ, ठीक है। Okay, Dakota D S zero eight eight है, हम स्टूडेंट्स ही हैं और ह्यूज स्टॉर्म क्लाउड मैं समझी नहीं आदित्य, ये नहीं समझ आया मुझे। जैसे लेटर टू गॉड में पोस्टमास्टर को समझा गॉड, वैसे ही द ब्लैक एरोप्लेन खुद ही था lord. Very good, very good, very good, है ना। Monster slayer depends on the question, depend करता है क्वेश्चन, ठीक है, क्वेश्चन क्या है। इल्यूजन कह सकते हैं, कह सकते हैं, ठीक है। Shivam, I, I think it might take some more time, ठीक है। मैम एग्जाम में लेंचो और पायलट के बीच कॉन्वर्सेशन आई थी, इसे कैसे करते हैं? अमर, मैंने ये क्वेश्चन अभी रिसेंट किसी लाइव सेशन में करवाया भी था जिसमें ले-, लेंचो और, अ, इसके बीच में कॉन्वर्सेशन। तो बताओ क्या लिखोगे अगर लेंचो और, अ, मान लो कि ये ब्लैक एरोप्लेन का जो पायलट है, इन दोनों के बीच में, बीच में बात चल रही है, तो ये क्या बात करेंगे? इसी फेथ पर अगर बात आई है, क्या इनकी कॉन्वर्सेशन का रूट होगा, किस बेसिस पर ये लोग बात करेंगे, बताओ। सीगल सिंघानिया, तुम लोगों को शर्म नहीं आती है, क्या करते हो तुम लोग? लेग हो रहा है, लेग कैसे होता है, लैग होता है, लेग कैसे होता है मुझे बताना। ओके बताओ जल्दी से, बताओ बताओ जल्दी जल्दी से। विभूति ग्रामर भी सॉल्व हो जाएगा, पैराग्राफ भी सॉल्व हो जाएगी, टेंशन ना लो। पता नहीं कौन आया था ऑन ब्लैक एरोप्लेन, आया एक हेलस्टॉर्म, नहीं आया रेन। ओके, एक बच्चा कह रहा है मैम दोनों के केस में नेचर बिकेम क्रूअल। यार मुझे ऐसा नहीं लगता, तुम लोग अग्री करते हो इस बात से कि नेचर बिकेम क्रूअल? देखो मैं जो लॉन्ग क्वेश्चन अभी डिस्कस कर लूँगी मैं वो आगे क्वेश्चंस में फिर नहीं करूँगी, मैं पहले ये बात बता रही हूँ ताकि बाद में आप लोग मत सोचना। मैं यहाँ पर ये वाला डायलॉग बेस्ड डिस्कस कर रही हूँ, तो अगर जो हमारा क्वेश्चन वाला सेशन है वहाँ पर मैं इसे अटैच नहीं करूँगी डेफिनेटली, क्योंकि हम रिपीटेड नहीं ले जाएँगे, ठीक है। हम लोग वो क्वेश्चंस लेंगे जो इंपॉर्टेंट है, और ये इंपॉर्टेंट है, मैं यहाँ पर डिस्कस कर रही हूँ तो आप ध्यान से सुनो, ठीक है। नेचर बिकेम क्रूअल, तुम लोगों को क्या लगता है नेचर किसके साथ क्रूअल हुआ? लेंचो के साथ हुआ ना, पायलट के साथ कैसे लिखोगे अगर आया, इंपॉर्टेंट है, लेकिन कैसे लिखोगे अगर मान, मान लो इसी पर लिखना है तो पायलट के साथ नेचर कैसे क्रूअल हुआ, तो आप कैसे लिख सकते हो, कैसे लिख सकते हो इस चीज को, इसको कैसे लिख सकते हो? इसको आप ऐसे लिखोगे कि देखो लेंचो के केस में तो हेल स्टोन्स ने डिस्ट्रॉय कर दिया क्रॉप को, डिस्ट्रॉयड हिज क्रॉप, तो हो सकता है लेंचो ऐसे बात करे, अपने दुख को एक्सप्रेस करना शुरू कर दे। इन दोनों के बीच में अगर कोई कॉन्वर्सेशन होगी तो ये अपना दुख एक्सप्रेस करेगा कि भाई हेल स्टोन्स ने मेरी क्रॉप उजाड़ दी, सब खराब कर दिया। पायलट बोलेगा कि yes Lencho, similar thing happened with me, मेरे साथ भी कुछ ऐसा ही हुआ, very good very good, I had to go through a huge storm, I had to pass a huge storm, है ना, it could be life threatening, life जान जा सकती थी मेरी, है ना, वो ये लिखेगा। क्लियर? अच्छा, इसके बाद, इसके बाद अब दोनों जब अपनी कॉन्वर्सेशन में कंटिन्यू करेंगे, हो सकता है डिस्क्राइब करे कि इसके साथ क्या हुआ था। लेंचो फिर लिखेगा कि देखो बहुत बड़ा नहीं लिखना है, तीन तीन डायलॉग्स ईच, उससे ज्यादा नहीं, बहुत बड़ा मत बनाना, ठीक है। अब तीन डायलॉग का मतलब ये नहीं कि हाय लेंचो हाय, अ, पायलट, ऐसा थोड़ी ना, ये डायलॉग में काउंट नहीं होगा। खाना खा लिया तुमने, ये मत लिखना। तुमको क्या करना है, लेंचो का जो आप मेन कंसर्न है वो लिखो, ठीक है। बिगिनिंग कैसे दे सकते हो आप, बिगिनिंग के लिए क्या करोगे, आप थीम से लिखना शुरू करो, ठीक है। हेलो मिस्टर पायलट या जैसे भी आपको लिखना है, I have to tell you something important, ये सब मत लिखना आगे से। आप सिंपल एक स्टार्ट कर दो, आप ऐसे लिख दो कि I have to say that nature at times shows its cruelty, कि नेचर कई बार अपनी क्रूअल्टी दिखा देती है। सीधा आप यहाँ से शुरू कर सकते हो, कोई हाय हेलो नहीं करना है। समझ में आई बात? ठीक है। इसके बाद आप कंटिन्यू करोगे, फिर आप पायलट का जिस तरह से लिखोगे कि हाँ भाई मेरे साथ भी ऐसा ही कुछ हुआ, लेकिन फिर दोनों किस बात पर अग्री करेंगे, गॉड की एग्जिस्टेंस पर, क्योंकि यहाँ पर लेंचो, ये छह नंबर का क्वेश्चन मैं डिस्कस कर रही हूँ, ध्यान से सुन लो। अब लेंचो गॉड के लिए क्या बोलेगा कि देखो मेरी हेल्प तो करी है भाई, मुझे तो, अ, हंड्रेड पेसोज मांगे थे, सेवेंटी पेसोज आए थे। लेंचो को थोड़ी पता है कि मास-, पोस्ट मास्टर ने दिए थे, ठीक है, फिर आप लिख सकते हो बट आई एम कंफ्यूज कि why did God send me just 70 pesos and not 30 pesos, I am a bit disappointed but it's fine, I will manage, ऐसे करके आप एड ऑन कर दो, ठीक है। आई इट्स फाइन मत बोलना, वो तो मैं तुम्हें सिर्फ समझाने के लिए बोल रही हूँ। स्पोकन इंग्लिश मत लिखना, वहाँ पर रिटन इंग्लिश लिखना है। फिर पायलट क्या बोलेगा, yes even I agree that God has helped me in a mysterious way. कैसे, कैसे, ठीक है, मिस्टीरियस वे। फिर क्या लिखोगे उसमें कि वो अपना सिचुएशन डिस्क्राइब करेगा कि a black aeroplane helped me, a pilot in a black aeroplane helped me. समझ गए, क्लियर? <laughs> Lencho will say how was your English breakfast. हाँ ईशान, नो डाउट, ऐसे कर लो। आप जो भी शुरू करो, जो भी शुरू करो उसका रिलेशन चैप्टर से होना चाहिए। हाय हेलो कथा मत करना, ठीक है। समरोजदीप कह रहे हैं मैम पैराग्राफ में लिखना है। देखो लिखना कैसे है आपको, लिखना कैसे है मैं बता देती हूँ। आप ऐसे शुरू करोगे, पहले लेंचो का, आपकी मर्जी है पहले लेंचो का डायलॉग देना है या पहले पायलट का डायलॉग देना है, इस तरह से आप लिखोगे। आपने पहले लेंचो का लिखा, आप कम से कम 10-20 वर्ड्स में लेंचो का लिखो, पायलट का लिखो, फिर एक बार लेंचो का आपने डायलॉग लिख दिया, फिर आपने पायलट का डायलॉग लिख दिया, और ऐसे करके कम से कम 6-7 डायलॉग्स बना दो और आपका काम हो जाएगा। क्लियर? ये नहीं कि एक ही बारी में लेंचो ने सब कुछ बोल दिया और एक ही बारी में पायलट ने सब कुछ बोल दिया, ऐसा थोड़ी होता है, डायलॉग है ना, ठीक है, क्लियर? वेरी गुड सत्यम। हाँ, और एंड आप कैसे करो, एंड आप, आप लोगों को डायलॉग्स एंड करने में प्रॉब्लम आती है ना, तो आप लोग कैसे लिखो, आप लोग लिख दो कि भाई अब क्या ही हो सकता है, वी कैन नॉट प्रिडिक्ट। अब आप लोग दोनों का ना कंक्लूजन ढूंढो कि दोनों के बीच में सेम चीज हुई, गॉड ने हेल्प की, ऐसा दोनों को लगता है, राइट। उसके बाद क्या चीज पर दोनों अग्री करेंगे वो सोचो, दोनों किस बात पर अग्री करेंगे, यार anything can happen in life, ये हो सकता है, तो उस पॉइंट पर एंड कर दो। फिर लेंचो बोलेगा यस इवन आई अग्री, खत्म। क्लियर? ठीक है, एनीथिंग, लाइफ इज अनप्रिडिक्टेबल ये बोल सकते हैं, क्योंकि दोनों के साथ केस यही हुआ, अनसर्टेन सिचुएशंस डेवलप हुई, नहीं पता था कि कैसे होगा। ओके, क्लियर है? Very good Siddharth, very good, very good. Transient का मतलब होता है टेम्पररी। समझ में आया कैसे आंसर करोगे? समझ में आया? क्लियर है? क्लियर है? और कोई डाउट, और किसी का कोई डाउट है? लेंचो और पायलट का डायलॉग हमने डिस्कस कर लिया है। ओके, पायलट बोलेगा that's a beautiful thing Lencho, and you know what, I may not be God but I can do something to help you. How about I drop some seeds and tools for you to start planting again. Very good Suman, uh, ये बहुत अच्छा है, आप ये भी लिख सकते हो, लेकिन आप थोड़ा सा उनका डिस्कस भी करना, बहुत बढ़िया है Suman. See it's all about your creativity कि आप कैसा लिखते हो, ठीक है। और जिन बच्चों को प्रॉब्लम है सोचने में कि यार हम अपने आप से कुछ नहीं लिख पा रहे हैं, तो आप क्या करो, आप उस चैप्टर से रिलेटेड कोई पॉइंट उठाओ, उस पर डिस्कशन चालू कर दो। थीम्स ज्यादा डिस्कस करना डायलॉग्स में। थीम्स से डिस्कस करने का मतलब ये नहीं कि लेंचो पूछ रहा है हाँ भाई what is the theme of your story, black aeroplane का पायलट, आई मीन इस चैप्टर का पायलट पूछा है what is the theme of your story, नहीं, आपको कोई भी एक टॉपिक उठाना है और गप्पे मरवानी है दोनों के बीच में, ठीक है। ओके ओके, समझ गए, क्लियर है? हाँ हाँ फलक, मैं क्वेश्चन शाम में ही लाऊँगी, लेकिन मैं ये बोल रही हूँ कि अभी जो मैं चीजें डिस्कस कर रही हूँ वो मैं शाम में रिपीट नहीं करूँगी, ऑल्दो आपको स्लाइड में मिल जाएगा, ठीक है, और जरूरत पड़ेगी तो ये इस तरीके के क्वेश्चंस का मैं आप लोगों को प्रोवाइड भी कर दूँगी पीडीएफ। लेकिन अभी अगर आप लोग लॉन्ग क्वेश्चंस डिस्कस कर रहे हो तो शाम को मेरी प्रेफरेंस रहेगी short question answers, right. Long question answers भी मैं आप लोगों को दिखा दूँगी वहाँ पर किस तरह के आ रहे हैं, और इसी तरह से हम लोग प्रैक्टिस करेंगे। तो अगर कोई लॉन्ग आंसर्स आपके दिमाग में है अभी जिसमें आपको डाउट है तो आप पूछ सकते हो, ठीक है, ठीक है। भोली नटालिया को लेटर लिखेगी तो क्या बोलेगी? डांटेगी। समझ में आई बात? डन है। अभी तक के जो चैप्टर्स हमने पढ़े, लेंचो, मंडेला, ब्लैक एरोप्लेन और सीगल वाला, इनमें से आपको किसी में भी कोई लॉन्ग आंसर टाइप में डाउट है तो पूछ लो, मैं टाइम दे रही हूं, पूछ लो, पूछ लो। हॉन्टेड एरोप्लेन क्यों कहोगे? नहीं थे पैसेंजर्स, नहीं थे, ठीक है, क्लियर? हाँ अमन, डेफिनेटली ऐसे अग्री, ऐसे आप स्टार्ट करो। Do you agree pilot that nature is cruel? Very good, very good Aman, very good. Ma'am long answers कैसे स्टार्ट करें? लॉन्ग आंसर्स स्टार्ट करने के लिए आप लोगों को क्वेश्चन में से ही वो सेंटेंस उठाना पड़ेगा, आप उस सेंटेंस को लिखो। अक्सर आपको लॉन्ग आंसर्स में आते हैं क्वेश्चंस की एक स्टेटमेंट दिया होता है, फिर लिखा होता है कमेंट या लिखा होता है जस्टिफाई या इस तरीके से, तो हम लोग क्या करते हैं उसको वही लाइन एज इट इज लिखते हैं और फिर अपना चैप्टर का एक स्टार्ट कर देते हैं, ठीक है। मैं आपको दिखाऊँगी कैसे करना है आज के सेशन में, आंसर्स कैसे लिखने हैं। ओके चलो क्लियर हो गया, ठीक है। अब यहाँ से आपके पास किस तरह के लॉन्ग आंसर्स बन सकते हैं या क्या फ्रेजेस पर क्वेश्चन आ सकता है। The pilot in the black aeroplane was an illusion created by the narrator's own mind. जो पायलट था उस ब्लैक एरोप्लेन में वो कुछ नहीं था, बस एक इल्यूजन था जो नरेटर ने अपने दिमाग में बना लिया था। इस बात को आपको जस्टिफाई करना आ सकता है। तो कैसे जस्टिफाई करोगे? तुम अपने पॉइंटर्स डालो कि हो सकता है वो सिर्फ और सिर्फ उसका इल्यूजन था, फिर उसमें आप एड ऑन करोगे कि भाई ये जो इल्यूजन था ये सिर्फ वो यही देख रहा था, अपनी इनर स्ट्रेंथ थी उसकी और कुछ नहीं था, there was no one else, क्योंकि अगर कोई होता तो वो डिटेक्ट हो जाता ना रडार में। क्लियर? तो ये सारी चीजें आप एड ऑन करोगे।
लेंचो को नहीं पता चला, हिमायंक वही मैं कह रही हूँ, हम ऐड नहीं करेंगे कि पोस्ट मास्टर ने भेजा। लेंचो ये लिख सकता है, आप ऐड कर दो, लेंचो ये लिखेगा कि भैया गॉड से आए मुझे पैसे। लेकिन अगर आप अपनी कॉन्वर्सेशन को और थोड़ा सा बनाना चाहते हो कि तो लिख दो कि बाद में मुझे पता चला कि गॉड ने नहीं भेजे, वो पोस्ट मास्टर ने भेजे। टोटली डिपेंड करेगा आपकी क्रिएटिविटी पर, ठीक है, समझ गए? Conversation between seagull parents and Amanda's parents, it's Poppy मैंने कल के सेशन में कराया है, शाम वाले सेशन में, उसका पीडीएफ आपको Telegram पर मिल जाएगा, ठीक है, क्लियर है? चलो अब यहाँ पर the black aeroplane was nothing but a manifestation of the narrator's own knowledge. Same similar type यहाँ पर आपको मिल रहा है क्वेश्चन का कि ब्लैक एरोप्लेन कुछ नहीं था, बस एक मैनिफेस्टेशन था नरेटर के अपने खुद के नॉलेज का, उसकी अंडरस्टैंडिंग का, of averting, of averting the disaster, मतलब डिजास्टर को टालने का, of an impending crash. Impending का मतलब होता है कि जो अभी आगे होने वाला है, एक्सपेक्टेड, ठीक है, अपकमिंग क्रैश, कि जो आगे क्रैश हो सकता था उससे इस डिफिकल्ट सिचुएशन में खुद को ही ब्लैक एरोप्लेन के, आई मीन सॉरी, जो पायलट है उसने बचाया, डकोटा के पायलट ने खुद को बचाया। एक्चुअली में वहाँ पर कोई और नहीं था, सिर्फ और सिर्फ उसकी मैनिफेस्टेशन थी, ठीक है, उसकी पॉजिटिव बिलीव था कि मैं संभाल लूँगा, सिचुएशन को ठीक कर लूँगा, और अल्टीमेटली उसने खुद को खुद से ही बचाया है और कुछ नहीं, ठीक है, क्लियर? क्लियर? चलो डन है। कैरेक्टर स्केच कैसे लिखोगे पायलट का? The pilot was flying his old Dakota plane back to England from France. ये क्या कर रहा था? पायलट अपने प्लेन को उड़ा रहा था back to England from France. He awaited to reunite with his family and enjoy an English breakfast. वो वेट कर रहा था कि अपनी फैमिली के साथ इंग्लिश ब्रेकफास्ट एंजॉय करे। उसने स्टॉर्म वार्निंग्स को भी इग्नोर कर दिया, तो कहीं ना कहीं उसने खुद के लिए रिस्क लिया लाइफ में, है ना, और फंस गया फिर स्टॉर्म में जाके, उसके सारे इक्विपमेंट्स फेल हो गए, रैन फ्यूल सारा खत्म हो गया था, बहुत ज्यादा जल्दी थी ना उसको ब्रेकफास्ट पर जाने की, उसने रूल्स फॉलो नहीं किए, तो अल्टीमेटली वो फंस गया। अपने प्रोफेशनल नॉलेज को उसने इग्नोर किया, but he should have return to Paris, जबकि उसे पीछे चले जाना चाहिए था, वापस चले जाना चाहिए था, और उसने ये बहुत बड़ी गलती करी, ठीक है। तो ये वाला फैक्टर भी आपसे कई बार पूछ लेते हैं एग्जाम में कि कैसे आप यहाँ से जज करोगे ब्लैक एरोप्लेन के पायलट को कि उसने अपनी प्रोफेशनल नॉलेज को सही तरह से यूज नहीं किया, ठीक है, और उससे भागने की कोशिश की जिसकी वजह से वो अल्टीमेटली फंस गया, ठीक है, क्लियर है, समझ में आया? एन फ्रैंक तक आए, ब्रेक चाहिए, दस मिनट का ब्रेक ले ले, दस मिनट का ब्रेक ले ले। रोने लग जाते हो यार, मुझे तो नहीं लगती ब्रेक की जरूरत, तुम लोग रोते रहते हो।
रणवीर, मैं किसी को इग्नोर नहीं कर रही। चलो चलो जाओ, 10 मिनट का ब्रेक लेते हैं, ठीक है। 9:46 हो रहा है, मैं आप लोगों को मिलूंगी यहां पर 9:56 पर। 10 मत बोलना, राउंड ऑफ मुझे नहीं समझ आता है, राउंड ऑफ नहीं करूंगी मैं, ठीक है। मीट नहीं, यहां पर हम लिख देते हैं सी यू एट 9:56, <laughs> ठीक है, ओके, क्लियर है। चलो चलो, पानी वानी पी के आ जाओ और, अ, वॉशरूम जाना है होके आ जाओ। इतना तो मैं मतलब इंसानियत दिखा ही सकती हूँ, ज़रूरत नहीं है वैसे मुझे, बट इस चीज़ के लिए बोल रही हूँ। 1 घंटे का ब्रेक भूल जाओ गौतम, भूल जाओ, भूल जाओ, ठीक है। जल्दी से जाओ, फटाफट से आ जाओ। 9:47, 1 मिनट गवा चुके हो।
Okay, चलो आ जाओ सभी वापस जल्दी से। नहीं, नफरत हो गई मुझे तुम्हारे इस लेट ओपी से। यार मैं यहीं बैठी थी, यहाँ सामने, बस पैर सीधे कर रही थी अपने, कहीं भागी भी नहीं थी यहाँ से, यहीं थी। उतने में तुम लोग लिख रहे दे, लिख देते हो लेट ओपी। अर्ली ओपी लिख दिया करो कभी। नो वॉइस आ तो रही है, देखो आ रही है आवाज, आ रही है, आ रही है। अच्छा एक दो जरा क्वेश्चंस ले लो इतने में जल्दी से, तब तक बुला लो सबको जो सोने चले गए ना वापस से, बुलाओ बुलाओ, बोलो मैम नहीं सोने देंगी अभी, जल्दी से। Ma'am what if we write that pilot later told Lencho that postmaster help him? Aman बिल्कुल चलेगा, कोई दिक्कत नहीं है, कोई दिक्कत नहीं है। ये जो क्रिएटिविटी देखो आप लोगों की वोकैबुलरी चेक, आपका English conversation check, communication check कैसे होगा, इन्हीं क्वेश्चन से होगा, राइट? तो अगर आप ये लिखते हो तो बहुत बढ़िया है, बिल्कुल लिखो, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन एकदम यूजलेस और थीम ऐसा नहीं होना चाहिए कि तुम कुछ भी लिख रहे हो, मतलब कोई पॉइंट ही नहीं, कोई तुक नहीं है जिस बात का, वो सब मत लिखना, ठीक है। बाकी आप चीजें अपने चैप्टर के हिसाब से ऐड कर दो। Ma'am please read this por favour del, यार मुझे जर्मन नहीं आती है सोमदास, तो मेरे, मेरे को यहाँ पर बंदर मत बनाओ। चलो, प्लंज इज जंप, है ना, प्लंज इनटू वाटर, ऐसा। boards में हम पढ़ रहे हैं हर पल, इस चैप्टर का प्रोटैगनिस्ट है यंग सीगल। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। अ, नाम मैं क्या प्रोनाउंस करूँ इसे, भनत, भनात स्टडीज, बहुत बढ़िया, वेरी गुड। चलो जल्दी से बुलाओ, अभी भी कम आए हैं बच्चे, कहाँ गए सब, कहाँ भाग गए सब, जल्दी जल्दी बुला लो। नोट्स का लिंक या डिस्क्रिप्शन पर है, देखो, अ, इस वीड-, इसी सेशन के डिस्क्रिप्शन में होगा, नहीं है तो फिर मुझे बताओ, मैं अभी बोल देती हूँ। हाँ, जीने नहीं दूँगा। हाँ क्या मैम पोछा, मुझे तो कुछ पोछा जैसा दिखाई दिया। रक्षित, ये मुझे नहीं पता। दस मिनट का ब्रेक बहुत जल्दी खत्म हो गया। अरे यार चलो, कुछ दिनों की बात है, कुछ दिनों की बात है। देखो मोटिवेशन यही है मेरा कि बस एक बार English का एग्जाम ओवर हो जाए, मेरे लिए तो यही बहुत बड़ी बढ़िया बात है। तुम लोगों के लिए अभी लंबी लंबी फाइट है, लंबी फाइट है, है ना। चलो okay ma'am, can we use round brackets in our answers to explain something, to explain something, ऐसा कुछ?
ओके, अ, ये क्या है भाई, ये कौन से सरप्राइज की बात हो रही है? तो मुझे भी सरप्राइजेस देते जाते हैं भाई, क्या, क्या ही है। ओके, एन फ्रैंक की अगर हम बात करें तो ये चैप्टर बहुत ही प्यारा है, ठीक है, बहुत अच्छे से आप लोगों को, अ, याद हो जाएगा। ओ by the way, by the way अभी मुझे, अ, कमेंट्स में पता चला कि हमारा बहुत ही प्यारा बच्चा दिव्यांशु, उसका आज बर्थडे है। Wish you a very happy birthday Divyanshu, may God bless you. इसी तरह से मेहनत करते रहो, ठीक है, हम सबका नाम रोशन करो हमेशा बहुत अच्छे से, और तुम बहुत इंस्पायरिंग हो सभी के लिए, बहुत मेहनत करते हो, अच्छा काम कर रहे हो और एग्जाम में भी बहुत अच्छा करोगे, आई एम श्योर, ठीक है। ओके, सभी लोग विश कर दो जल्दी से उसको। ऑल राइट, अब यहाँ पर एन फ्रैंक की हम बात करें तो थोड़ा सा डिटेल हमें जानना, इतना देखो डेट वेट कोई तुमसे नहीं पूछेगा, लेकिन फिर भी थोड़ा सा यू नेवर नो, अब चैप्टर में है तो हम लोगों के लिए इंपॉर्टेंट हो जाता है, इतना कोई पूछता नहीं है एग्जाम में। So she was born in the year 1929 और वो जर्मन बॉर्न ज्यूइश गर्ल थी। अब ये क्यों प्रॉब्लमैटिक है, उसका ज्यूइश होना क्यों प्रॉब्लमैटिक है? ज्यूइश होना, अ, प्रॉब्लमैटिक इसलिए है क्योंकि हिटलर के रूल में नाजी जर्मनी में ज्यूस पर अटैक होता था, और यहाँ पर एन फ्रैंक ने वही पूरा टाइम अपना क्या किया है, अपने उस टाइम पर यू नो सर्वाइवल अपना दिखाया है थ्रू हर डायरी। कैसे पता चला हमें कि इतना बुरा हाल था ज्यूस का, कैसे पता चला वो हमको, कैसे पता चला? ओके ओके, जितने भी बच्चों का बर्थडे आज, सबको हैप्पी बर्थडे भाई, सबको सबको, ठीक है। सिनेकडकी की स्पेलिंग गलत है, सिनेकडकी की स्पेलिंग गलत है, सिनेकडकी की स्पेलिंग ठीक करो, राइट। तो ज्यूस पर होने वाले अटैक्स के बारे में न्यूज़पेपर्स वगैरह में इतना देखो, बहुत ऐसी चीजें होती है जो पता नहीं चलती है, जिनके लिए हमारे पास ये स्टोरीज, ये लिटरेरी राइटअप्स होते हैं जो हमें विंडो दिखाते हैं टुवर्ड्स सोसाइटी। आपको क्या लगता है क्यों आप लोग ये चैप्टर्स पढ़ते हो? ताकि आपको पता चले कि एक गिवन टाइम में, एक पर्टिकुलर टाइम में दुनिया में चल क्या रहा था। अब जैसे कोविड का टाइम था, बहुत से राइटर्स ने उस टाइम पर लिखा होगा लोगों की प्लाइट, इतनी डेथ्स हुई, सब कुछ लिखा होगा, तो आगे चलने, आगे जाके लोगों को पता चलेगा कि हाँ भाई एक ऐसा भी टाइम पीरियड आया था, ठीक है, आया था एक ऐसा टाइम पीरियड, राइट। तो बस उसी की बात यहाँ पर हो रही है। The diary was given to her on her thirteenth birthday. अब ये डायरी उनको कब मिली थी? उनके थर्टींथ बर्थडे पर मिली थी। और पहली एंट्री उन्होंने अपनी डायरी में कब की? ट्वेंटियथ जून 1942 को पहली बार उन्होंने अपनी डायरी में लिखा था। कितने बच्चे डायरी लिखते हैं जरा बताओ? और मैं बोल, मेरा तो यही सजेशन है कि डायरी राइटिंग छोड़ो मत, लिखो, डायरी राइटिंग डेफिनेटली लिखो, ओके, ठीक है। <clears throat> जल्दी से, मेरा बर्थडे नहीं है यार, मेरा बर्थडे नहीं है। हैक ड्राइवर नहीं आ रहा है, आपके सिलेबस में नहीं है।
ठीक है, ओके यार इस पोल पर, अरे वाह, अरे नहीं, तुम लोग मुझे सपोर्ट नहीं कर रहे हो, कितने बेकार हो तुम लोग। अच्छा बेटा, ये तो सोचना चाहिए था कि english का एग्जाम है, ये तो सोचना चाहिए था, थोड़ा डिप्लोमेटिक आंसर ही कर देते नालायकों। दोनों को नहीं कर सकते हो तुम 50% पे, दोनों को करो 50%। तुम्हें मैं वो दे रही हूँ क्या, थोड़ा सा समझ गए, ठीक है। तो चलो 50% कर दो इसको दोनों को, फिर हम आगे कंटिन्यू करते हैं, राइट। अब यहाँ पर उनकी पहली एंट्री गई ट्वेंटिएथ जून को, diary of a young girl. ये क्या है? ये जो पूरी की पूरी डायरी है, इसमें हमारे पास रिटर्न रिकॉर्ड है किस चीज का, जो इवेंट्स एन फ्रैंक की लाइफ में हुए फ्रॉम ट्वेल्थ जून 1942 से लेकर फर्स्ट अगस्त 1944। बहुत छोटी ही एज में एन फ्रैंक की डेथ हो गई थी, ठीक है, बहुत छोटी ही एज में एन फ्रैंक की डेथ हो गई थी। रीजन उसका क्या है कि भाई उनको कंसंट्रेशन कैंप में डाल दिया गया था, नाजी रूल के अंडर में ऐसा ही करते थे ज्यूज के साथ। बहुत मुश्किल से इनकी फैमिली ने इन्हें छुपा बचा के रखा था, सब लोग बच रहे थे लेकिन कोई नहीं, ओटो फ्रैंक इनके फादर बचे, उन्होंने जाके एन फ्रैंक की डायरी को पब्लिश करा दिया और उसमें एन फ्रैंक ने हर एक चीज लिख डाली कि भाई आज हमने, हम ऐसे छुपे, आज हम ये कर रहे थे, वो हर एक चीज नोट डाउन करती थी, ठीक है, ओके। आगे थीम ऑफ लोनलीनेस इसमें हम देख रहे हैं इस इस चैप्टर में। अब आप कहोगे मैम ये कहाँ, ये तो बड़ी फनी सी स्टोरी है, फनी फनी एलिमेंट्स ऐड किए हैं एन फ्रैंक ने, तो ये लोनलीनेस कहाँ था? तो यार देखो, अगर तुमको ये बात रियलाइज हो रही है कि एन जो है वो डायरी लिखना पसंद करती थी, वो उसको नहीं समझ आता था कि वो दोस्त कैसे बनाए, तो कहीं ना कहीं डोंट यू थिंक कि उसको कुछ लैक था लाइफ में। वो लैक क्या था? एक ट्रू फ्रेंड का, और उसको किसने फुलफिल किया? उसको किसने फुलफिल किया? उसकी डायरी ने, right. So the story revolves around the theme of loneliness and the difficulty of connecting with others. Loneliness होता है अकेलापन, तो यहाँ पर एन फ्रैंक के पास कोई एज सच थे ही नहीं फ्रेंड्स, ठीक है, थे जितने लोग उसकी फैमिली में, उनसे वो वाइब मैच नहीं हो पाती थी, ठीक है। अब एन फ्रैंक को किसी और चीज पर बात करना पसंद था, लेकिन बाकी लोगों का कुछ और हीट हॉट टॉपिक होता था, नहीं समझ में आता था, उसको कनेक्शन नहीं बिल्डअप हो पाता था, राइट। सो यहाँ पर narrator feels a lack of true friendship and companionship, जिसकी वजह से वो मुड़ी किसकी तरफ? डायरी की तरफ। तो क्वेश्चन यहाँ से बन जाता है, व्हाई डिड शी, मैं एन फ्रैंक नहीं लिख रही हूँ, शी लिख रही हूँ, प्रेफर राइटिंग अ डायरी। क्या उन, क्यों उनका प्रेफरेंस था डायरी लिखने का? तो ये एक रीजन यहाँ से बन सकता है। इतना सारा राइटअप मैंने सिर्फ तुमको अपने फोन की मेमोरी भरने के लिए नहीं दे रही हूँ या अपने लैपटॉप का स्पेस ऑक्यूपाई करने के लिए नहीं दे रही हूँ, यहाँ से आंसर्स लिखने में हेल्प मिलेगी। समझ में आई बात? ठीक है, ओके, क्लियर। एक बार रुको, तो मुझे तुम्हारे कमेंट्स नहीं दिख रहे हैं इसके पोल के, ये पोल हट सकता है क्या? अच्छा ओके, चलो, हाँ, यस यस। अब यहाँ पर एक बात का और एम्फेसिस दिया है चैप्टर में, सेल्फ एक्सप्रेशन का, सेल्फ एक्सप्रेशन का, कि ये चैप्टर तुम्हें सिर्फ रटाने के लिए नहीं कि हाँ एन फ्रैंक थी, उसका ये था, ये था, ये था, ये था, किटी थी, पेपर, अ, के अंदर ज्यादा पेशेंस होता है, नहीं, आपको बहुत सारी थीम्स भी एक्सप्लोर करने मिली। क्या थीम? सेल्फ एक्सप्रेशन आप देख रहे हो। Narrator's use of a diary emphasises the importance of self expression, कि भाई नरेटर जब डायरी में लिख रही है तो यार वो एक तरह से देखा जाए तो खुद से ही बात कर रही हैं, अपने वर्ड्स को वो खुद को ही कन्वे कर रही हैं। तो ये एक तरह से उनके लोनलीनेस से कोप करने का तरीका है, कोपिंग विद लोनलीनेस। तो अगर आप ये चीज लिखते हो, ये क्वेश्चन अगर आपको आता है कि डायरी ही क्यों लिख रही है वो, कोई फ्रेंड क्यों नहीं बना लेती, तो पहला रीजन तो यार वो वाइब वाला चीज आप लिख सकते हो इन अ फॉर्मल लैंग्वेज। दूसरा, it was a mode of you know coping, it was a coping mechanism for her, ठीक है, अपनी लोनलीनेस से बचने के लिए, right, and finding comfort in one's own thoughts. और जरूरी नहीं है लोनलीनेस से बचना भी, इतना भी नहीं, आगे भी लिख सकते हो कि हो सकता है उन्हें अपने साथ ही अच्छा लगता हो, अपने थॉट्स को ही वो एक्सप्रेसिव रखना चाहती है, खुद से वो बात करना उन्हें पसंद। बहुत से लोग होते हैं जिनको नहीं अच्छा लगता कि, अ, ज्यादा किसी से कम्युनिकेट कर, बहुत लोग होते हैं, ठीक है, आप उनको बोलते हो कि वो इंट्रोवर्ट्स होते हैं, राइट। लेकिन एक कैटेगरी और आती है लोगों की जिन्हें हम एम्बीवर्ट्स बोलते हैं, जो ना ज्यादा लोगों से बात करते हैं, कभी-कभार बात भी कर लेते हैं और कभी-कभार एकदम एक्सप्रेसिव भी हो जाते हैं। तो यहाँ पर थोड़ा सा एन फ्रैंक को पढ़कर मुझे लगता है she was kind of an ambivert, right. कैसे एम्बीवर्ट क्यों? क्योंकि जब उसको जहाँ पर फन लगता है वो वहाँ पर अपने टॉपिक से रिलेटेड डिस्कशन भी कर लेती है, लेकिन मेनली उसके लिए सोर्स ऑफ मीडियम क्या बना उसके एक्सप्रेशन को दिखाने का, उसकी डायरी, ठीक है, क्लियर? यार मुझे ना दिख नहीं रहे हैं तुम लोग के कमेंट्स। <clears throat> ओके चलो अभी दिख रहे हैं, अभी दिख रहे हैं, यस वेरी गुड। उसकी डायरी एक ऑल्टरनेटिव थी, ठीक है, ताकि वो अपनी लोनलीनेस से बच सके, ठीक है, ओके चलो। Anne had no real friends, Anne के रियल फ्रेंड्स तो थे ही नहीं। उसको हमेशा से क्या लगता था, हमेशा वो क्या सोचती थी, Anne thought that it was an odd experience. उसके लिए देखो छोटी सी बच्ची है, राइट, और उसके लिए डायरी लिखना एक बड़ा ही ऑड एक्सपीरियंस था। क्यों? क्योंकि उसको लगता था कि यार मैं एक छोटी बच्ची हूँ, मैंने अपनी लाइफ में ऐसा क्या ही अचीव कर लिया है, ठीक है, मैंने ऐसा क्या ही अचीव कर लिया कि कोई ये सोचेगा कि हाँ भाई अपने एक्सपीरियंसेस लिख रही है अपनी डायरी में। Okay, so, uh, because according to her, उसके हिसाब से नोबडी विल बी इंटरेस्टेड, कोई इंटरेस्टेड नहीं होगा ये बात जानने में कि एक तेरह साल की बच्ची का, स्कूल जाने वाली बच्ची का थॉट प्रोसेस क्या है। लेकिन, लेकिन कोपिंग का मतलब होता है डील करना, डील करना, ठीक है, ओके।
हाँ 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 बिल्कुल, ये बहुत बढ़िया, किसी का कमेंट देख रही हूँ मैं, देख रही हूँ मैं, देख रही हूँ, पढ़ लिया मैंने तुम्हारा, ठीक है, बोलूँगी नहीं पर यहाँ। She believed that paper has more patience than people. और वो क्या, किस बात पर बिलीव करती थी कि पेपर के अंदर ज्यादा पेशेंस होता है। इंपॉर्टेंट है, बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको तो चार स्टार लगा लो तुम, ठीक है, कि पेपर में ज्यादा पेशेंस होता है। क्यों होता है, क्यों बोला उसने ये ऐसा? आगे मैं पूरा का पूरा एक स्लाइड ही इस पर है कि भाई पेपर आपको जज नहीं करेगा, ठीक है, आप उसको जो भी बात बताओगे, कन्वे करोगे, जजमेंट नहीं मिलेगा, क्रिटिसिज्म नहीं मिलेगा। Okay, clear? Yes. She provided a brief sketch of her life, और इसमें उन्होंने अपने फैमिली के बारे में बताया, अपने पेरेंट्स के बारे में, अपनी बड़ी बहन के बारे में, और 1941 में कैसे उनकी ग्रैंड मदर जो है बीमार हो गई थी, फिर उनकी जनवरी 1942 में डेथ हो गई थी। डेट्स याद करने की कोई जरूरत नहीं है। आप ग्रैंडमा के बारे में इसलिए जानो क्योंकि उनका अच्छा रिलेशनशिप था ग्रैंडमा के साथ, और उनके जाने की वजह से उन्होंने दिखाया है कि उनकी लाइफ में एक वॉइड आ गया, एक खालीपन आ गया, राइट। तो उन्होंने अपनी मदर, अपनी ग्रैंड मदर की तरफ स्पेसिफिकली प्यार एक्सप्रेस किया है। ओके, क्लियर, समझ गए? हाँ। अब she decided to name her diary Kitty. अपनी डायरी का क्या नाम रखने का सोचा उन्होंने? किटी रखा। और उन्होंने शुरू किया अपनी बैकग्राउंड डिटेल्स के बारे में लिखना, ताकि इजी हो जाए, इजी हो जाए to understand for anyone who reads it later, ठीक है, ताकि कोई बाद में उनको पढ़े तो उन्हें समझ में आ जाए कि हाँ भाई ये इनका फैमिली बैकग्राउंड था, ये सब कुछ डिटेल्स थी। Okay, she mentioned about her school days that she started learning at the Montessori nursery school. अपने स्कूल डेज के बारे में फिर उन्होंने बताना शुरू किया। तुम लोग अगर डायरी लिखोगे तो सबसे पहले क्या लिखोगे बताओ? सबसे पहले किसके बारे में लिखोगे? अपनी फैमिली के बारे में लिखोगे या क्या? सोचो जरा, सोचा है कभी इस चीज पर? एन फ्रैंक ने तो अपने बैकग्राउंड के बारे में लिखने का सोचा, उन्होंने लिखा भी, अपनी फैमिली के बारे में भी बताया। अब मुझे एक और चीज यहाँ से दिमाग में क्वेश्चन आया कि उन्होंने अपनी डायरी को नाम क्यों दिया होगा? किटी नाम चलो दिया वो तो ठीक है, कोई भी नाम दे दो क्या फर्क पड़ता है, तुम, अ, दीपिका नाम दे दो अपनी डायरी को, तुम स्मरत नाम दे दो, तुम निखिल नाम दे दो, डजेंट मैटर। लेकिन नाम देने के पीछे का रीजन क्या है, क्यों नाम दिया? वो सीधा डायरी क्यों नहीं बोलना चाहती थी, रीजन क्या था? दुख लिखोगे तुम अपनी डायरी में? ये किटी नाम लिखने का रीजन क्या था भाई, क्या रीजन था? मम्मी के बारे में लिखोगे? मेरे बारे में? यार मैं मेरे बारे में क्यों लिखोगे? अपने एक्स के बारे में लिखो तुम। वाह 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 वाह, शुरू ही तुम अपने एक्स के बारे में लिखकर करोगे, फिर तो भैया हो गया तुम्हारा पॉजिटिविटी का दी एंड। नहीं नहीं, डेट याद करना कोई जरूरी नहीं है।
Very good, very good, because she wanted a friend. अब देखो म्यूजिंग्स का मतलब होता है रिफ्लेक्शंस, थिंकिंग, है ना, म्यूजिंग्स। अब यहाँ किटी नाम क्यों दिया, किटी नाम क्यों दिया? टू, टू पर्सोनिफाई हर, एक तरह से पर्सोनिफाई करने के लिए, है ना, clear, to personify the diary. अब डायरी बोलती तो उसको बार-बार लगता कि यार डायरी एक ऑब्जेक्ट है, एक नॉन लिविंग थिंग है, इससे मैं क्या एक्सपेक्ट करूं, ये मुझसे थोड़ी बात करेगी, उसको ऐसा फील आता। लेकिन एक कनेक्शन, एक अटैचमेंट हो जाता अगर वो उसको नाम दे दे, तो कहीं ना कहीं उसको अपने फ्रेंड में कंसिडर करने के लिए she named it. Okay, very good, she feels it her as, she consider it as her friend. समझ गए? बहुत बढ़िया, शाबाश। जो भी पूछ रही हूँ सबका आंसर तुम्हें आता है भाई, क्या चक्कर है, क्या रीजन है, बता दो आज। Okay, she mentioned about her school days, school days के बारे में बताया कि कहाँ पढ़ना शुरू किया था, मॉन्टेसरी नर्सरी स्कूल में, जहां पर मिसेस क्यूपरस, वहां की हेड मिस्ट्रेस, वो उनकी टीचर थी और मिसेस क्यूपरस से वो काफी अटैच्ड थी। ठीक है, she was attached to her teacher, ये वाली टीचर, ठीक है, मिस्टर कीजिंग के साथ मत बोलना, क्यूपरस अलग है, मिसेस क्यूपरस से वो अटैच्ड थी, कीजिंग से नहीं, ठीक है, यस। अब in the chapter entry date कब की डाली हुई है, सैटरडे ट्वेंटियथ जून 1942। डेट्स याद करने की जरूरत नहीं है आपको, पहले ही बता दूं। वेयर she described, उन्होंने अपनी उस पहली एंट्री में क्या और चीजें लिखी हैं, उन्होंने अपने स्कूल, अपने क्लासरूम को डिस्क्राइब किया और लिखा है कि पूरी की पूरी class was quaking in its boots. ये फ्रेज बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत इंपॉर्टेंट है। क्वेकिंग इन इट्स बूट्स, इसका क्या मतलब है, ये क्या शो कर रहा है? पूरी की पूरी class was quaking in its boots due to the upcoming result. अब कई बार ऐसा होगा कि रीडिंग पैसेज में भी तुम्हारे पास ऐसी नौबत आएगी कि ऐसे फ्रेजेस होंगे, तुम क्या करोगे, तुम क्या करोगे, बोलोगे अरे यार गया पेपर अब हमारा, हमें नहीं आता फ्रेज, है ना। लेकिन यहाँ पर समझदार इंसान क्या करेगा, वो क्या करेगा, वो इसके पीछे नहीं भागेगा, वो आगे का पढ़ेगा, due to the upcoming result. अब रिजल्ट आने वाला है, पॉसिबल फीलिंग्स क्या होती हैं, पॉसिबल फीलिंग्स क्या होती है रिजल्ट आने पर? टॉपर जरूरी नहीं है कि हर बंदा टॉपर हो, टॉपर भी हो तो रिजल्ट आने पर एक कॉमन फीलिंग होती है सबकी, क्या होती है? वेरी गुड, नर्वसनेस, है ना। तो बस यहां से समझ जाओ, इंटायर क्लास वाज नर्वस। यही अटेम्प्ट, यही टिप एंड ट्रिक आपको अपने रीडिंग सेक्शन में भी लगानी है, ठीक है। रीडिंग सेक्शन कोई ऐसी चीज नहीं जो एक दिन में करके हो जाती है। थ्रू आउट अगर आपने पैसेजेस सॉल्व कर रहे हैं वो अलग बात है, लेकिन ये चीजें आपको आनी चाहिए, आपको पता होना चाहिए कि वोकैबुलरी से कैसे टैकल करोगे अगर आप कोई रीडिंग सेक्शन अटेम्प्ट कर रहे हो। समझ में आई बात? क्लियर? हाँ, अब मेरे को सुबह किसी ने बोला मैम डोरेमोन जैसी है, अब कह रहे हैं मैम शिनचैन जैसी है, सारा कार्टून, अ, सारा एलिमेंट यहीं डाल दो, है ना।
Anxiety, very good, nervousness, fear, सारा लिख सकते हो। समझ गए? ठीक है। She is uncertain. Uncertain का मतलब होता है नॉट श्योर, वो श्योर नहीं है सिर्फ एक सब्जेक्ट को लेकर, और वो है मैथ। मेरे जैसी है, ठीक है, उसको श्योर नहीं है कि मैथ में उसका क्या होगा। Ann and her friend G tried to quiet noisy students. दोनों ने, उसके फ्रेंड ने, जी ने, नाम पूरा नहीं लिखा था, जी ही लिखा हुआ है, दोनों ने ट्राई किया कि बच्चों को चुप कराए, मॉनिटर बन रहे थे दोनों, लेकिन कोई फायदा नहीं हुआ, ठीक है। आ, कितने बच्चे मॉनिटर क्लास में हो तुम लोग? Monitor? No no abuses, no abuses, ठीक है। तो बिना सक्सेस के, बिना सक्सेस के आ, कहने का मतलब है कि बिल्कुल सक्सेस नहीं मिली उन्हें चुप कराने में, वो शोर करते रहे, है ना। The author thinks a quarter of the class. अब एन को लगता है कि मुश्किल से एक क्वार्टर क्लास जो है वो आ, मुश्किल से नहीं, sorry, a quarter of the class, class का वन फोर्थ हिस्सा ही है जो फेल होगा। But she further added that teachers were the most unpredictable, okay most दो बार हो गया, अनप्रिडिक्टेबल क्रीचर्स ऑन अर्थ। ये क्यों बोला उन्होंने? The author thinks a quarter of the class might fail. Author को लगता है कि वन फोर्थ क्लास तो फेल हो जाएगी पक्का, जिस तरीके की इनकी हालत है, पढ़ते पढ़ते वैसे भी कुछ नहीं, और जितने डम ये लोग हैं तो एक फोर्थ, वन फोर्थ को तो फेल हो जाना चाहिए, ठीक है। लेकिन उन्होंने बोला है teachers are the most, I mean past tense में लो तो teachers were the most unpredictable creatures on earth. क्यों बोला है? फादर ऑफ मॉनिटर क्यों बोला है ये? बैक बेंचर्स, मिडिल बेंचर्स, चलो जल्दी से, क्यों बोला है? जल्दी से बताओ क्यों बोला है? वाह वाह वाह, तुम कौन सा गुस्सा मुझ पे निकाल रहे हो, मुझे जियान बोल रहे हो यार, जियान से तो अच्छी आवाज है मेरी। Very good, very good Naman, because जैसा इनका प्रिडिक्शन था एन का कि भाई सब बच्चे पास होने लायक कंडीशन में है नहीं, लेकिन उन्होंने बोला कि टीचर्स अनप्रिडिक्टेबल है, तो इसका पीछे सिर्फ एक रीजन है कि टीचर्स क्या करते हैं, कई बार पास कर देते हैं, ठीक है। तो जो तुम्हें लग भी रहा होगा कि ये फेल हो जाएगा वो टॉपर बना, फिर टॉपर बन जाता है, और जो तुम्हें लगता है कि भाई ये तो बहुत पढ़ता था एकदम टॉपर, उसके मार्क्स कई बार कम हो जाते हैं, ठीक है। ओके, अनप्रिडिक्टेबल इसीलिए बोला है, मैं अनप्रिडिक्टेबल हूँ, क्यों भाई, ऐसा क्या कर दिया मैंने? नाउ मिस्टर कीजिंग हमारे पास आते हैं फर्दर डिस्क्रिप्शन में। मिस्टर कीजिंग को कैसे दिखाया गया? The old fogey who taught maths, जो मैथ्स पढ़ाते थे, बहुत ही ट्रेडिशनल बंदा था, ठीक है, ट्रेडिशनल एंड स्ट्रिक्ट, पुराने ख्यालातों का था भाई, ऐसे ही पढ़ाने का स्टाइल था उनका, स्ट्रिक्ट तरीके से, राइट। अब उन्होंने एन को पनिश कर दिया किसी रीजन से, किस रीजन से कि भाई बहुत बातें करती हो तुम, बहुत बातें करती हो, and gave her extra homework, और उसको होमवर्क दिया। अब होमवर्क में क्या दिया, ऐसा नहीं था कि कोई किसी तरह से पनिशमेंट दी कि भाई डंडे से पिटाई हो रही है, ऐसा कुछ नहीं किया उन्होंने, बहुत सेंसिबल होमवर्क दिया। क्या दिया? She wrote essays on a chatter box and an incorrigible chatter box. तो इस तरह के एसेज पर उनको बोला कि भाई तुम एसेज लिख कर आओ। तो what do you think, what do you think कि ये जो तरीका था मिस्टर कीजिंग का पनिशमेंट का, ये पॉजिटिव बोलोगे या नेगेटिव बोलोगे? तुम्हें क्या लगता है ये पॉजिटिव तरीका है पनिशमेंट का या नेगेटिव तरीका है? क्या इस अप्रोच को तुम अग्री करते हो, इस अप्रोच से तुम खुश हो या नहीं, ये बताना है। ये क्वेश्चन आ जाता है एग्जाम में, जल्दी से मुझे बता दो, जल्दी से मुझे बता दो। बस करो यार, बस करो, सारे मुझे उल्टा सीधा बोल रहे हो तुम लोग कमेंट्स में, गलत बात है ये, गलत बात है। चलो हाँ, वेरी गुड, ये पॉजिटिव है। क्यों है भाई पॉजिटिव, क्यों है? मतलब अगर मैं कभी तुमको आगे, अब तुम मुझसे, मुझे पता है तुम लोग मुझसे पढ़ने वाले हो आगे, तो अगर मुझे कभी गुस्सा आ गया तुम पर और मैं तुम्हें ऐसी पनिशमेंट दूँ तो उस टाइम पर तुम मुझसे नाराज नहीं होगे, है ना? तुम कहोगे अरे वाह मैम तो कितनी पॉजिटिव है, मैम ने एकदम पॉजिटिव पनिशमेंट दी है। तो इसके पीछे रीजन क्या है, क्या रीजन होगा, क्या रीजन होगा, जल्दी से बताओ। शिवम गेमर यार एक बार आंसर कर दो, ज्यादा बढ़िया हो जाएगा, फटाफट से बताओ जल्दी से, क्यों है? Very good, it's a right approach, but why, why? अच्छा किसी मुझे नहीं बोल रहे, फिर ठीक है, फिर ठीक है, फिर बोल लो, फिर कोई दिक्कत नहीं है, फिर कोई दिक्कत नहीं है। Very good Rohila, very good. यहां पर देखो, यहां पर ये पॉजिटिव अप्रोच है, मैं शॉर्ट में लिख रही हूं पॉजिटिव। आप क्यों अप्रोच है, पॉजिटिव अप्रोच क्यों बोल रहे हैं? Because it will help Anne to improve her writing plus stay connected to academics, है ना, पढ़ाई में भी वो कनेक्टेड रहेगी, कुछ आलतू फालतू चीज नहीं दिया उसको ऐसा, है ना, इंप्रूवमेंट के लिए, राइट, उसके ही भले के लिए ये काम किया उन्होंने। तो ये क्वेश्चन आ जाता है कि ये जो तरीका है ये आपसे सीधा पूछ लेते हैं कि ये क्या पॉजिटिव अप्रोच है, नेगेटिव अप्रोच है, तो आप कैसे करोगे? Very good, it boosts the creativity, ठीक है, to boost, to boost her creativity, बहुत बढ़िया, ठीक है, इस तरह के क्वेश्चंस आ जाते हैं एग्जाम में, ठीक है, आगे बढ़े। She argued that teaching is a student's trait. अब उसने क्या बहस करी, उसने अपने इन एसेज में क्या लिखा कि भाई देखो ऐसा है, इनडायरेक्टली उसने ये बात कन्वे करी कि हम नहीं छोड़ेंगे बोलना, तुम कुछ भी कर लो, ऐसे लिखवा लो, तुम थीसिस लिखवा लो, तुम पीएचडी करवा लो, तुम 3000 वर्ड्स का ऐसे लिखने दे दो, हम बोलना नहीं छोड़ेंगे, ये हमारा जन्मसिद्ध अधिकार है, है ना। बस वही तो इधर उसने क्या बोला एन ने कि talking is a student's trait. Student's trait बच्चे की एक फीचर है भाई, अगर बच्चे बात नहीं करेंगे तो कौन करेगा? बहुत अच्छे वो वाले पेरेंट्स होते हैं ना जो बोलते हैं अरे बच्चे ही तो शैतानी करते हैं, बड़े थोड़ी करेंगे। बिल्कुल वही अप्रोच है, यही अप्रोच एन ने लगाई and she would do her best to keep it under control. पर उसने ये भी बोला कि देखो मैं कोशिश पूरी करूँगी, पक्का नहीं है, कोशिश मेरी पूरी रहेगी कि मैं अपने थोड़ा सा चैटिंग को कंट्रोल में रखूँ, ठीक है। She had inherited it from her mother. Plus में एक और फैक्ट दे दिया कि देखो भाई मैं कुछ नहीं कर सकती, बिल्कुल टोटल साइंस है, ये मुझे मेरी मदर से मिला है। अब साइंटिफिक फैक्ट पर मैं क्या करूँ, ठीक है, प्योर साइंस है, मैं कुछ नहीं कर सकती, मेरी मदर से मुझे ये आया है। अब अपनी मदर के जैसी नहीं बनूँगी तो किसके जैसी बनूँगी। और उसने अपनी कंटिन्यू रखी पढ़ाई, आई मीन ये बातें करना तुम लोगों को रखना है पढ़ाई कंटिन्यू, ठीक है, okay. Yes, to push her creativity boundaries, very good, to push her limits, सारा पॉजिटिव, कोई बच्चा इसको नेगेटिव नहीं बताएगा, ठीक है, क्योंकि ये पॉजिटिव अप्रोच है। तुम कहीं इसमें ना ये सोचते हो कि नहीं यार ये नेगेटिव है, उन्होंने गलत किया, ऐसा नहीं करना चाहिए था, पनिशमेंट नहीं देनी चाहिए थी। नो, पनिशमेंट दिखने का तरीका थोड़ा अलग था, ओके, कैजुअल तरीका है काफी पनिशमेंट देने का। अगला पॉइंट देखो, Ann continue talking in class, और बाकी अभी भी उसने बातें करनी शुरू करी, फिर उसको पनिशमेंट मिली। ना मिस्टर कीजिंग हार मान रहे हैं ना एन हार मान रही है, मस्त एकदम दोनों में फाइट चल रहा है। तो Mister Keesing asked her to write an essay. अब एक बहुत ही अनयूजुअल, अजीब सा, वियर्ड टाइटल दे दिया। अनयूजुअल होता है वियर्ड, ठीक है, मैं एक और वर्ड लिख देती हूँ साथ में, अगर तुम लोग अनयूजुअल नहीं लिखना चाहते तो वियर्ड लिख सकते हो, स्ट्रेंज लिख सकते हो। एक अजीब सा टाइटल दे दिया, क्या क्या दे दिया? Quack, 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 said Mistress Chatterbox. Write an essay on quack, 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 said Mistress Chat, Mistress Chatterbox. मतलब सोचो एन की तो पूरे दिमाग हिल गए होंगे, सारे स्ट्रिंग्स हिल गए होंगे। क्यों? क्योंकि आज तक एसेज लिखा हुआ है, जैसे हम लोगों के साथ होता है बचपन से ऐसे लिखा होता है, write an essay on pollution, write an essay on your best friend, write an essay on your mother, father, family. पर ऐसा कोई टॉपिक अगर दे दिया जाए तो क्या लिखेगा? सोचो तुम्हें कोई क्वेश्चन आ जाए एग्जाम में ऐसा, तुम क्या लिखोगे? किस लेवल की क्रिएटिविटी तुम्हें चाहिए होगी, कितना प्रैक्टिस चाहिए होगा, ठीक है, ओके। अब it was about a mother, अब उसने लिखा क्या, लेकिन यहाँ पर भी एक्सेल कर गई हमारी एन। वो उन्होंने क्या लिखा, एक मदर डक और फादर स्वान पर पूरा का पूरा प्रेजेंट कर दिया अपना राइटअप, जिनके की तीन बेबी डकलिंग्स थे, छोटे छोटे डक्स थे, बेबीज थे। आ, उनके फादर ने क्या किया, उन डकलिंग्स को ही मार दिया। क्यों? क्योंकि वो बहुत ज्यादा क्वैक क्वैक करते थे। तो ये स्टोरी एक्चुअली में उन्होंने क्यों प्रेजेंट की, आई मीन ये जो राइटअप था उन्होंने क्यों प्रेजेंट किया, सिर्फ इस बात को बताने के लिए कि देखो मैं तब से आपको यही बात समझाने की कोशिश कर रही हूं कि अगर फादर स्वान को ये बात नहीं समझ में आ रही है कि डकलिंग्स क्वैक क्वैक नहीं करेंगे तो थोड़ी भाव भाव करेंगे या म्याऊं करेंगे या रोर करेंगे, ये उनका इनहेरिटेड, आई मीन उनका फीचर है, ट्रेट है उनका।
क्वैक क्वैक तुम क्या एक्सपेक्ट करो, अच्छा लगेगा डक जो है वो पानी में भाऊ भाऊ कर रहा है या म्याऊं कर रहा है, कितना वियर्ड लगेगा। ये बात को फनी वे में और बहुत ही अम्यूजिंग तरह से कन्वे किसने किया, एन ने। कैसे? उन्होंने ये सटायरिकल पोएम लिखी अपनी फ्रेंड की मदद से, मदर डक और फादर स्वान के बारे में, जिसको कि मिस्टर कीजिंग पढ़कर एकदम लोटपोट हो गए हंस हंस के। He found it amusing. Amusing का आप लिख सकते हो एंटरटेनिंग, उनको काफी फनी लगा, ठीक है, उनको काफी अच्छा लगा और उन्होंने बाकी क्लास के साथ भी शेयर किया। तो सक्सेसफुल हो गया एन का ये पूरा का पूरा, अ, गेम प्लान, ठीक है, सक्सेसफुल हो गई, बहुत बढ़िया, मजा आ गया। एन फ्रैंक के लिए तालियाँ कर दो भाई, मुझे बहुत अच्छी लगती है एन फ्रैंक और मजा आता है मुझे, मैं बहुत एंजॉय करती हूँ इस चैप्टर को पढ़ने में भी, पढ़ाने में भी। और मैं आप लोगों से भी रिक्वेस्ट करती हूँ कि जैसे आपके एग्जाम्स ओवर हो यार, जरूर पढ़ना इसको, बहुत अमेजिंग है, मजा आएगा। ऑल्दो ये चैप्टर आपको बड़ा फनी दिखाया गया है, लेकिन रियलिटी बहुत हार्श थी एन फ्रैंक, जो बाकी चीजें बताएगी ना अपने बुक में, रियल बुक में, बहुत औसम है, ठीक है, ओके, चलो ओके ओके। अब आगे कैरेक्टर स्केच आप लिख सकते हो एन का। पहली बात तो बड़ी स्मार्ट थी, बहुत ही केयरिंग थी, हॉलैंड शिफ्ट होना पड़ा था जब वो छोटी थी, 4 साल की, और बहुत सारे फ्रेंड्स थे, नो डाउट फैमिली फ्रेंड्स सब थे, लेकिन कोई ऐसा फ्रेंड नहीं था जिससे वो अपनी फीलिंग्स शेयर कर सके। तो देखो अगर ऐसा कोई बच्चा है ना जिसको लगता है कि यार मेरे पास वो शो ऑफ करने के लिए दोस्त नहीं है, जिनके साथ मैं स्टोरी पर वो वाली स्टो-, गाना लगाकर टैग कर सकूँ कि भाई कौन सा गाना लगता है कि तू है तो आई बी ऑल राइट, ये लगाने के लिए कोई फ्रेंड नहीं है, तो you don't have to worry at all. तुम लोग को के पास डायरी है, तुम डायरी को अपना फ्रेंड बना सकते हो। ये मैसेज कन्वे करती है एन फ्रैंक। तो उन्होंने भी अपने लिए डायरी बनाई, Kitty her friend, she wrote in it to express her emotions, अपने सारे इमोशंस उसमें एक्सप्रेस किए। और उनका जो टॉकेटिव, ऑब्वियसली अब इसमें एक चीज और ऐड करोगे, करोगे इनके कैरेक्टर स्केच में कि वो बहुत टॉकेटिव थी, ठीक है, तो उनका जो टॉकेटिवनेस था कई बार उनको मुसीबत में डाल देता था उनके अरिथमेटिक टीचर के साथ, मिस्टर कीजिंग के साथ, लेकिन उनका ह्यूमरस बिहेवियर उनको बचा लेता था। तो she was ह्यूमरस, ठीक है, फनी थी, ह्यूमरस नहीं याद रह रहा है, फनी लिख लेना, ठीक है, फनी थी, बहुत ही स्मार्ट थी। She could make jokes about anything, किसी पर भी जोक बना सकती थी एंड अपने टीचर्स को परसुएड कर सकती थी, कन्विंस कर सकती थी कि उसे पनिशमेंट ना दे। And Anne was clever and creative. अब ये क्लेवर जो है ना, ये बुरा वाला क्लेवर नहीं है, ये अच्छा वाला क्लेवर है कि जरूरी नहीं है यार हर मुसीबत से बचने के लिए तुमको पावर ही चाहिए, है ना, आपको पावर की जरूरत नहीं होती, आपको दिमाग का भी यूज करना पड़ता है, क्रिएटिव होना पड़ता है अपने आर्ग्यूमेंट्स में, जिससे कि उसका इंटेलिजेंस और उसकी इंजेन्युइटी दोनों ही दिखाई देती है, ठीक है, ओके, क्लियर, समझ गए, क्लियर है, क्लियर है, समझ में आ गया? चलो अब फाइव के लाइक्स कंप्लीट कर दो, फिर हम अगले चैप्टर के साथ बढ़ते हैं। जल्दी से जल्दी से। वैसे मुझे बोलना नहीं पसंद, तुम्हें खुद करना चाहिए था। फटाफट से कंप्लीट करो, अगले सेशन की तरफ बढ़ते हैं, अगले चैप्टर की तरफ बढ़ते हैं, ठीक है? ओके, फटाफट, ठीक है, क्लियर है। इनजेन्युइटी का मतलब क्या होता है? इनजेन्युइटी का मतलब होता है जब आप अपना ओरिजिनल सेल्फ दिखते हो, ठीक है। अगर कोई बच्चा डाउट पूछ रहा है, आपका ओरिजिनलिटी, ठीक है, अगर इसको ऐसे लिखना है और सिंपल, ओरिजिनलिटी डन है। Okay okay, why Lencho didn't helped, नहीं, didn't help himself alone. Exactly Neha, यही क्वेश्चन है पूरी तरह से कि लेंचो का जो फेथ है ना, it his unwavering faith, uh, you know couldn't help him work towards his, you know, towards the solution of his crisis. कि अगर वो उसका फेथ अगर बैलेंस्ड होता तो वो अपनी मुसीबत में खुद की हेल्प करता, बट उसने नहीं किया, उसका ब्लाइंड फेथ था गॉड पर। ओके, अमरेश डायरेक्टली नहीं आएगा कैरेक्टर वाला क्वेश्चन, बट कंपैरिजन करने को आ सकता है, ठीक है। इनकोरिजिबल चैटर बॉक्स का मतलब होता है एक ऐसा चैटर बॉक्स, एक ऐसा इंसान जो बहुत बातें करे, बहुत बातें करे। ओके, क्लियर है? ओके ओके, हम्म, एक बार एन फ्रैंक के क्वेश्चंस ले लें जल्दी से। हाँ वाह, अब नहीं, अब नहीं बोलेंगे कि चुप रहे कैसे, क्योंकि एन को मिली है पनिशमेंट में ऐसे। मार्गरेट उनकी सिस्टर थी, बड़ी बहन थी हुमायूं का। और इसमें सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है पेपर वाला क्वेश्चन, ठीक है, बहुत बार कराया हुआ है, आप उसको प्लीज रिवाइज करना कि paper has more patience than people. Why, क्यों ऐसा, क्यों ऐसा, क्योंकि उसका रीजन क्या है, बिकॉज पेपर जो है वो जज नहीं करता है डेफिनेटली। ओके ठीक है, और प्लस आप क्या लिख सकते हो कि, uh, she couldn't convey her feelings and true emotions to any of the, any of her friends, ठीक है। चलो ऑल राइट, आगे बढ़े, चलो ठीक है। ग्लिम्पसेस ऑफ इंडिया, इसमें क्या है आपका, देखो इसके हम लोग अगर थीम्स की बात करें तो इसमें आप क्या देखोगे, आपने इसमें देखा एक्सप्लोरेशन का थीम, ठीक है, थीम ऑफ एक्सप्लोरेशन कि किस तरह से अलग-अलग आपने इसमें कहाँ कहाँ हम घूमे थे, गोवा हम घूमे, हम लोगों ने असम देखा, हम लोगों ने कुर्ग देखा, ठीक है, तो ये सारे ही जगह पर हम लोग देख रहे हैं एक तरह से, तो एक्सप्लोरेशन की बात हो रही है, ठीक है। आपको क्या लगता है और क्या थीम्स हो सकती है यहाँ पर? एक्सप्लोरेशन हमने देखा, और अगर आपका बेकर वाला जो चैप्टर है फ्रॉम गोवा, तो उसमें क्या है, उसमें हम लोगों ने देखा नॉस्टैल्जिया, ठीक है, नॉस्टैल्जिया हमने एज एन इमोशन इस चैप्टर में देखा कि भाई कैसे वहाँ के जो लोग हैं वो पुराने तरीकों को, ट्रेडिशनल मेथड्स को याद कर रहे हैं। ओके, क्लियर। और, और क्या है इसमें बताओ जल्दी से, जल्दी से बताओ। सीगल की मदर ने दिया था उसे bait, talking is a student's trait. Very good अजिस्था। देखो ये बहुत अच्छा तरीका हो गया आपकी वोकैबुलरी याद करने का, और मैं बार बार बोलती हूँ वोकैबुलरी ऐसे फन तरह से ही आप याद कर सकते हो। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। Okay, very good, very good. Learning with travelling, है ना, लर्निंग विद ट्रैवलिंग, बहुत बढ़िया, शाबाश। और क्या थीम्स आपने इस, इस पूरे, वेरी गुड। ट्रेडिशंस हमने देखा, values of tradition, definitely nature, nature के बारे में हमने देखा, कूर्ग हो गया, असम हो गया, वहाँ पर हम लोगों ने नेचर के बारे में देखा, राइट। ट्रेडिशंस हमने देखे, कल्चरल, कल्चरल वैल्यूज हमने देखी। ओके, क्लियर। तो इस चैप्टर में ये कुछ थीम्स पर बात हो रही है, और इसमें से कई बार आपको conversation based, dialogue based question आ जाते हैं कि भाई जैसे क्वेश्चन रिसेंटली देखा गया कि बात कर रहे हैं दो लोग की, कन्विंस कर रहे हैं राजवीर और प्रांजोल एक दूसरे को कि भाई चलो अब गोवा घूम कर आते हैं। तो इस तरह के कुछ आप लोगों को, yes, diversity, definitely very good, diversity as a theme कि भाई कितनी वैरायटी है अलग-अलग कल्चर में, अलग-अलग जगह पर हम लोग कितने सारे वैरायटी देखते हैं, फ्लोरा फौना का कल्चरल डाइवर्सिटी हम देखते हैं। डेफिनेटली, डेफिनेटली वेरी गुड, बहुत बढ़िया। <coughs> अब इस चैप्टर में अगर हम बात करें गोवा के बारे में, तो ये चैप्टर जो एक पेन पोर्ट्रेट है ट्रेडिशनल गोवन विलेज बेकर का। पूरे के पूरे चैप्टर में आप देखोगे कि गोवा में ट्रेडिशनली बेकर्स कैसे होते हैं, ठीक है, okay, right, who still has an important place in his society, जिसका आज भी, अ, सोसाइटी में एक बहुत इंपॉर्टेंट जगह है, राइट। तो बेकर्स के बारे में है पूरा। दे आर नोन एज, यार इसकी प्रोनाउंसिएशन ना बड़ी ही कॉम्प्लिकेटेड है, पदेर कई जगहों पर बोला जाता है, पैडर कभी-कभी इसे प्रोनाउंस कर देते हैं, ठीक है। तो जो भी एडिक्वेट, बिल्कुल सही, आई मीन अप्रोप्रिएट आपकी प्रोनाउंसिएशन है, आप उसको फॉलो करो। स्पेलिंग पर हम जाएँगे, ठीक है। तो they are known as पदेर इन ओल्ड पोर्टुगीज टाइम्स। ये कौन थे? ये बेकर्स थे, ट्रेडिशनली उनको ये बोला जाता था। और पुराने पोर्टुगीज टाइम्स में गोवा में पोर्टुगल रूल था, ठीक है। तो जब पोर्टुगीज वहाँ पर थे, Goans enjoyed loaves of bread, तो वही ये ट्रेडिशन लेकर आए थे। वो लोग क्या खाते थे? ब्रेड उन्हें बड़ा पसंद था, हर जगह उनका ब्रेड एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता था, राइट, ठीक है।
उसके बाद although the bread has vanished, अभी हालाँकि ब्रेड चले गए हैं लेकिन बेकर्स वहाँ पर अभी भी एग्जिस्ट करते हैं। पोर्टुगीज क्योंकि एक टाइम बाद चले गए थे वहाँ से, राइट, लेकिन ऐसा नहीं है कि वो ट्रेडिशन आगे कंटिन्यू नहीं हुआ, बेकर्स अभी भी एग्जिस्ट करते हैं। सेम जो पहले जिस तरह के जिस तरह के ब्रेड्स बनते थे उसी तरह का ट्रेडिशन कंटिन्यूड है। ट्रेडिशनल फर्नेसेस आज भी वहाँ पर है and the rhythmic sound of bamboo can still be experienced. जो बैम्बू का रिदमिक साउंड है जिसे लेकर बेकर्स जो थे वो घर घर जाकर सेल करते थे, उनका भी अभी सेम ट्रेडिशन है, वैसे ही वो आते हैं, ऑल्दो थोड़ा सा माइन्यूट चेंजेस आ गया है ड्रेस वगैरह में, ठीक है, okay. So descendants of these bakers continue the family business. अब ऑब्वियसली बात है सालों पहले जो, अ, बेकर्स थे वो तो नहीं जिंदा रहेंगे, ऑब्वियस रीजंस, उनके कंटिन्यूएशन, उनके इस हायरार्की को आगे फॉलो करने के लिए जो डिसेंडेंट्स हैं, आगे की जो जनरेशन है वो इस फैमिली बिजनेस को प्रमोट करती है अभी तक। आज भी बेकर जो है वो गोवा के कल्चर का एक इंपॉर्टेंट पार्ट है। क्यों बोल रहे हैं ऐसा कि गोवा के कल्चर का इंपॉर्टेंट पार्ट है? सबसे पहले तो ये बहुत ही पुराना ट्रेडिशन था, दूसरा आज भी इस ट्रेडिशन को फॉलो किया जाता है, तीसरा इसके बाद आप कंटिन्यू करोगे कि सारे इंपॉर्टेंट फंक्शंस में, be it marriage, be it any sort of celebration, हर जगह ये जरूरी हो जाता है, ठीक है। हर जगह ब्रेड्स मतलब होता है ना हर किसी कल्चर में कुछ ना कुछ एक ऐसी चीज होती है जो एक्सचेंज करने जरूरी होते हैं, तो गोवा के कल्चर में ब्रेड्स थे वो, okay. The baker was a friend and guide. Baker जो है वो एक फ्रेंड था, बहुत अच्छा फ्रेंड का रोल जैसा निभाते थे, एंड गाइड, गाइड भी करते थे। कैसे? अराइविंग ट्वाइस डेली, कि भाई वहाँ के कल्चर से रिलेटेड मान लो कोई नया बंदा गया है गोवा तो उसको कुछ जानना है तो बेकर्स वहाँ पर बहुत अच्छा रोल प्ले करते थे, ठीक है। Poems, we are done with poems, Momoshri Ghosh. The sound of the bamboo staff served as a morning alarm. अब जो स्टिक, बैम्बू स्टिक लेकर वो आते थे तो वो एक मॉर्निंग अलार्म का काम करता था, राइट, मॉर्निंग अलार्म का काम करता था। The baker's bamboo created a distinctive sound, काफी यूनिक साउंड आती थी उनके बैम्बू स्टिक से कि पता चल जाता था हाँ भाई ये झमझम साउंड आ रही है तो बैम्बू लेकर कौन आया है, बेकर आया है। Residents rushed to buy bread bangles, और जितने भी लोग हैं वो बैंगल्स लेने, ब्रेड बैंगल्स लेने, चूड़ियाँ लेने नहीं, ब्रेड के बने बैंगल्स लेने, कुछ इस तरह से डोनट जैसा कुछ, ओके। और जितने भी मेड सर्वेंट्स थे वो भी हाउस होल्ड्स अपने घरों के लिए क्या लेने आते थे, लोव्स लेने आते थे। तो अभी भी लोगों में वो क्रेज था ब्रेड को लेकर, ठीक है। और जो बेकर था वो अपने सर पर एक बास्केट लेके घूमता था बैम्बू के सपोर्ट का यूज करके, ओके। एंड रेजिडेंट्स उसका बड़ा वेट करते थे वहाँ के रहने वाले कि भाई कब वो आएगा, कब हम उसकी बास्केट में से खजाना बाहर निकालेंगे और वो ब्रेड के लोव्स को टी के साथ एंजॉय करेंगे। तो आप यहाँ से समझ रहे हो कि बेकर का बहुत इंपॉर्टेंट रोल है।
क्लियर? ठीक है। अब इसके बाद स्वीट ब्रेड जिसका नाम था बोल, ये आप ऐड करोगे अगर आपको पूछा जाए कि कैसे bread was an important part of Goan culture, तो इधर आप स्वीट ब्रेड को ऐड करोगे डेफिनेटली। मैरिज गिफ्ट्स में बहुत जरूरी था बोल, याद रखना, ठीक है। एंड अदर डेलिकेसीज, और भी टेस्टी टेस्टी डिलिशियस आइटम बनते हैं जैसे सैंडविचेस, केक्स, ये सब कुछ ब्रेड से बनता है। पक थक गई मैं ब्रेड खाते खाते, ब्रेड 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 है ना, कितना ज्यादा हो रहा है, झंग झंग साउंड। यस, तो traditional baker wore a distinctive dress. अच्छा ये वाले में ना तुम लोग बड़ा गड़बड़ कर रहे हो, कबाए की जगह तुम लोग कुफिया लिख रहे हो, बहुत जगह पर मैंने देखा, बहुत जगह पर तुम लोग कंफ्यूज हो रहे हो। तो ट्रेडिशनल बेकर एक अजीब तरह की ड्रेस पहनते थे, अजीब नहीं बोलूंगी, काफी यूनिक बोलूंगी, अजीब won't be the right word, unique, distinctive, एकदम बढ़िया डिफरेंट ड्रेस पहनते थे जिसको कि कबाए बोला जाता था, जो कि आज किसके साथ रिजेंबल करता है, आज की डेट में जो हाफ पैंट्स पहनते हैं ना उसके जैसा वो दिखाई देता है, एक पूरी सिंगल पीस लॉन्ग फ्रॉक जो घुटनों तक नीचे जाती है। तो ये इंपॉर्टेंट है, ठीक है, ये ड्रेस वाला पार्ट इंपॉर्टेंट है, आपको पता होना चाहिए वो ड्रेस का नाम क्या था, कबाए, ठीक है। किसी ने क्या बोला था पिछली बार, किसी ने कुछ तो लिखा है भयंकर भयंकर, प्लीज मत लिखो ये, ठीक है। Very good. Marriages were incomplete without a sweet bread called bol. Mother of the bride had to be made sandwiches, had to be made नहीं, हैड टू मेड या हैड टू मेक, टू के बाद मेड नहीं आएगा। And cakes were essential for Christmas. Very good, ठीक है, ओके, क्लियर है। Baking was a lucrative profession in the past. What is lucrative? ये वर्ड का मीनिंग जल्दी से बताओ, बहुत इंपॉर्टेंट है। द बेकर्स और उनकी जो फैमिलीज थी वो काफी, ऐसा नहीं है कि आ, बहुत ही पुअर कोई प्रोफेशन इन्होंने ज्वाइन किया था, बहुत ही बहुत ही ऐसा समझ लो फ्लरिशिंग ये प्रोफेशन था, बहुत पैसा था इनके इस प्रोफेशन में। कैसे पता चलता है? उनके वेल फेड बॉडीज थे, उनके प्लम फिजिक से ये बात पता चलती है, ठीक है। कैसा अपीयरेंस था उनका? जैक फ्रूट लाइक अपीयरेंस, ठीक है। तो जिससे दिखता है कि भाई हाँ वो अपने प्रोफेशन से सेटिस्फाइड है। और होता है ना जो इंसान खुश रहता है अपने काम से वो ज्यादा कमजोर नहीं होता है फिर, है ना, वो मोटा हो जाता है। वेरी गुड। ल्यूक्रेटिव का मतलब है प्रॉफिटेबल। तो यहाँ पर ये जो इनका बिजनेस था काफी प्रॉफिटेबल था। क्वेश्चन आ जाता है हमें कैसे पता कि प्रॉफिटेबल है? उनके अपीयरेंस से, उनका बॉडी कैसा है, एकदम वेल फेड, प्लम फिजिक है, राइट। प्लम फिजिक इज थोड़ा सा वेल फेड है, अच्छे खासे वेल्दी, ओके क्लियर, खाते पीते घर के, ऐसा समझ लो। The bakers formed a happy and well off community. और ऐसा नहीं था <coughs> कि बहुत रूड या नेगेटिव अप्रोच वाले थे ये सारे के सारे, इनका बहुत ही हैप्पी और बहुत ही वेल ऑफ कम्युनिटी से थे। देयर कंटिन्यूड, वेल ऑफ का मतलब होता है वही रिच कम्युनिटी, क्योंकि पैसा अच्छा खासा कमाते थे। Their continued presence reflects the enduring legacy of traditional bread making in Goa. और इनका प्रेजेंस देखो, गोवन कल्चर में बेकर्स एग्जिस्ट करते हैं, ये सीधा सीधा क्या दिखाता है? वो ये दिखाता है कि भाई इनकी लेगेसी आज तक चलती आ रही है, मतलब पहले भी ये रहते, पहले भी एग्जिस्ट करते थे, आज भी है। तो कहीं ना कहीं देखो ऐसी चीजें जो पास्ट में एक पार्ट थी, ठीक है। और अगर वो आज भी जिंदा है वो चीजें, कई बार घरों में ऐसी चीजें होती है ना हमारे, अगर आप लोग अपने, अ, होम टाउन का भी विजिट करते हो, जो लोग अर्बन एरियाज में रहते हैं मैं उनकी बात कर रही हूँ, ठीक है, अपने गाँव से दूर, घरों से दूर, तो कई बार अपने घरों में हम लोग ट्रेडिशनल चीजों को संभाल के बचा के रखते हैं, राइट। क्यों? क्योंकि अगर आज से सालों बाद भी वो एग्जिस्ट करेंगी तो कहीं ना कहीं हम लोग पुराने कल्चर से, अपनी हेरिटेज से कनेक्टेड रह पाएँगे। तो यही बिलीफ आपके इस चैप्टर में लोगों का था, ठीक है। ओके, समझ में आया, क्लियर है? तो बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है ये, आपका कल्चरल वैल्यू दिखाता है, आपको क्या बताता है कि कैसे पुरानी चीजें मैटर करती हैं लाइफ में। ओके, ऑल राइट, क्या प्ले कर दीजिए अमर्त्य। ashu sir का सरनेम है घई, बेकर पहनता है पेक्यूलियर ड्रेस कॉल्ड कबाई। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया सौरभ, शाबाश, बढ़िया था, बहुत बढ़िया था। रोहिला, ये वाला क्वेश्चन मैंने कल के सेशन में कराया है, आप Telegram पर वो पीडीएफ चेक करो, ठीक है, clear? Okay okay, jackfruit like appearance, शाबाश। ओके, प्रियांशु पूछ रहे हैं कि ma'am how baker was a good friend of children, बताओ जरा इसको आंसर कैसे करोगे? How baker was a good friend of children, कैसे है, कैसे है वो गुड फ्रेंड, बता दो जल्दी से, कैसे है गुड फ्रेंड, कैसे बताओगे? प्रियांशु तिवारी की हमें हेल्प करनी है इस क्वेश्चन में। क्या हो गया भाई, तुम मुझे दिख नहीं रहे हो? हाँ दिख गए, दिख गए, ठीक है। बे-, बेकर था बहुत अमीर क्योंकि उसके पास था प्लम फिजिक, ठीक है, close enough, close enough, close enough, very good, very good. ये इस इमोजी के साथ किसी ने कुछ बहुत बढ़िया सा आंसर भेजा है, सुदीक्षा ने भी अच्छा लिखा है, वेरी गुड सुदीक्षा। लेंचो ने कहा था पोस्ट ऑफिस के एम्प्लॉइज को bunch of crooks, glimpses of India है बहुत ब्यूटीफुल। यार गलत हो जाएगा, फूल हो जाएगा वो तो। <coughs> Okay okay, very good, very good, very good, uh, Tanishq, because he, okay ये वायरल वीडियो ने लिखा है, because he brings bread bangles for children, absolutely, हाँ बहुत बढ़िया। And he used to give sweets to them, definitely. तो वो क्या करता था, बच्चों को उनके पसंद के, he used to give bread bangles to children. और बच्चों के लिए एक्साइटिंग क्या होता है सबसे ज्यादा, सबसे ज्यादा कि भाई वो खुद से सिलेक्ट कर पाते थे, है ना, जाके। तो इसीलिए, इसीलिए दिखाया गया है ऐसा कि he was a good friend to children, ठीक है, क्लियर, ओके।
Uh, do we split analytical paragraph in three parts और ओनली वन पैराग्राफ? सुजय, एक्चुअली cbse का अगर आप sample paper देखोगे बच्चे तो उसमें ना एक ही पैराग्राफ में पूरा का पूरा एनालिटिकल पैराग्राफ गिवन है, तो हम भी उसी को फॉलो करेंगे, एक पैराग्राफ में ही हम अपना एनालिटिकल पैराग्राफ कवर करेंगे, ठीक है, clear? Baker and children always were in a good and healthy friendly relationship due to common interest of bread and bread bangles. Absolutely, Venom, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। लॉन्ग में समरोजदीप ऐसे क्वेश्चंस नहीं आते, और ऑब्वियसली बात है हर क्वेश्चन को लॉन्ग में क्यों देंगे, लेकिन अगर मान लो, चलो मैं कहती हूँ एक पैरेलल यूनिवर्स में ऐसा क्वेश्चन लॉन्ग में आ गया, तो तब तुम क्या करोगे? तुम पहले तुम्हें पता है कि इतना सा ही आंसर लिख के खत्म करना है। अब इसमें तुम क्या करोगे, थोड़ा सा चैप्टर को, चैप्टर का जिस्ट दोगे फॉर श्योर, ठीक है, बेकर के बारे में। So this presentation tells us, ये तुम्हें क्या दिखाता है कि बच्चों की तरफ उसका केयर है, वो ब्रेड बैंगल्स बच्चों के लिए लाता है, ही इज अ गुड फ्रेंड। तो ये हमें क्या दिखाता है कि उसका नेचर कितना फ्रेंडली है बेकर का, है ना, बेकर कितने फ्रेंडली नेचर के हैं। उसके बाद किस तरह से वो उनका एग्जिस्टेंस एक पॉजिटिव, पॉजिटिविटी दिखाता है पूरे गोवा के कल्चर में। फिर तुम वहाँ से जंप करो, गोवा के कल्चर के बारे में बताओ, और थ्रू आउट हल्का सा समरी में नहीं कहूँगी डायरेक्टली, लेकिन आपको थोड़ा सा कनेक्ट, करेक्ट लिंकिंग वर्ड्स के साथ चैप्टर को क्विक समराइज कर देना होगा अगर ऐसा कोई क्वेश्चन तुम्हारा लॉन्ग आंसर में आता है, पर नहीं आता, ठीक है, ओके, क्लियर है। Baker was Goa soul, marriage bread is known as bowl. बहुत बढ़िया, द, द गोवा मत करना, क्लियर है। इसके बाद अब कूर्ग पर आते हैं, और पूरा का पूरा चैप्टर यार एक तरीके से बेकर का ही कैरेक्टर स्केच है देखा जाए तो, ऑलमोस्ट हर जगह पर तुम्हें बेकर के बारे में दिया हुआ है, तो इसका सेपरेटली कैरेक्टर स्केच करने की कोई जरूरत नहीं है, ठीक है, समझ गए। अच्छा, अब आते हैं कुर्ग पर। कुर्ग जो चैप्टर है ये तुमको स्पेसिफिकली क्या बताता है? सबसे पहले तो कुर्ग का हमको ज्योग्राफिकल लोकेशन दिया हुआ है, क्या बताया है कि कुर्ग कहाँ पर सिचुएटेड है, मैंगलोर एंड मैसूर के बीच में, कौन से स्टेट में, कर्नाटका में, ठीक है, okay. Described as a picturesque and heavenly place, बहुत ही सुंदर सीनिक ब्यूटी बोली है इस जगह की कि भाई ऐसा लगता है कि ये भगवान के किंगडम से उतरकर ये जगह नीचे आई है, राइट। तो क्यों, क्यों बोला है ऐसा? बिकॉज बहुत ही सुंदर उसका व्यू है, ठीक है, ब्यूटीफुल प्लेस है, ऑब्वियसली तभी इतनी तारीफ कर रहे हैं। इनहैबिटेड बाय स्ट्रॉन्ग मैन, यहाँ रहता कौन है, किस टाइप के लोग रहते हैं, बहुत ही स्ट्रॉन्ग मैन, ब्यूटीफुल वुमेन और डाइवर्स वाइल्ड लाइफ। यहाँ का फ्लोरा फौना बहुत डाइवर्स है, बहुत अलग अलग, अ, यहाँ पर प्लांट्स एनिमल्स आपको मिलते हैं। वेरी गुड, पेनोरमिक व्यूज, बहुत बढ़िया। जिया ट्वेंटी फिफ्थ को होंगे फुटप्रिंट्स के चैप्टर्स, ठीक है। वेदर और एनवायरनमेंट यहाँ का कैसा है, कुर्ग कहो चाहे कोडागू कहो, है ना, तो ये क्या है, कर्नाटका का एक छोटा सा डिस्ट्रिक्ट है, क्लियर? यहाँ पर आपको क्या क्या मिलेगा? एवरग्रीन फॉरेस्ट, ये थोड़ा सा ना जरूरी है, प्लीज ये सब लर्न करना, ठीक है। आज बैठकर दिन में शाम को क्वेश्चन आंसर सेशन से पहले ये चीजें ना थोड़ा सा पढ़ लेना, राइट। इसे पॉइंटर्स में प्रेजेंटेड है कि यहाँ पर क्या क्या है। एवरग्रीन फॉरेस्ट है, मसालों की प्लांटेशन है, होता ही है उधर साइड थोड़ा, कॉफी एस्टेट्स आपको बहुत मिल जाएँगे, कॉफी का प्लांटेशन बहुत बढ़िया होता है यहाँ पर, ठीक है। Yes, it is a heavenly place on earth लिख सकते हो। सबसे बेस्ट टाइम विजिटर्स का विजिट करने का कौन सा है? सितंबर से मार्च के बीच में। ओ हो हो हो, तुम लोग तो नहीं जा सकते, आउच, तूशे हो गया तुम्हारे साथ, नहीं जा सकते, एग्जाम्स हैं, ठीक है। हाँ, इसके बाद जा सकते हो अगर जाना है तो। When the weather is pleasant, जब मौसम बहुत अच्छा होता है और वहाँ हवा में किसकी खुशबू आ जाती है? कॉफी की। रीजन क्या है उसका? क्योंकि भाई देखो कॉफी के बड़े बड़े यहाँ पर लैंड है, पूरा प्लांटेशन है कॉफी का, ठीक है, ओके। हाँ, हेवन कहेंगे, हेवन। पीपल ऑफ कुर्ग, अब वहाँ के लोगों के बारे में क्या डिस्क्राइब किया है कि देखो लोकल्स का कहना है कि हम लोग जो आए हैं ना, हमारे एंसेस्टर्स, दो अलग-अलग स्टोरीज है। पहली स्टोरी है कि हमारे एंसेस्टर्स ग्रीक हो सकते हैं या फिर अरेबिक हो सकते हैं, ठीक है। अलग-अलग कहानियाँ हैं, अलग-अलग, अ, स्टोरीज है। तो एक अलेक्जेंडर आर्मी से रिलेटेड उन्होंने स्टोरी बताई है कि inter marriage with the locals led to unique culture seen in martial traditions, marriages and religious rites, ठीक है। क्या बोला है कि भाई देखो, पहला रीजन तो ये है कि, अ, हमारे ट्रेडिशन में उन लोगों ने आके शादी वादी की, जिसकी वजह से सेटल हो गए आगे, और हम लोग कह सकते हैं कि हमारा एक ग्रीक जो है ट्रेडिशन फॉलो हो गया या हमारा एक अरबिक ट्रेडिशन फॉलो हो गया। Clear? Long black coat known as kupiya worn by Kodavus reflect Arab influence. लेकिन यहाँ पर अरब इन्फ्लुएंस किसकी वजह से बोलते हैं कि भाई हमारा कुपिया जो ये ड्रेस पहनी जाती है, ठीक है, कोडावूज यहाँ के जो लोग हैं वो ये कुपिया ड्रेस पहनते हैं, और इस रीजन से हम कह रहे हैं कि पहले जो अरब लोग इसको पहनते थे तो सिमिलर ड्रेस हमारा भी है, तो हो सकता है हमारी अरब एंसेस्ट्री है। तो ये दो अलग-अलग रीजंस है, राइट। हो सकता है कि ग्रीक एंसेस्ट्री हो, क्यों? क्योंकि अलेक्जेंडर की आर्मी के कुछ लोग यहीं सेटल हो गए, यहीं उन्होंने शादी वादी कर ली, यहीं उनके सब, अ, फैमिली ट्रेडिशन आगे बढ़ गया, पूरा रिलीजियस राइट्स पूरे तरीके से यहीं उन्होंने परमानेंट सेटलमेंट कर लिया, तो वो यहीं के हो गए। इस रीजन से वो कहते हैं कि भाई हमारा ग्रीक एंसेस्ट्री है। अब क्योंकि उनकी ड्रेस जो है कुपिया, वो कोडावूज, वॉर्न बाय कोडावूज, कोडावूज ये ड्रेस पहनते हैं जो कि अरब इन्फ्लुएंस दिखाता है, अरबी लोग ये पहना करते थे, ठीक है, क्लियर। चलो फिर यहाँ के कल्चरल ट्रेडिशन की बात करें तो और क्या था यहाँ के लोगों में? कुर्ग के, कुर्ग के लोग अपनी हॉस्पिटैलिटी के लिए बड़े फेमस थे। हॉस्पिटैलिटी वर्ड याद रखना, ठीक है। हॉस्पिटैलिटी का क्या मतलब है कि ब-, बहुत ही वेलकमिंग नेचर के लोग हैं, कि बहुत अच्छे से स्वागत करते हैं। और ओके यार ज्यादा सही कुछ नहीं कह सकते, दोनों ही बैलेंस्ड है चैप्टर के हिसाब से। अरब ट्रेडिशन भी फॉलो हो रहा है वहाँ पर, आई मीन कहने का मतलब है लोगों का मानना है कि अरब एंसेस्ट्री भी है, कुछ लोग कहते हैं ग्रीक एंसेस्ट्री भी है। ओके, हाँ उशांक सर और ashu sir है भाई। आ, क्या लिखा आपने? आगे कंटिन्यू, मैं पढ़ नहीं पाई, रुको रुको रुको, पढ़ना पड़ेगा। वाह वाह भूमेश, ये गलत बात है, तुम अपने जिस भी फ्रेंड के लिए लिख रहे हो। भूमेश लिख रहा है मेरा फ्रेंड है गदा, Coorg is located in Karnataka. बहुत गलत बात है। <laughs> The Coorg regiment is the Indian in the Indian Army is highly decorated. सबसे ज्यादा डेकोरेटेड और एक्नॉलेज्ड कौन सा रेजिमेंट है? कुर्ग रेजिमेंट इंडियन आर्मी में। तो यहाँ से क्या पता चलता है कि भाई काफी स्ट्रॉन्ग लोग इस जगह से आते हैं, राइट। जनरल करियप्पा, ये नाम याद रखना, फर्स्ट आर्मी चीफ, ये भी कुर्ग के थे। Clear? Unique to Kodavus, they are the only people in India allowed to carry firearms without a license. और ये सिर्फ कोडावूज को ही अलाउड है, कुर्ग के लोगों को ही अलाउड है कि वो अपने पास बिना लाइसेंस के फायर आर्म्स रख सकते हैं। क्लियर? ठीक है, समझ में आई बात। स्वीट ब्रेड को कहते हैं बोल, और गोवा में बेकर का था बड़ा रोल। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। ओके ओके, कुर्ग कौन जा रहा है? हम तो गोवा जाएँगे। क्यों क्यों भाई, कुर्ग में क्या, कुर्ग में क्या बुराई है? मैंने जर्मन बोल दिया था क्या, ग्रीक बोलना था मुझे पीछे, ग्रीक ग्रीक, ठीक है ओके। फिर है वाइल्ड लाइफ एंड नेचर, ये ना बहुत इंपॉर्टेंट है सारा का सारा, मैंने तुम्हें पॉइंटर्स में दिया है ताकि तुम घबरा ना जाओ कि हे भगवान इतना सारा कैसे पढ़ेंगे, ठीक है। पॉइंटर्स में तुमको इसको प्लीज इसको थोड़ा सा याद कर लेना, आराम से चिल करके इसको पढ़ लेना, क्योंकि अगर सपोज तुमको आ गया कि describe the biodiversity of Coorg, तो क्या करोगे, है ना, लिखना पड़ेगा ना, तो इसीलिए। सो कुर्ग के जंगलों में और पहाड़ों का बहुत बड़ा, देखो इन दोनों का बहुत रोल है। मैंने कहा था ना इस चैप्टर में हम लोग वाइल्ड लाइफ नेचर सबके बारे में पढ़ेंगे। तो जंगल और पहाड़ कंट्रीब्यूट करते हैं to the Kaveri river, home to the mahseer, the largest fresh water fish. तो यहाँ पर आपको देखो क्या मिल रहा है, एनिमल्स में भी आपको स्पेसिफिकली बताया कि भैया लार्ज फ्रेश वाटर फिश का भी यहाँ पर एग्जिस्टेंस है। नाम क्या है? महासीर। ओके, अब कोई तुमको फिल इन द ब्लैंक्स नहीं पूछेगा जैसे साइंस में क्वेश्चंस आते थे पहले, ऐसा नहीं पूछेगा, लेकिन आपको ओवरऑल पता होना चाहिए कि क्या-क्या चीजें, क्या-क्या वैरायटी यहाँ पर प्रेजेंटेड है। अबंडेंस ऑफ किंगफिशर्स, बहुत सारे आपको ये बर्ड्स मिलेंगी, स्क्विरल्स मिलेंगी, लंगूर्स मिलेंगे, बर्ड्स मिलेंगे, बीज मिलेंगी, बटरफ्लाईज मिलेंगी। ओके, और एलिफेंट्स यहाँ पर खूब मस्त नहाना पसंद करते हैं। महोत्स, अपने महावत जो बोला जाता है वर्ड उनको, केयर टेकर्स जो होते हैं इनके, ठीक है, ये भी आप व्यू यहाँ देखोगे। क्लियर, ये पूरा व्यू आपको यहाँ देखने मिलेगा। उसके बाद और क्या देख रहे हैं हम लोग, अब देखो ये तो ऐसा लग रहा है जैसे मैं तुम लोगों को बोल रही हूँ आइए और कुर्ग घूमिए, ये सब आपको देखने मिलेगा। देखो और क्या क्या है। ब्रह्मगिरी हिल्स आपको यहाँ से बहुत सुंदर व्यू देंगे कुर्ग का। निसर्ग धाम आइलैंड जो है, यहाँ आपका बड़ा एडवेंचरस एक ट्रिप हो जाएगा। आप एक रोप ब्रिज से यहाँ आ सकते हो, अराउंड 64 एकड़ तक की जमीन यहाँ पर आपको मिलेगी। ओके, बायलकुप्पे हाउसेस इसको बायलकुप भी बोल सकते हैं, बायलकुप्पे भी आप बोल सकते हो, स्पेलिंग याद कर लेना बस, ठीक है। यहाँ पर बुद्धिस्ट मंक्स जो हैं इंडिया के टिबेटन सेटलमेंट के, इधर पर आपको दिखेंगे वाइब्रेंट कपड़ों में, रोब्स होता है ड्रेसेस, बहुत ही वाइब्रेंट कपड़ों में, ठीक है। तो इसको ना थोड़ा सा मैं समझती हूँ कि प्लीज पॉइंटर्स यहाँ बने हुए हैं, इसको याद जरूर कर लेना, यू नेवर नो, आपसे बहुत सिंपल क्वेश्चन है, अगर एग्जाम में आता है छोड़कर आओगे तो रिग्रेट बहुत होगा, पहले ही बता दूँ, ठीक है। अब इस चैप्टर से क्या आपको क्वेश्चन मिल जाता है, घुमा फिरा के ले दे के अगर कोई लॉन्ग आंसर बनता है तो वो कुछ इस तरीके का, बाकी डायलॉग बेस्ड तो वो अलग है, उसकी तो कोई लिमिट ही नहीं है, कैसे भी क्वेश्चंस आपको मिल जाएँगे, ठीक है। यहाँ पर देखो क्या है, one is known by one's roots, इंसान जो, इंसान को हम कैसे जानते हैं, उसके रूट्स से। सो, कुर्ग के जो लोग हैं वो भी अपने वैल्यूज और ट्रेट्स के लिए जाने जाते हैं। In spite of being thousands of miles away from their places of origin Greece and Arabia, ठीक है। हालाँकि अपने ओरिजिन वाले प्लेसेस से वो बहुत दूर है, अब ग्रीस और अरेबिया से बहुत दूर हैं हमारे कौन, कुर्गी लोग, राइट, कोडावूज, राइट, लेकिन फिर भी उनके रूट्स से हम लोगों को जानते हैं। ये बात सही बात है, one is known by one's roots, कि अपने रूट्स इंसान कैसे रिफ्लेक्ट करता है अपनी इंडिविजुअलिटी, अपने रूट्स से, अपनी इंडिविजुअलिटी से, है ना। तो ये कुर्ग के लोगों पर कैसे फिट बैठता है, तो अगर ये क्वेश्चन आएगा तो आप कैसे आंसर करोगे, बताओ कैसे आंसर करोगे, बताओ जल्दी से। अगर इस तरीके का कोई क्वेश्चन आया तो आप कैसे आंसर करोगे, फटाफट जल्दी से बता दो। नहीं नहीं, no break, no break, no break. Connotation का मीनिंग बता दो यार। कोनोटेशन का मतलब यही होता है कि आप किस तरह से एक लाइन को, एक फ्रेज को समझ रहे हो और उसका क्या मीनिंग है, ठीक है। Okay, very good. Why Coorg is known as land of rolling hills, क्यों? क्योंकि वो सराउंडेड है हर तरफ से हिल्स से, ठीक है। यहाँ पर क्या आप आंसर करोगे कि अगर आपको ये लॉन्ग आंसर टाइप आ गया इस तरीके का कि one is known by one's roots, कि भाई एक इंसान जो है वो अपने रूट्स की मदद से ही जाना जाता है, उसकी जो ग्राउंड होती है जहाँ से वो आया है, इसके इस बेसिस पर आप आंसर कैसे करोगे जरा बताओ, क्या चीजें मेंशन करोगे। वेरी गुड प्रिंस। सबसे पहले इस टाइप के क्वेश्चन में आप कोडावूस का ड्रेसिंग, ठीक है, उनका ट्रेडिशन, ठीक है, ये सब कुछ जो भी मैंने आपको पीछे पॉइंटर्स में लिखाया है आपको उसको पूरा पूरा पैराग्राफ में कन्वर्ट करके लिखना है, ठीक है। Very good, very good. Dressing sense, शाबाश। जैसे dressing sense is not a right phrase, ठीक है, ड्रेस सेंस होता है, बट चलेगा, इतना कोई तुम्हें मार्क्स नहीं काटेगा। ओके ओके, क्लियर? समझ गए? हाँ, एक तरह से ओवरव्यू दोगे पूरा, अगर तरीके से बोलूं, सही भाषा बोलूं तो समराइज करना है आपको कुर्ग के बारे में। क्लियर? तो ऐसे रेडी रहना, इसीलिए बार बार बोल रही हूँ, ये पॉइंटर्स बहुत जरूरी है। इसके बाद हम असम घूमने चलते हैं, आ जाओ जल्दी से सब लोग, ठीक है, असम चले, चलो। अब असम का वही बहुत इजी हम लोगों को दिखाया गया, तीनों में से सबसे आसान ही वाला पार्ट है आपका। राजवीर एंड प्रांजोल दोनों ही हमारे इस चैप्टर के लीड कैरेक्टर्स हैं, ठीक है। ये दोनों असम जाने की तैयारी में चल पड़े हैं असम की तरफ, exploring the vibrant landscape and rich tea culture, ठीक है। वहां का टी कल्चर ये एक्सप्लोर कर रहे हैं, हमें दिखा रहे हैं अपने पॉइंट ऑफ व्यू से। अब कौन एक्चुअली में असम का है और कौन असम का नहीं है, जरा बताओ। राजवीर और प्रांजोल में से कौन असम का है और कौन असम का नहीं है, बताओ फटाफट से। हाँ, ये बढ़िया बढ़िया था। Deepika Maam पढ़ा के करती हैं अच्छा काम। Coorgs were allowed to carry firearms, बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया, समझ गए हो तुम लोग कि पढ़ना कैसे है, है ना, बहुत बढ़िया। एम्बार्क्ड मतलब शुरू, to start, to go on, you know, to start with journey, ऐसा, ठीक है। ओजी दिव्यम कह रहे हैं मैम ब्रेक दो फिर बताएँगे। नो, देखो बता दिया बच्चों ने, ब्रेक की जरूरत ही नहीं है, ब्रेक की जरूरत ही नहीं है इन बच्चों को, देखो कितने actively, very good very good, ठीक है, ओके, हाँ बहुत बढ़िया। प्रांजोल जो है वो असम से ही बिलोंग करता था, ठीक है। इतना लंबा नहीं लिखते, सीधा यहाँ पर असम लिख देते हैं ताकि इजी रहे। तो प्रांजोल जो है वो ऑलरेडी असम से था, क्लियर। और राजवीर पहली बार वहां जा रहा था, तो ऑब्वियस सी बात है कौन ज्यादा एक्साइटेड होगा, राजवीर एकदम पागल हुआ पड़ा था कि अरे वाह मुझे असम देखने मिलेगा, है ना। और रास्ते में ट्रेन से जब वो लोग जा रहे थे, उनकी छुट्टियां पड़ी थी, एक टी वेंडर, एक चाय बेचने वाला उन्हें मिल जाता है और दोनों ही मस्त चाय एकदम इंजॉय करते हुए जाते हैं। अब राजवीर क्योंकि पहली बार असम जा रहा था, होते हैं ना कुछ होशियार बच्चे जो आपके पेरेंट्स को इंप्रेस करेंगे और आपको बिल्कुल ऐसा दिखाएँगे कि आप बुद्धू, आपको कुछ नहीं पता, है ना। तो ऐसा ही कुछ राजवीर यहाँ कर रहा था। ऑल्दो वो दोनों अकेले थे यहाँ पर, पापा उनके साथ अभी नहीं थे। तो राजवीर प्रांजोल को अपने फैक्ट्स बता रहा था कि भाई देख मैं पूरा स्टडी करके आया हूँ, मुझे पता है मैं तेरे घर जा रहा हूं, वहां के बारे में मुझे कुछ चीजें पता है। क्या पता है कि over 800 millions of million cups of tea, tea are consumed daily world wide. <coughs> पूरी दुनिया में कितने, कितनी चाय पी जाती है, 800 मिलियन कप्स पिए जाते हैं।
ठीक है, 800 मिलियन कप्स। ये उसने क्या किया है, एक फैक्ट बता दिया है, मतलब वही होशियारी उसने करनी शुरू कर दी है। इसके बाद जैसे ही वो असम की तरफ बढ़ते हैं, राजवीर बड़ा खुश हो जाता है वहां की लश ग्रीनरी को देखकर, ठीक है। वहां पर पैडी फील्ड्स वो देखता है, कितने सुंदर सुंदर खेत है, इतनी ग्रीनरी है, बहुत सुंदर है सब कुछ। Tea garden stretched as far as the eye could see, दूर दूर तक जहां तक वो देख सकता था टी गार्डन ही टी गार्डन थे, ओके। और वहां पर बहुत सुंदर सुंदर ट्रीज देखने मिले। अब यहां से राजवीर हमें इंपॉर्टेंट बात क्या बताता है, वो प्रांजोल को बोलता है कि देखो मैं तुमको ना दो लेजेंड्स बताऊंगा। क्या थे वो दो लेजेंड्स, क्या थे वो लेजेंड्स? देखो, अ, टी के ओरिजिन को लेकर कि चाइनीज लेजेंड था, ओके एक ई एक्स्ट्रा हो गया यहाँ पर। चाइनीज लेजेंड कहता था, चाइनीज की एक, चाइना की एक स्टोरी थी कि भाई एक बार क्या हुआ कि बॉइलिंग वाटर में कुछ पत्ते एक्सीडेंटली गिर गए, जिसकी वजह से वहां के जो किंग थे उन्होंने उसको टेस्ट किया, उन्हें टेस्ट बहुत अच्छा लगा और वहां से वो जो पत्ते थे वो पता चला कि टी लीव्स थे, राइट। तो ये आपका चाइनीज लेजेंड था। इंडियन लेजेंड क्या था भाई, इंडियन लेजेंड क्या फीचर कर रहा था कि एक बुद्धिस्ट मंक थे बोधि धर्म, ठीक है। अब उनको करना था मेडिटेशन, उनको आने लगी थी नींद, उन्होंने अपनी आईलिड काटी, ऐसे फेंकी और उसमें से टी, टी लीव्स उग गए, ठीक है। अपनी ली, अपनी नींद को उन्होंने बैनिश कर दिया, खत्म कर दी कि अब नींद ही नहीं आएगी। लेकिन उस आईलिड से क्या हुआ, टी प्लांट ग्रो कर गया। तो ये दोनों लेजेंड्स आपको याद रखना है, ठीक है। जो टी का ओरिजिनेशन है, आई मीन टी जो ओरिजिनेट हुआ है वो कहां से हुआ है, चाइना से हुआ है, ठीक है। क्लियर? बहुत ही, अ, वियर्ड तरीका है, मतलब लेजेंड्स, लेजेंड्स होते ही ऐसे हैं कि जरूरी नहीं है कि लेजेंड कोई सच हो, ठीक है। लेजेंड का मतलब ही यही है कि कोई चीज जब जरूरी नहीं है कि सच हो, ठीक है। हनी को बनाती है bee, Assam is famous for tea. बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, ठीक है, क्लियर है। अब राजवीर आगे बताता है कि भैया टी सबसे ज्यादा कहां पी जाती है, चाइना में, इन अराउंड 2700 बीसी। ये जरूरी नहीं है उतना। यूरोपियंस भी टी को एडमायर करते थे, लेकिन उनका मेन रीजन क्या था टी के पीछे, क्या था कि भाई मेडिसिनल पर्पस, दवाई के लिए, दवाइयों के लिए था। आपको कई बार ना, अ, ट्रू फॉल्स में ये क्वेश्चन पूछ लेते हैं आपके एक्सट्रैक्ट बेस्ड में कि भाई लिखा होगा कि यूरोपियन का जो इंट्रोडक्शन था इन द सिक्सटीन सेंचुरी, टी का जो इंट्रोडक्शन था it was primarily for a beverage, to use tea as a beverage. तो बताओ ये गलत होगा या ट्रू होगा? सपोज क्वेश्चन ऐसा आ गया, Europeans used tea as a beverage. Beverage समझते हो? ट्रू या फॉल्स? अगर यहाँ पर लिख दे ट्रू या यहाँ पर लिख दे फॉल्स, क्या होता है बेवरेज? बेवरेज होता है जब नॉर्मल आप अपना चिप्स और मतलब जैसे कोई गेस्ट आ गए तो आप उनको टी कॉफी पूछते हो, इट्स लाइक दैट, है ना, रिफ्रेशमेंट के लिए आपको देते हैं। तो बेवरेज के लिए यूज करते थे क्या? ट्रू या फॉल्स? नहीं करते थे ना, तो ये आपका फॉल्स स्टेटमेंट हो गया। तो इस तरीके के क्वेश्चन आ जाएँगे, इसीलिए ये इंपॉर्टेंट है। तो यूरोपियंस ने मेडिसिनल पर्पस के लिए <coughs> सिर्फ और सिर्फ दवाई के पर्पस के लिए इसे यूज किया था, समझ गए। The Chinese roots reflected in words like chai and चीनी। और क्यों ही बोल रहे हैं कि चाइनी, अ, जो चाय का कॉन्सेप्ट है, टी का जो कॉन्सेप्ट है, वो कहाँ से आया है? वो आया है चाय वर्ड से और चीनी वर्ड से। और इससे मुझे याद आया कि मुझे चाय नहीं मिली है। ओके, चलो आगे बढ़ते हैं। डी बोर्डिंग एट मरियानी जंक्शन, और फाइनली वो लोग उतरते हैं कहाँ? मरियानी जंक्शन पर। They were driven to Dhekiabari tea estate, ठीक है, वहाँ से उनको कहाँ पहुँचाया जाता है? टी एस्टेट, जिसका नाम है ढेकियाबाड़ी। कहने का मतलब यह है कि पूरा का पूरा एक एरिया होता है जहाँ पर प्रॉपर टी प्लांटेशन की जाती है, ठीक है, clear. Acres of tea bushes flanked the road, मतलब कि हर तरफ, दोनों तरफ आपको बहुत सारे टी बुशेस यहाँ देखने मिलेंगे। और विमेन जो है वो डिलीजेंटली क्या कर रही है? फ्रेश टी लीव्स को प्लक कर रही हैं। डिलीजेंटली एक एडवर्ब है, और यहाँ पर जो वर्ड है ना डिलीजेंट, इसका मतलब है डिलीजेंट इंसान कौन होता है? डिलीजेंट इंसान कौन होता है? एक हार्ड वर्किंग पर्सन को हम बोलते हैं कि भाई वो बहुत ही डिलीजेंट है, ठीक है। तो बड़ी मेहनत से वो लोग काम कर रहे थे। हाँ, चाय भाई, चाय वाले भैया को बुलवा दो तुम लोग please. They met Pranjol's father at the estate, और वो कहाँ मिलते हैं प्रांजोल के फादर से? टी एस्टेट पर, ठीक है, स्प्राउटिंग सीजन में ही, मई टू जुलाई के टाइम पर, जो कि बेस्ट माना जाता है टी के लिए। ओके, देन राजवीर जो है यहाँ पर बिल्कुल हीरो बनने की कोशिश, मतलब मैं अगर यहाँ पर प्रांजोल की जगह होती तो वहीं उसे राजवीर को बोलती तू जा ट्रेन पकड़ और घर जा वापस। क्यों? क्योंकि राजवीर ने यहाँ पर भी प्रांजोल के फादर को फुल ऑन इंप्रेस कर दिया, क्योंकि उसको कहीं ज्यादा नॉलेज थी टी प्लांटेशन की। क्योंकि देखो अपनी रिसर्च करके आया था, और कुछ लोग बहुत क्यूरियस भी होते हैं नई नई चीजों को जानने में, समझने में। So expressing eagerness to learn more, तो वो क्या कर रहा था, अपनी ईगरनेस दिखा रहा था, क्यूरियोसिटी दिखा रहा था, उसको जानना था बहुत कुछ। तो जब कोई चीज जानने के आप इच्छुक होते हो तो खुद भी बहुत रिसर्च करके आते हो, ठीक है, ओके, समझ गए। हम्म, लव फॉर असम, अब यहाँ पर राजवीर का कैरेक्टर स्केच आप कर सकते हो अगर आ गया क्वेश्चन में, तो राजवीर को पढ़ना पसंद था, ये हमें कैसे पता, वो अपनी बुक्स पढ़ रहा था, ठीक है, ट्रेन में जाते हुए, और उसको काफी चीजें पहले से पता थी जो उसने नहीं भी देखी थी। He shared tea drinking facts from his readings with his classmate Pranjol, ठीक है, and they both attended a school in Delhi, दोनों ही स्कूल में पढ़ते थे और बहुत एक्साइटेड था वो प्रांजोल के साथ असम के टी एस्टेट जाने में। Rajveer accepted Pranjol's invitation for summer vacation, और उसने एक्सेप्ट भी किया राजवीर ने आ, कि भाई ठीक है मैं चलूँगा तुम्हारे साथ तुम्हारे घर। ही सरप्राइज्ड प्रांजोल्स फादर, और उसकी क्यूरियोसिटी आगे दिखती है जब वो उसके फादर को भी सरप्राइज कर देता है अपनी डीप टी नॉलेज को लेकर, ठीक है। अब वैसे तो देखो राजवीर कभी असम गया नहीं था, प्रांजोल का घर था, प्रांजोल इंटरेस्टेड नहीं था, वो डिसइंटरेस्टेड था। वाई? बिकॉज प्रांजोल तो ऑलरेडी वहीं पला बड़ा है, है ना, वो वहीं पैदा हुआ है, उसको कोई मजा नहीं आ रहा था। क्लियर? ये सब चीजें बार बार सुनने में। लेकिन राजवीर वाज एक्साइटेड, तो क्या शो करता है कि उसको काफी चीजों का नॉलेज था पहले से, और राजवीर ने वहाँ के ब्यूटी को भी अप्रिशिएट किया और अपनी लाइकिंग दिखाई अपने विजिट के टाइम पर, ठीक है। क्लियर? तुम लोग भी ऐसा कुछ प्लान करना, अपने अपने फ्रेंड्स के गाँव जाओ, एक दूसरे का कल्चर देखो। अब प्रांजोल पर बात करें तो देखो प्रांजोल हमें उतना एक्साइटेड नजर नहीं आया, वो असम में ही रहा, रहता था, वही वहीं पैदा हुआ था, आई मीन वहीं उसका होम टाउन था, पैदा हुआ था, तो ये एक्सप्लिसिटली कहीं चैप्टर में लिखा नहीं है। उसके फादर का पूरा का पूरा यहाँ पर ढेकियाबारी टी एस्टेट था, पूरा बिजनेस था, है ना। Despite this he studied with Rajveer in Delhi, लेकिन फिर भी यहाँ छोड़कर वो दिल्ली पढ़ने गया था, और उसने वो बहुत ही अच्छा फ्रेंड की भाई उसने राजवीर को इनवाइट किया समर वेकेशन में, और उसको भी डिटेक्टिव स्टोरीज पढ़ना पसंद था, ठीक है। क्लियर है? Yes, he was a curious person, absolutely. ये सब वर्ड्स तुम ऐड कर सकते हो, ठीक है। डन है, डन है। बस एक मिनट का पानी ब्रेक ले रही हूं मैं, एक मिनट का पानी ब्रेक। ओके, हाँ उत्तराखंड वाले यूके लिखो, मैं कहाँ लिखूं, बोर्ड पे लिखूं? Ma'am please tell me, don't ignore, six marks के लिए one page answer is enough. तुम लोग अपने आंसर्स को पेज से क्यों गिनते हो यार, वर्ड लिमिट रखो ना। देखो मान लो कि अगर तुम्हारी राइटिंग इतनी बड़ी बड़ी है तो एक वर्ड तुम इतने में लिख रहे हो, तो ऐसे तो सिर्फ पाँच वर्ड्स लिख पाओगे, तो उससे कैसे जज करते हो? ये भी मैं यहाँ से कैसे बता दूँ? एक पेज तो कई बार जिसकी राइटिंग बहुत कॉम्पैक्ट है उसके लिए तो यार बहुत ज्यादा है एक पेज, है ना, तो आपकी राइटिंग पे भी तो डिपेंड करेगा।
ओके, चलो चलो आगे बढ़ते हैं। अब आते हैं mijbil the otter पर। तो इस चैप्टर में तुम लोगों ने क्या थीम देखी? देखो मैंने इसीलिए थोड़ा सा चाहती हूँ कि तुम अब सामने से थीम्स फेंको, ताकि साथ में अभी मैंने सारे थीम शुरू के डिस्कस किए। mijbil the otter में आप लोगों ने क्या थीम देखा? क्या थीम देखा? सबसे पहले लव टुवर्ड्स एनिमल, एनिमल्स, ठीक है, बहुत ही सिंपल। उसके बाद, उसके बाद और क्या देखा, और क्या देखा? इसका पीडीएफ सेशन ओवर होने के बाद मिलेगा। नो किटकैट ब्रेक। चलो चलो अभी आगे के चैप्टर्स इजी हैं, आगे के चैप्टर्स इजी हैं। Love from Coorg, very good Divyanshu, very good, है ना। यही सेम चीज है, रिलेशनशिप बिटवीन, अब मैं चाहूँ तो शॉर्ट में लिख सकती हूँ बट नहीं लिख रही हूँ, between a pet and his या इट्स, जो मर्जी लिखना है, हिज ओनर, ठीक है, okay, very good, very good, compassion, care, very good. तो ये सारा, हाँ ठीक है, वेरी गुड, क्लियर। तो ये सारा एनिमल लव और ये सारी चीजें कवर करता है mijbil the otter. अब इस चैप्टर में आप, ये जो चैप्टर है वो गेविन मैक्सवेल ने ही लिखा हुआ है। अब वो क्या बताते हैं अपने बारे में कि भाई मैं एक कॉटेज में रहता था कैमस फियार्ना में, ठीक है, और वो कहाँ था? स्कॉटलैंड में, राइट। अब उन्होंने अपने इस पूरे चैप्टर में क्या बताया, कैसे उनके लिए एक लाइफ चेंजिंग इंसिडेंट हो गया जब उन्होंने ऑटर को एज अ पेट पालना शुरू किया, है ना। सारे पेट लवर्स जल्दी से अटेंडेंस दे दो मुझे कमेंट्स में, बहुत ही अच्छा और क्यूट सा चैप्टर है ये। तो 1956 में जब एक ट्रिप पर गए थे सदर्न इराक, कौन गए थे, कौन गए थे? ऑब्वियसली मैक्सवेल, ठीक है, वो सदर्न इराक गए थे। उन्होंने ठाना कि वो, वो ऑटर को एज अ पेट पालेंगे। तो वहाँ पर ऑथर को देखो, उन्होंने सोच लिया कि यार एक काम करता हूँ, मैं एक ऑटर इस बार पाल लेता हूँ। इससे पहले उनका एक पेट डॉग था जिसकी डेथ हो गई थी, और अब वो नहीं चाहते थे कि वो वही सेम दुख एक्सप्रेस करे, फील करे जो उन्होंने अपने उस पेट डॉग की डेथ पर फील किया, राइट। तो उन्होंने सोचा चलिए यार एक इस बार ऑटर पाल के देखता हूँ, ये एक्सपेरिमेंट करके देखता हूँ, ठीक है। तो उन्होंने अपने एक फ्रेंड से इस बारे में डिस्कशन किया और उसके फ्रेंड ने सजेस्ट किया कि देखो भाई टिग्रिस मार्शेस जो है बेस्ट है, क्योंकि यहाँ पर तुमको ऑटर जो है वो अच्छी क्वांटिटी में मिल जाएँगे, ठीक है, अच्छी क्वांटिटी में मिल जाएँगे, जितने मस्कीटोज होते हैं ना ऐसे तुम्हें वहाँ मिलेंगे टिग्रिस मार्शेस में। क्यों? क्योंकि ऑटर्स जो है वो पानी में रहना पसंद करते हैं, राइट, और इसीलिए जो मार्शेस है उधर ही आपको ऑटर सबसे ज्यादा मिलेंगे। अब यहाँ से वो बसरा जाते हैं, कॉन्सुलेट जनरल, आ, इनके पास इनका कुछ ऑफिशियल पर्पस था, कुछ काम था अपनी मेल वगैरह का रिप्लाई के लिए। वहाँ से मेल रिसीव करते हुए किसी तरह फाइनली सारी मुसीबतों के बाद जब उनको मेल मिली तो उन्हें मिलता है एक सरप्राइज, और उस सरप्राइज में क्या था, एक ऑटर जिसका नाम था मिजबिल, ठीक है, ओके।
समझ गए, राइट। अब जैसे ही उस सैक को उन्होंने ओपन किया तो उसमें से जो एनिमल निकला, उन्होंने अपने उस पर्टिकुलर फीलिंग को एक्सप्रेस करने के लिए क्या फ्रेजेस यूज किए हैं, a thraldom to otters, otter fixation, ये सब कुछ उन्होंने लिखा है कि भाई मेरे लिए तो ये एक अटैचमेंट है, ऑटर फिक्सेशन है। क्या समझाने के लिए? ताकि वो अपनी फीलिंग्स एक्सप्रेस कर सके ऑटर की तरफ, ठीक है, ओके, समझ गए। तो ही फेल्ट कि जो ऑटर फिक्सेशन है, ऑटर फिक्सेशन क्या होता है, ये एक स्ट्रॉन्ग अटैचमेंट है जो मेरा ऑटर की तरफ है, वो सिर्फ और सिर्फ वही लोग समझ सकते हैं जिन्होंने कभी भी एक ऑटर पाला हो। इट्स लाइक देखो, बहुत से लोग होते हैं जिनको डॉग्स एज अ पेट बहुत पसंद है, ठीक है, और उनकी फीलिंग, उनका अटैचमेंट टुवर्ड्स डॉग वही लोग ज्यादा समझ सकते हैं जिनके पास एक पेट होता है डॉग, ठीक है। तो ये यहाँ पर सेम चीज कन्वे की है मैक्सवेल ने। क्लियर? अब आगे बढ़ते हैं। शुरू में तो देखो मिजबिल जो है, नए नए जैसे छोटे छोटे बच्चे आते हैं घर में, शुरू में लगता है यार बड़ा शांत है, ये तो बिल्कुल भी, अ, शोर नहीं करता। फिर उनके पेरेंट्स बोलते हैं अभी रुको रुको, एक दो घंटे बाद फिर पता चलेगा। तो यहाँ पर सेम चीज हुई, शुरू में तो भाई मैक्सवेल अलूफ एंड इनडिफरेंट रहने लगा, ठीक है। Remember this word, remember this phrase, aloof and indifferent, ठीक है। शुरू में वो बहुत दूर दूर रहने लगा था, लेकिन कुछ दिनों बाद वो कंफर्टेबल हो गया हमारे मैक्सवेल के साथ, ठीक है। अब ऑटर जो है उसको बड़ा मजा आता था पानी में। ऑटर्स जो होते हैं वो वाटर लवर होते हैं, ओके, ठीक है। बहुत ही पानी उनको ज्यादा पसंद होता है, प्लेफुल वो बहुत हो जाते हैं। अगर उन्हें कहीं पर भी पानी में, पानी का थोड़ा सा भी यू नो स्टैटिक नहीं होना चाहिए, स्टिल नहीं होना चाहिए, मूवमेंट में रहना चाहिए पानी, ठीक है। और उन्होंने धीरे धीरे, ऑटर ने सोचो अपने ही, अ, क्यूरियोसिटी के चलते पानी का नल खोलना भी सीख लिया था। He spent time playing with a rubber ball, और वो किससे खेलता रहता था, कभी रबर बॉल से, कभी मार्बल, मार्बल से, जिससे कि पता चलता था कि काफी फन लविंग नेचर है इस ऑटर का, ठीक है। वेरी गुड। सर्दी को कहते हैं, क्या लिख रहे हो तुम ये, सर्दी को कहते हैं विंटर, हमारा पेट है mijbil the otter. Yes, very good. हाँ अनुपमा, ये हम लोग कह सकते हैं kind and generous, very good very good. किसको? मैक्सवेल को, ठीक है, ठीक है, बहुत बढ़िया। चलो, water must be kept on the move, पानी हमेशा मूवमेंट में रहना चाहिए, ठीक है, कुछ ना कुछ होते ही रहना चाहिए। अगर वो स्टैटिक होगा, अगर वो स्टिल रहेगा तो भैया उसको गुस्सा आ जाता है, वो प्रवोक हो जाता है कि यार ये स्टिल कैसे है, ये स्टिल कैसे है, ये, ये टिका हुआ क्यों है, पानी गिर क्यों नहीं रहा, ठीक है। हाउएवर ऑथर फेस्ड चैलेंजेस, ठीक है, ऑथर को बड़ी प्रॉब्लम आई जब उनको अपने घर ले जाना पड़ा था मिजबिल को, अब वहीं तो नहीं रहेंगे वो, है ना, अपने घर भी जाना है, तब प्रॉब्लम आई। लेकिन ऑथर ने जिस तरह से सारी प्रॉब्लम्स, सारे एफर्ट्स उठाए, ठीक है, सारे एफर्ट्स उठाए और किसी तरह उनको कहाँ पहुँचाया, कैमसफियारना, वो क्या दिखाता है, वो उनका लव दिखाता है, कंपैशन दिखाता है, केयर दिखाता है टुवर्ड्स दी ऑटर, ठीक है, otter in water, yes rhyme कर रहा है ना, ठीक है। हाँ, I didn't like taking quarter, Mijbil like playing with water, क्या बात है। कोई बात नहीं साइपर, थोड़ा सा और वेट कर लो, हम आज फर्स्ट फ्लाइट खत्म करके ही जाएँगे, ठीक है। ऐसे डिटर्मिन्ड रहो एकदम, ऐसे जोश एक बार बना लो तो कैसे तुम लोग सोच रहे हो कि नहीं हो पाएगा, ये हो जाएगा, हो जाएगा। साथ में हम लोग देखो, मैं तुम्हें लॉन्ग आंसर्स के लिए भी तैयार कर रही हूँ ना, लॉन्ग आंसर्स भी साथ साथ अटेम्प्ट हो जाएँगे <coughs> अगर पता चल जाएगा। अलूफ का मतलब होता है दूर दूर, ठीक है, ओके। अब क्या क्या प्रॉब्लम्स झेलनी पड़ी वो देखो यहाँ पर। ब्रिटिश एयरलाइंस ने तो बोल दिया कि हमारे में आप एनिमल्स को नहीं ले जा सकते, तो मैक्सवेल ने अपना एक्स्ट्रा पैसा खर्च किया, उन्होंने दो रूट से फ्लाइट बुक की। उन्होंने बोला कि ठीक है भाई ऐसा नहीं है तो पहले मैं पेरिस जाऊँगा, फिर वहाँ से दूसरी एयरलाइन पकड़ूँगा और तब लंदन पहुंचूँगा, ठीक है। लेकिन एक कंडीशन उस फ्लाइट ने दे दी कि भाई मिज क्योंकि एक एनिमल है तो उसको क्या करना पड़ेगा, एक बॉक्स में पैक करना पड़ेगा जिसका कि कितना लिमिट दिया है, 18 इंचेस स्क्वायर एरिया से ज्यादा नहीं होना चाहिए। सो, उसको इंग्लैंड उस बॉक्स में पहुँचाया गया और वो बॉक्स कहाँ होना चाहिए, मैक्सवेल के पैरों के नीचे, राइट। अब उस प्रॉब्लम क्या आई बॉक्स में, उस बॉक्स में ना लाइनिंग थी मेटल शीट की, ठीक है। तो मैक्सवेल ने सोचा कि चलो यार अभी इसको लंबा ट्रैवल करना है, थोड़ा सा ये अपने एनवायरनमेंट से हैबिचुअल हो जाए, इसी के लिए मैं इसको क्या करता हूँ, इस बॉक्स में एक घंटे के लिए रख देता हूँ, ठीक है। और वो उठ के चला जाता है for lunch, okay, for having his meal. लेकिन जब वो वापस आता है तो क्या देखता है कि पूरा का पूरा बॉक्स जो है वो, uh, it was spread with blood. क्यों? क्योंकि Midge didn't find it comfortable to be there. Midge को वो जगह कंफर्टेबल नहीं लग रही थी तो उसने वहाँ से निकलने की कोशिश की और कांस्टेंट मूवमेंट की वजह से, अपने एस्केप की वजह से उसने खुद को चोट पहुँचा ली। और इसको डिस्क्राइब किया है ऑथर ने एन अपॉलिंग स्पेक्टिकल। इसका क्या मतलब है अपॉलिंग स्पेक्टिकल का, कि भाई बहुत ही शॉकिंग व्यू था ये, ठीक है। ऑब्वियस सी बात है, अगर किसी को चोट लगे तुम सामने देखोगे, तुम थोड़ी बोलोगे अरे वाह वाह कितना सुंदर व्यू है, ये थोड़ी कुर्ग है, है ना, ये चोट लगी है किसी को, तो यहाँ पर हम बोलेंगे अपॉलिंग स्पेक्टिकल, ठीक है। अगर ऐसा आता है एक्सप्लेन how, uh, ये या जो भी आप पूछ रहे हो कि explain that how otter love to play in water, अगर ये लिखना है तो आप वो सारी चीजें जो मैंने पीछे वाली स्लाइड में आपको बताई कि क्या, कि भाई किस तरह से वो टैप खोलना सीखता है, कैसे वो पानी में रब, रबर बॉल से खेलता है, उसको स्प्लैशिंग बहुत पसंद थी, स्टिल वाटर उसे पसंद नहीं था, ये सब आप लिखोगे, ठीक है, ओके। अब जैसे ही यहाँ पर मिजबिल को देखा इस कंडीशन में मैक्सवेल ने, तो पहला रिएक्शन उनका क्या था, उनका ये था कि उन्होंने ये नहीं सोचा कि यार अब मैं क्या करूँ, मेरी फ्लाइट लेट हो रही है, मेरे पैसों का नुकसान हो रहा है, नहीं, उन्होंने सारा का सारा वो शार्प एजेस वहाँ से हटाया, मिजबिल को बचाने में हेल्प की, अदरवाइज वो बेहोश हो जाता, है ना, ठीक है। ये क्या दिखाता है, ये क्या दिखाता है मैक्सवेल के नेचर के बारे में, उसका कंपैशनेट नेचर। तो आप ये चीजें लिखोगे, अगर क्वेश्चन आ जाता है कि भैया कैसे पता कि मैक्सवेल कंपैशनेट था, लविंग था, केयरिंग था, तो आपको ये इंसिडेंट्स मेंशन करने पड़ेंगे, ठीक है, आपको लिखना पड़ेगा। Okay, rushing to catch the flight, अब लेट भी हो रहा था भाई, पहुँचना भी है, तो दोनों किसी तरह पहुँचते हैं फ्लाइट तक, और वहाँ पर उनको एयर होस्टेस मिल जाती है एकदम अच्छी, बहुत ही प्यारी सी। उसको कैसे डिफाइन किया मैक्सवेल ने कि she was the very queen of her kind, कि भाई अपने जैसी वो ओरिजिनल वही थी, बेस्ट थी, बहुत ही काइंड थी। उसको मैंने पूरी बात बताई, उसने मुझे अलाउ कर दिया ऑटर को मेरी गोद में रखने का, लेकिन मिजबिल तो एक एनिमल था, वो कहाँ रुकने वाला था। उसने क्या किया, मिजबिल थोड़ी देर में वहाँ से डिसअपियर हो गया, ठीक है, बॉक्स से बाहर भाग गया। And there were squawks and shrieks, मतलब पूरी तरह से केओस मच गया, ठीक है, प्लेन में। But the air hostess helped him to find out Midge. तो यहाँ से क्वेश्चन क्या बन जाता है, why Maxwell admired the air hostess, क्यों एडमायर किया, क्यों उसको वो पसंद आ गई थी, क्या रीजन था, तो आप ये रीजन डाल सकते हो। She was a very queen of her heart, ठीक है, क्वीन ऑफ हर काइंड, ये भी आ जाता है। Why did Maxwell से she was the very queen of her kind, तो आप इलेबोरेट करोगे क्यों, क्योंकि she allowed the narrator to place the otter on his lap, she was understanding, she understood the entire situation which Maxwell described to her. समझ गए, ठीक है, क्लियर है, क्लियर है, वेरी गुड, बहुत इंपॉर्टेंट है। इसके बाद लंदन में भी क्या था, जब लंदन पहुँचे तो वहाँ भी लोगों को बड़ा स्ट्रगल हो रहा था ऑटर को पहचानने में, अलग-अलग गेसेस वो मार रहे थे। कोई बोलता था भाई ये बेबी सील है, कोई बोलता था ये स्क्विरल है, कोई बोलता था ये वॉलरस है, कोई बोलता था हिप्पो है। इस तरह से अलग-अलग जानवर सबने गेस किए, लेकिन कोई ये नहीं बता पाया कि ये एक ऑटर है, ठीक है। और एक बहुत ही फनी इंसिडेंट भी उन्होंने फर्दर दिखाया लास्ट में कि कैसे जो लेबरर था उसको तो समझ ही नहीं आया, वो अपना सारा काम वाम छोड़ के वहाँ पहुँचे कि भैया ये है क्या। वो ये भी नहीं गेस कर पाया कि ये कोई एनिमल है, उसने सीधा पूछ दिया कि भैया है क्या। ओके, ठीक है, क्लियर है, राइट। तो आपको मैंने ये चैप्टर भी एक्सप्लेन कर दिया। यहाँ से आप गेविन मैक्सवेल का एक पूरा कैरेक्टर स्केच पोर्ट्रे कर सकते हो। इसमें क्या है, ऑब्वियसली उसके काइंड एंड केयरिंग होने के बारे में लिखोगे, उसके कंपैशनेट होने के बारे में लिखोगे। Uh, he was excited to have an otter as a pet. वो कितना एक्साइटेड था ऑटर को एज अ पेट रखने में, कैसे उसने थ्रू आउट स्ट्रगल किया मिजबिल को सेफ रखने में, है ना। And he used his knowledge of animal behaviour, और कहीं ना कहीं देखो वो मिजबिल को ऑब्जर्व कर रहा था, उसने हर चीज जो सीखी, ऐसा थोड़ी था कि उसके पास कोई पास्ट एक्सपीरियंस था ऑटर को पालने का, पहली बार वो ऑटर को पाल रहा था, राइट। और यहाँ पर, अ, उसको हेल्प मिली उसकी ऑब्जर्वेशन की, तभी तो उसने उसको नए घर में पेशेंटली डील किया, नहीं तो कोई भी इरिटेट होकर फेंक देता बाहर, है ना। His love and compassion for Mijbil, ये क्या दिखाता है कि कैसे ह्यूमंस बहुत पॉजिटिवली नेचुरल वर्ल्ड पर इम्पैक्ट डाल सकते हैं। अगर हर इंसान इस तरह से सोचे तो फिर क्या ही प्रॉब्लम है, ठीक है, क्लियर। अ, मिजबिल का अगर आपको कैरेक्टर स्केच लिखना है तो सारा डिटेल यहाँ पर है, ठीक है, ये आप आराम से इसको पढ़ सकते हो क्योंकि मैं ऑलरेडी हर चीज आपको मेंशन कर चुकी हूँ। जिसमें क्या है कि देखो मिजबिल के बारे में दिया हुआ है कि भाई उसको ल्यूट्रोगेल पर्सिपिलाटा मैक्सवेल का नाम दिया गया है, एंड उसको छोटी-छोटी चीजों से खेलना पसंद था, वाटर के साथ उसको खेलना ज्यादा पसंद था। टेल स्लो I am writing, इसमें लिखने का क्या है, ये तो आपको मिलेगा ना, ठीक है, ये तो आपको मिलेगा ना, ठीक है, क्लियर है। अभी बताओ यहाँ से किसी को कोई डाउट है तो पूछो। अभी कोई ब्रेक नहीं यार, जब तक First Flight बुक खत्म नहीं हो जाती मैं यहीं खड़ी हूँ। आज मुझे खत्म करना है आपके साथ First Flight, और वो भी बिना किसी डाउट के। तो डाउट्स पूछो जल्दी से इस चैप्टर के, कुछ है तो पूछो पूछो। तुम्हारा तो वैसे भी ब्रेक लगा है, कुछ नहीं करना, बैठो और आराम से नोट करो, चिल करो जल्दी से, बताओ बताओ। Okay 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 okay, clear है? कोई डाउट है यहाँ पर? कैमेस्फियर ना यार कोई जगह का नाम है, उसको कोई मतलब थोड़ी ना है, ठीक है। ओके, कैरेक्टर स्केच आपसे डायरेक्टली नहीं पूछेंगे, मैंने आपको कैरेक्टर स्केच इसीलिए लिखवाया है, इसीलिए दिखाया है ताकि अगर आपको कहीं पर डायलॉग राइटिंग आ जाए, कोई थीम बेस्ड क्वेश्चन आ जाए, या मान लो जैसे कि आपको जज करने को आ जाए कि भाई बताओ क्या तुम्हें लगता है कि मैक्सवेल जो था वो कंपैशनेट था, केयरफुल था, तो कैसे लिखोगे, है ना। इस पर अगर क्वेश्चन आ जाए तो तुम्हें कहाँ से हेल्प मिलेगी? तुम्हें कैरेक्टर स्केच से तो हेल्प मिलेगी, समझ गए? ठीक है, ओके। हाँ वो मैंने माइक ऑफ किया था, चलो चलो ठीक है, ओके, चलो कोई डाउट नहीं है तो फिर आगे बढ़ते हैं। मैडम राइड्स द बस की तरफ आए, बस में घूम कर आए अब, बताओ। Okay, what game did Midge invent, ये वाला क्वेश्चन भी जरूरी है। इसमें देखो क्या चीजें ऐड करोगे, बताओ बताओ इसका क्या आंसर करोगे। What game did Midge invent, Midge ने क्या क्या गेम्स इन्वेंट किए थे, लिखो यहाँ पर, बताओ जल्दी जल्दी क्या क्या गेम्स इन्वेंट किए थे, जल्दी से बता दो जल्दी से। उसके बाद हम लोग फिर मैडम राइड्स द बस से शुरू करेंगे। एक बार इसका क्वेश्चन, ये वाला क्वेश्चन ले लेते हैं जल्दी से। कौन से कौन से गेम्स उसने इन्वेंट किए थे, इन्वेंट किए थे, जल्दी बताओ।
Okay, suitcase वाला गेम, ओके ठीक है, ओके। पकड़म पकड़ाई रामेश्वरम, सच में, सच में, वेरी गुड, ठीक है। तो आपको मैंने पीछे लिखवाया भी था कि he used to play with juggling, I mean he used to play with marbles, he used to juggle them, ठीक है। तो आप सिंपली भी लिख सकते हो, he used to, uh, play the following games, या अगर पॉइंटर्स में ऑब्वियसली आप नहीं लिखोगे, तो he used to play games with marbles, with Maxwell's suitcase, ठीक है, मैक्सवेल के सूटकेस के साथ भी तो उसने गेम इन्वेंट किया था, राइट, ठीक है, very good, very good. Water, water, हाँ ऑब्वियसली पानी में तो यार वो खेलता ही था ना, वो तो तुम्हें ऐड करना ही पड़ेगा। पबजी खेलता था, अच्छा हाँ, तुम अगर ऑटर पालोगे तो मुझे लगता है तुम पबजी ही खिलाओगे उसे। Very good, he used to play with terrapin shells, बहुत बढ़िया, ठीक है। ये सारी चीजें वो यूज करता था खेलने के लिए, समझ गए, ठीक है। जगलिंग मतलब वही अपने मतलब लेट के बॉल्स को ऐसे जगल, मैं तो अब नहीं कर सकती, वो मैं हाथों से कर सकती हूँ ऐसे, वो वैसे ही लेट के करता था। पिंग पोंग बॉल्स हो गए, राइट, डन। चलो अब आ जाते हैं मैडम राइड्स द बस की तरफ। अब इसमें क्या है, इसमें आपने किसके बारे में पढ़ा, इसमें आपने पढ़ा वली के बारे में, ठीक है। इसमें आपने क्या देखा, अगेन काफी चैप्टर में हम लोग सिमिलर चीजें देख रहे हैं। आप देखोगे curiosity as a theme, right, कि कैसे वली जो है वो इतनी क्यूरियस नेचर की है, कैसे वो देखो छोटी सी बच्ची वो बस में ट्रैवल करने का उसने डिसाइड कर लिया है ना, उसके लिए कहीं ना कहीं वो बस एक एस्केप बन, एस्केप नहीं बोलूँगी, एक ब्रिज बन जाता है उसके लिमिटेड स्पेस में और जिस दुनिया में वो जाना चाहती है, जो वो देखना चाहती है, राइट। तो ये आपका इस चैप्टर में एक प्रोमिनेंट एस्पेक्ट है। अब इसके बाद और क्या चीजें आपने देखी हैं मैडम राइड्स द बस में, और क्या थीम है, और क्या थीम है बताओ जल्दी से। वेरी गुड, वेरी, वेरी गुड, कि मेटिकुलस प्लानिंग का क्या रोल होता है, बहुत बढ़िया है ना। मेटिकुलस प्लानिंग, मेटिकुलस का मतलब क्या होता है, जब आप एकदम स्ट्रैटेजी से कोई चीज प्लान करते हो, है ना, आप एकदम ए टू जी सारा कुछ प्लान करके चलते हो, तो वही वली ने किया था। वेरी गुड, माइंडसेट, कि भाई आपका माइंडसेट होना चाहिए एकदम वैसा, positive and strong, right, positive and strong mindset, absolutely absolutely. Adventure, बहुत बढ़िया, एडवेंचर एज अ थीम, शाबाश, ठीक है। तो इसमें आपके ये सारे के सारी चीजें, very good, desire to, uh, experience new things, बहुत बढ़िया, ठीक है। अब ये जो स्टोरी है ये एक 8 साल की तमिल बच्ची वली की है। She was curious, lonely and fascinated by the outside world. Lonely क्यों बोला है? क्योंकि, अ, उसके कोई ऐसे फ्रेंड्स थे नहीं, उसको उनके गेम्स में ज्यादा इंटरेस्ट आता नहीं था, उसको बाहर की दुनिया की तरफ अट्रैक्शन था कि भाई लोग जो घर के बाहर बस से जा रहे हैं ये जा कहाँ रहे हैं, है ना, ठीक है। उसके कोई फ्रेंड्स नहीं थे। शी डे ड्रीम्ड, वो क्या फैंटेसाइज करती थी कि भाई मैं बस में ट्रैवल करूँ। यूजुअली वो द-, दरवाजे पर खड़ी रहती थी, लोगों को, अ, बसेस में से चढ़ते उतरते देखती थी। And she wished to experience, उसको भी जाना था भाई बस राइड में, उसको भी ये फील करना था। सबकी अपनी अपनी इच्छाएँ होती है भाई, किसी को प्लेन में ट्रैवल करना होता है पहली बार, किसी को ट्रेन में ट्र-, ट्रा-, ट्रैवल करना है, किसी को सोलो ट्रैवल करना है, किसी को ग्रुप ट्रैवल करना है, और ये सारी चीजें। It passed through her street each hour, वो जो बस थी ना उसकी गली से हर घंटे गुजरती थी। एक बार वो टाउन जाती थी, फिर टाउन से वापस आती थी। बड़ी फैसिनेटेड थी वो इस तरह, ठीक है, ओके। अब वली ने पूरा डिटेल, ऐसा नहीं था कि मन किया और रोती हुई चली गई, मैं जा रही हूँ घर से बस में चढ़ गई, ऐसा नहीं था। पूरा का पूरा उसने प्लान किया अपनी बस जर्नी को लेकर। उसने बड़ा ध्यान से कॉन्वर्सेशन सुनी, कहाँ से उसने डिटेल्स निकाली, यूट्यूब नहीं किया, गूगल नहीं किया, उसने क्या किया, उसने लोगों को बात करते हुए सुना और जो लोग उस बस में रोज ट्रैवल करते थे उनकी बातचीत सुनी कि यार ये बात क्या कर रहे हैं। फर्स्ट हैंड एक्सपीरियंस उसने गेन किया है, राइट। शी डिस्कवर्ड, उसने ये भी डिस्कवर किया कि बस जो है वो 6 माइल्स तक जाती है, नियरेस्ट टाउन जो है वहां का, 30 पैसे का फेयर है उसका, ठीक है, 30 पैसे जाने के लगेंगे। फिर उसने क्या किया, अराउंड 60 पैसे जमा करने शुरू किए। देखो कैलकुलेशन भी कर ली, 30 पैसे जाने में, 30 पैसे वापस आने में, राइट, ठीक है। द ट्रिप टुक 45 मिनट्स, और ट्रिप में कितना टाइम लगा उसको टोटल, उसने देखा कि भैया 45 मिनट्स की ट्रिप है मेरी, राइट। तो सारा कुछ उसने प्लान कर लिया। अब पूरी चीजें प्लान करने के बाद उसने बस पकड़ी 1 बजे की, ठीक है, और ये बहुत सही टाइम उसने चूज किया। क्यों? क्योंकि उसकी मदर इस टाइम पर नैप ले रही थी, सो रही थी, आराम कर रही थी, ठीक है, क्लियर। उसके बाद, उसके बाद अब कंडक्टर का रोल इसमें आता है। कंडक्टर जो था लकीली बहुत ही जॉली पर्सन था, बहुत अच्छा इंसान था, फनी एंड फ्रेंडली, और वो वली को मैडम बोलता है। क्यों? उसको टीज करने के लिए, ठीक है, टीज करने के लिए रीजन, क्योंकि वली का जो लेडी लाइक बिहेवियर था बस वो उसी को थोड़ा सा फन वे में प्रेजेंट कर रहा था कि एक छोटी सी 8 साल की बच्ची और ऐसे दिखा रही है जैसे पता नहीं कितनी 28 साल की है, like that, okay. So despite his offers of assistance, बहुत बार उसने बोला कि मैं हेल्प कर दूं, मैं ऊपर चढ़ा दूं, मैं आपकी इस तरह से हेल्प कर दूं, वली जो थी वो एकदम कॉन्फिडेंटली उसको बोल रही थी नहीं, और ऐसा नहीं कि रूड होकर, पोलाइटली डिक्लाइन कि आई हैंडल, ठीक है, मैं खुद कर लूंगी, मैं बच्ची नहीं हूँ, ठीक है, I am not a kid any more, I have my own money, मेरे पास खुद मेरे पैसे हैं टिकट के, फेयर के, राइट। तो इससे क्या दिखता है वली का इंडिपेंडेंस, और उसका जो प्रॉम्प्ट और असर्टिव रिस्पॉन्स था, एकदम क्विक क्विक रिस्पॉन्स दे रही थी, वो कंफ्यूज्ड भी नहीं लग रही थी, बिल्कुल भी कंफ्यूज्ड नहीं लग रही थी। कंडक्टर की इंक्वायरीज, जब कंडक्टर उससे जो भी पूछता था कंफ्यूज नहीं लग रही थी, एकदम कॉन्फिडेंटली आंसर कर रही थी, जिससे कि उसने उसको मैडम बोलकर चढ़ाना शुरू कर दिया। तो ये वाला आंस-, ये वाला जो पार्ट है ये आप यूज कर सकते हो उस क्वेश्चन में कि भाई why did the conductor call her madam, ठीक है, ओके। इसके बाद वली जो है वो बस के बाहर देख रही थी, उसे कभी क्या ना, उसे वहां से बहुत सारी चीजें दिखी, ठीक है, कनाल उसने देखी, पाम ट्रीज उसने देखा, माउंटेन्स, ब्लू स्काई, सब कुछ वो ऑब्जर्व कर रही थी, ठीक है। Then she met a lot of new people in the bus, बहुत सारे लोगों से वो बस में मिली। She got annoyed, बहुत चिढ़ गई जब एक एल्डरली मैन ने उसको बच्चा बोला। बच्चा नहीं बोलने का वली को, बच्चा नहीं है वो, ठीक है। उसको वो बड़ी, अ, लेडी भी पसंद नहीं आई जिसका अपीयरेंस बहुत शैबी था। शैबी का मतलब क्या होता है, अनटाइडी, दिखने में अच्छा अपीयरेंस नहीं था, और वो उनसे बात भी करना नहीं चाह रही थी। क्यों, उसका रीजन क्या था, उनके ईयरलोब्स में बहुत बड़े-बड़े होल्स थे, ठीक है, पियर्सिंग्स होंगी उनकी मे बी, और बहुत ही अगली इयररिंग्स उन्होंने पहने हुए थे। इसके साथ ही वो बीटल नट्स भी चबा रही थी, जिसे देखकर वल्ली को बिल्कुल अच्छा नहीं लग रहा था, क्योंकि उस लेडी का माउथ पूरी तरह से बीटल जूस से भरा हुआ था, राइट। तो ये आप लिख सकते हो कि वली के एक्सपीरियंस में ऐड कर सकते हो बस के, कि भाई उसको कैसे लोग मिले, वहां किस टाइप के लोग उसे दिखे। क्लियर, ठीक है, हाँ। अब जब बस पहुंची टाउन तो वहां खाली हो गई। अब वली जो है उसको पता था मेरे पास लिमिटेड ही पैसा है, मैं कैसे यहाँ से उतर जाऊं और पैसे खर्च कर लूं। तो उसने क्या किया, वो बस में बैठी रही। अब कंडक्टर ने ऑफर भी किया कि मैं तुम्हारे लिए जूस ले आता हूँ। अब कंडक्टर ने जब ये ऑफर किया तो वो दिखाता है अब उसका केयरिंग नेचर है ना, कंडक्टर का केयरिंग नेचर। लेकिन वली ने उसको भी डिनाई करा। तो ये कहीं ना कहीं उसका इंटेलिजेंस दिखाता है, है ना। विमल क्यों बोल रहे हो तुम लोग, हे भगवान क्या बच्चे हो, ठीक है। तो कहीं ना कहीं ये कंसर्न दिखाता है कंडक्टर का कि यार सच में केयरिंग था, ओके, वली की हेल्प करना चाहता था, उसको पता था ये बच्ची है। बीटल नट्स क्या होता है बताओ, क्या होता है, क्या होता है बीटल नट्स, क्या होता है बीटल नट्स, जल्दी से बताओ। बच्चे कह रहे हैं विमल होता है, अजय देवगन होता है। हे भगवान, कितनी जल्दी डिस्ट्रैक्ट हो जाते हो, कितनी जल्दी डिस्ट्रैक्ट हो जाते हो। Thank you Arsh, I am the teacher of your kind. What is your kind? चलो चलो, हाँ <coughs> हाँ वाह वाह वाह, कोई कह रहा है, कोई कह रहा है कि, अ, विमल है, कोई कह रहा है अजय देवगन है, पता नहीं क्या तुम लोग भी यार, वो पान सुपारी होता है ना, उसको बोलते हैं, ठीक है, ओके। चलो अब वापसी के टाइम पर, वापसी के टाइम पर वली क्या देखती है, जब, जब वो वली अपने घर से टाउन जा रही थी, वहाँ पर उसने तब एक चीयरफुल काउ देखी जो आराम से रोड क्रॉस कर रही थी, लेकिन वापस आते टाइम उसने उसी काउ को रोड साइड पर उसकी डेड बॉडी देखी। वैसे एनिमल्स की डेड बॉडी को क्या बोलते हैं, एक वर्ड होता है, क्या होता है वो वर्ड, जरा जल्दी से बता दो, जल्दी से बता दो क्या होता है एनिमल्स की डेड बॉडी को, क्या बोलते हैं, क्या बोलते हैं? भयंकर ही हो तुम लोग भी सही में। कॉर्प्स तो इंसानों की डेड बॉडी को बोलते हैं, एक वर्ड होता है जानवरों की डेड बॉडी के लिए, क्या वर्ड है, क्या वर्ड है, क्या वर्ड है? Very good Amogh, very good, ये है वो वर्ड, ठीक है। एनिमल्स की डेड बॉडी के लिए हम ये वर्ड यूज करते हैं, क्लियर? कैरकैस हम इसे कहते हैं, ठीक है। अब, अब इस साइट को देखकर ऑब्वियसली वो खुश नहीं हुई, लेकिन उसको थोड़ा सा कुछ कुछ छोटे लेवल पर लाइफ, डेथ और इस सब की मीनिंग समझ में आ गई, राइट। और जब उसे घर छोड़ा गया, वली चुपचाप अपने घर निकल गई, अंदर चली गई। उसकी मदर और वो जो भी, जो भी नेबर जिससे उसकी मदर बात कर रही थी, उन्हें कुछ पता ही नहीं चला कि वली कब गई और कब आई, राइट। तो उसके लिए ये बहुत ही फन एक्सपीरियंस हो गया। अब यहाँ से तुम लोग डेवलप करोगे वली का कैरेक्टर स्केच, ठीक है। वली क्या थी, बहुत ही अच्छा आप लिख सकते हो। She was a, uh, she was an 8 year old girl, was smart and sensitive. उसको पता था कि सेल्फ रिस्पेक्ट क्या है, बिल्कुल भी उसने इमेच्योरिटी से बिहेव नहीं किया डिस्पाइट हर यंग एज। इतनी छोटी एज की थी फिर भी उसने इमेच्योरिटी नहीं दिखाई, इंटेलिजेंट बहुत थी, क्यूरियस थी, उसको अकेले ट्रैवल करने में कोई प्रॉब्लम नहीं आई, आराम से ट्रैवल किया, प्लानिंग बहुत अच्छे से की थी, इतना पैसा नहीं था पर फिर भी, फिर भी, फिर भी क्या उसने पूरा अपनी जर्नी को सक्सेसफुल बनाया, अमाउंट पूरा कैलकुलेट करके गई थी बहुत ही तरीके से। तो अब ये सारी चीजें जो मैंने पीछे मेंशन की उसी के पॉइंटर्स यहाँ पर हम लिख देंगे, ठीक है, ओके। केसरी से बाहर आओ, बाहर आओ। बस कंडक्टर का कैरेक्टर स्केच जरूरी है क्योंकि कई बार पूछ लेते हैं कि भाई बस कंडक्टर, अ, का क्या रोल रहा, प्लस कैसे कह सकते हैं कि bus conductor was a friendly person, तो आप उसके एक्शंस और वो इंसिडेंट्स बताओगे। तो बस कंडक्टर बड़ा ही चीयरफुल और ह्यूमरस था, उसने पैसेंजर्स के साथ कहीं पर भी रूड बिहेव नहीं किया, एक मीडिएटर था जो सबको खुश रख रहा था। स्पेसिफिकली यहाँ पर बात की जाए तो वली की, उसको पता था कि छोटी बच्ची है, मैं इरिटेट करूंगा तो हो सकता है कुछ प्रॉब्लम हो जाए, तो उसी की तरह से उसे हैंडल कर रहा था, राइट। एंड, uh, वली के साथ फ्रेंडली भी था पर उसे चिढ़ा भी रहा था, calling her madam for acting grown up, ताकि वो जैसा एक्ट कर रही है कि मैं बड़ी हूं तो वो भी उसमें उसका सपोर्ट करे। एंड डिस्पाइट दिस उसको उसकी चिंता भी थी, तभी उसने उसको थोड़ा सा, अ, जूस ऑफर किया, है ना, और उसको पता था कि उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी क्या है वली की तरफ। तो ये आपके पास क्वेश्चन आ जाता है। एंथुजियाज्म होता है एनर्जी, ठीक है, हाँ, he was a funny and humorous man. अब यहां से आपके पास कुछ पॉइंटर्स बन जाते हैं। सबसे पहला तो देखो, age is not a barrier. अगर आपको लाइफ में कुछ बड़ा अचीव करना है तो एज लिमिटेशन नहीं है, एज बैरियर नहीं है। The people and surroundings are great book to learn. और जब आपको चीजें सीखनी है तो जरूरी नहीं है हमेशा आप किताबों में ही घुसे रहो। कई बार हम लोग लाइफ के एक्सपीरियंसेस और लोगों से सीखते हैं। ये कैसे पता चलता है हमें? ये हमें ऐसे पता चलता है कि इस चैप्टर में जो मैडम राइड्स द बस है, वली ने सारी डिटेल्स कहाँ से गैदर की, उसने लोगों को बोलते हुए सुना, है ना। तो आप इस पॉइंट को थोड़ा सा एग्जैजरेट करोगे, इलेबोरेट करोगे अगर ऐसा कोई क्वेश्चन आ जाता है। फिर whenever we want to achieve something, जब हमें लाइफ में कुछ अचीव करना है तो डिफिकल्टीज तो आएंगी ही। अब ऐसा नहीं है कि तुम लोगों को बिना मेहनत करे सीधा 80 ऑन 80 मिल जाएगा एग्जाम में। 5 घंटे हो, 6 घंटे हो, पढ़ना तो पढ़ेगा ही। तो बस यहाँ पर इस चीज को आप इलेबोरेट करोगे, पर इसमें वली का किस क्या इंसिडेंट ऐड करोगे, इसमें तुम उसकी पूरी प्लानिंग डिस्क्राइब करोगे कि उसने कैसे एक एक पैसा जोड़ा, उसका सारा कलेक्शन, ठीक है, बहुत टाइम लिया, ऐसा नहीं था आज प्लान करा और कल चली गई बस में, ऐसा कुछ नहीं था। सो she was sensitive, बहुत सेंसिटिव भी थी और at the same time fearless and quite determined थी। ये कैसे बताएंगे? सबसे पहला तो भाई अकेला उसने ट्रैवल किया, ठीक है, बहुत ही, अ, तरीके से प्लानिंग से वो पूरा उसने ट्रिप अपनी कवर कर ली, ठीक है, ओके, समझ में आई बात। चलो आगे बढ़े। The sermon at Banaras, the sermon at Banaras हो जाएगा, हो जाएगा, कर सकते हो तुम लोग, चलो डीमोटिवेट नहीं होना है, हो जाएगा। Come on boys and girls, इतने थोड़ी तुम लोग, मतलब ये तो ब-, बिल्कुल ऐसा कर रहे हो, तुमसे ज्यादा एक्टिव तो मुझे ऐसा लगता है एल्डरली लोग हो जाते हैं। हाँ अभी बस हो जाएगा, हो जाएगा। आज देखो First Flight खत्म हो जाएगी टोटल, सोचो शाम को सिर्फ कुछ क्वेश्चंस, मैंने इतने सारे लॉन्ग आंसर टाइप भी आज साथ के साथ डिस्कस कर लिए है। शाम में हम लोग थोड़े शॉर्ट आंसर टाइप और जो एक्सपेक्टेड क्वेश्चंस है, फालतू कुछ नहीं कराऊंगी, ठीक है, जो आने वाले हैं वही क्वेश्चंस कराऊंगी। और पोए-, पोएम की पीपीटी अपलोड हो चुकी है, आप लोगों को कहाँ चेक करनी है, आपको Telegram पर चेक करनी है, ठीक है, ओके। पोएटिक डिवाइसेस एक या दो नंबर के आ जाते हैं, आ जाते हैं, डरने मतलब ऐसे घबराओ मत, मोटिवेट करो एक दूसरे को। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, शाबाश। Boost is the secret of ma'am's energy. नहीं, you guys are the secret of my energy. Boost boost गया तेल लेने, तुम हो, तुम हो, तुम हो हमारी एनर्जी का सीक्रेट, समझ गए? चलो The sermon at Banaras. अब ये क्या है भाई, ये तो बहुत इजी सा चैप्टर है। इसमें क्या है, सरमन क्या होता है, वो प्रीचिंग, वो लेसन जो कोई भी रिलीजियस पर्सन देता है आगे। और जरूरी नहीं है रिलीजियस पर्सन कोई भी हो सकता है, मैं भी तुम्हें ज्ञान बांट रही हूँ, है ना। Very good, all is well, हम लोग कर सकते हैं, शाबाश, यही सुनना है मुझे। तो अब इस चैप्टर में पहला सरमन जो गौतम बुद्ध ने दिया था उसके बारे में है, और वो क्या बताता है, वो क्या बताता है, किसके बारे में था, वो लाइफ एंड डेथ के बारे में हमें सिखाता है। तो सारे चैप्टर्स देखो एक साथ करने के पीछे रीजन यही था कि सब इंटरकनेक्टेड है, तुम लोग समझ रहे हो, हर चीज, हर कोई ना कोई चैप्टर हमें मोटिवेट कर रहा है। तो ये चैप्टर में लाइफ एंड डेथ के बारे में था। अब गौतम बुद्ध के बारे में हमने क्या देखा, उनके हिस्ट्री के बारे में कि भैया नॉर्थ इंडिया की रॉयल फैमिली से बिलोंग करते थे, ओरिजिनल नाम था सिद्धार्थ गौतम, पढ़ने उन्हें भेज दिया गया था बाहर जब वो 12 साल की एज के थे, शादी भी हो गई थी, ठीक है, सेटल हो गए थे फर्स्ट क्लास, और रॉयल लाइफ जी उन्होंने पूरी 10 साल तक। लेकिन उनकी लाइफ में टर्निंग पॉइंट आया, कब आया? जब ये नहीं था कि शादी से पहले ही टर्निंग पॉइंट आया था, नहीं नहीं, मुझे ऐसा लगता है थोड़ा चेंजेस कब आए, जब उन्होंने बाहर देखा कि भाई दुख है दुनिया में, यही लाइफ नहीं है जो मैं देख रहा हूँ, ठीक है। उन्होंने क्या देखा, उन-, वो लोग वो किनसे मिले, टकराए एक सिक मैन से, एक एजड आदमी से, एक फ्यूनरल प्रोसेशन और एक बेगिंग मंक। सिक मैन यानी बीमार आदमी, ठीक है, एजड मैन यानी एक बुजुर्ग आदमी, ठीक है, उसके बाद एक फ्यूनरल प्रोसेशन यानी कि फ्यूनरल प्रोसेशन समझते हो, जो आखिरी डेथ सेरेमनी होती है वो उन्होंने देखा, राइट, और एक बेगिंग मंक, एक मंक को भीख मांगते देखा। तो उन्होंने सोचा यार लाइफ में तो बहुत सारी प्रॉब्लम है, बहुत सारी प्रॉब्लम है, और उन्हें रियलाइज हो गया कि एक्चुअली में ये सब जो हमारे लाइफ की लग्जरी होती है, मटीरियलिस्टिक प्लेजर होता है, ये सब तो इम्परमानेंट है, ये सब तो ट्रांजिएंट है। देखो यहाँ पर भी आप ये वर्ड यूज कर सकते हो। और इसीलिए उन्होंने अपनी रॉयल लाइफ को छोड़ दिया कि अब मैं नहीं ये कंटिन्यू करूंगा और मुझे स्पिरिचुअल नॉलेज गेन करनी है, मुझे सच जानना है। गुणांक इनएविटेबल की स्पेलिंग गलत हो गई है, बाकी ठीक है, ओके। तो गौतम बुद्ध अपनी इस स्पिरिचुअल जर्नी पर चल पड़े, ठीक है, एम्बार्क्ड होता है चल पड़ना। अब उन्होंने एनलाइटमेंट भी हासिल करी, कहाँ, अंडर द बोधि ट्री, और अपने इस नए ज्ञान को उन्होंने अपने तक लिमिटेड नहीं रखा। जैसे कि कहा जाता है नॉलेज को आप जितना शेयर करो, जितना शेयर करो उतना स्प्रेड होता है। यार आप Telegram मुझे लगता है गलत चेक कर रहे हो यार, कल रात को ही अपलोडेड है, देखो एक बार मैं फिर से अपलोड कर दूंगी अगर आप लोगों ने रिसेंटली ज्वाइन किया है। वैसे तो चेक करना मिल जाएगा, कल का पीपीटी है उसमें, ठीक है। His first sermon was delivered in the city of Banaras. तो पहला उनका जो लेसन था वो बनारस में ही था, होली सिटी ऑफ बनारस, इसीलिए चैप्टर का नाम है द सरमन एट बनारस, ठीक है। ऐसे तो उन्होंने कितनी जगह पर ज्ञान दिया होगा, लेकिन यही क्यों दिखाया गया है, क्योंकि उनका पहला लेसन था ये, ठीक है। और इस लेसन में कौन थी वो इंपॉर्टेंट रोल प्ले जिसने किया, किसा गौतमी। इसका क्या रोल था, देखो इसके बेटे की हो गई थी डेथ, राइट, और अब इसको ये बात एक्सेप्ट करने में बड़ी प्रॉब्लम आ रही थी। She was a grieving mother, very good, death is common to all, exactly. Kisa Gautami ये बात नहीं समझ पा रही थी।
ग्रीविंग मदर मतलब वही रो, रो रही थी, दुख था उनकी लाइफ में डेफिनेटली, और अपने बेटे को ठीक करने के लिए उन्हें दवाई की जरूरत थी। अब एक मैन डायरेक्टेड, अब एक आदमी ने बोला कि ठीक है जाओ तुम गौतम बुद्ध के पास जाओ, वही तुम्हारी हेल्प करेंगे और कोई तुम्हारे यहाँ पर हेल्प नहीं कर पाएगा। सो बुद्धा चैलेंज्ड हर, बुद्धा ने बोला, अब देखो क्या होता है ना, कई बार पेरेंट्स और टीचर्स यही करते हैं, जब लगता है कि इतना समझाने पर भी बच्चे को नहीं कोई बात समझ आ रही है, मैं पढ़ाई की बात नहीं कर रही हूँ, मैं बाकी चीजों की बात कर रही हूँ, लाइफ में चीजों की बात कर रही हूँ, तो हम लोग सोचते हैं चल यार एक बार ठोकर खाने देते हैं, खुद ही समझ आ जाएगा। यहाँ पर गौतम बुद्ध ने क्या बोला, अच्छा ठीक है मैं तुम्हारे बेटे को जिंदा कर दूँगा, लेकिन एक शर्त है, एक टास्क है। क्या टास्क है? तुमको क्या करना है, मस्टर्ड सीड्स लेकर आने हैं, ठीक है, और वो भी ऐसे घर से मस्टर्ड सीड्स लाने हैं। ये सुनकर तो किसा गौतमी वाज एक्सट्रीमली हैप्पी, लेकिन कैसे घर से, जहाँ किसी की डेथ ना हुई हो। आज तक कोई भी प्यार करने वाला, कहने का मतलब यह है कोई भी हो सकता है, आपका बिलवेड, आपका हस्बैंड, आप कोई भी घर में किसी की डेथ ना हुई हो, ऐसे घर से लेकर आओ मस्टर्ड। तो यहाँ तक सब ठीक था, पर ये हाउस अनटच्ड बाय डेथ मतलब जिस घर में कभी डेथ ही ना हुई हो, ये कैसे पॉसिबल है? है पॉसिबल? नहीं है, ठीक है। तो यहाँ पर किसा गौतमी को रियलाइज हुआ कि भैया ये क्या है, एक्चुअली में यूनिवर्सैलिटी है मोर्टेलिटी की। इसका क्या मतलब है कि डेथ जो है वो यूनिवर्सल है, सिर्फ मेरे साथ ये नहीं हुआ है, ये दुख मेरे साथ कितने लोग झेल रहे हैं, समझ गए, ठीक है, क्लियर। तो उन्हें समझ में आया जब उन्हें घर घर जाकर भटकना पड़ा और कहीं से भी उन्हें ये कैटेगरी, इस एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया में कोई फिट नहीं हो पाया। ओके, ठीक है। अब लेसन क्या मिलते हैं हमें किसा गौतमी के एक्सपीरियंस से? सबसे पहला कि बुद्धा ने जो क्या सिखाया है कि ग्रीफ एंड सॉरो वो ह्यूमन सफरिंग को बढ़ाते हैं, कोई फायदा नहीं होता है, ठीक है। आप बस एक चीज को लेकर रोते रहोगे, वो आपके दुख को बढ़ाएँगे, कम नहीं करेंगे। तो ऐसे इमोशंस को अपनी लाइफ से हटाना है और उनको दूर करना है। और यहाँ से जो समझदार इंसान है वो ये तो समझ जाता है कि लाइफ एंड डेथ इनएविटेबल है, अनअवॉइडेबल है। देखो लाइफ है तो डेथ भी आएगी ही, डेथ है तो लाइफ भी है, फॉर श्योर, राइट। तो ये अगर कोई सीख गया तो डेफिनेटली उसकी लाइफ से सारे नेगेटिव एलिमेंट्स ऑटोमेटिकली चले जाएँगे और वो हमेशा के लिए खुश हो जाएगा, ठीक है। एनलाइटमेंट का मतलब होता है ज्ञान। Very good, death is unavoidable, inevitable, ये वर्ड तो हर बच्चे को आना चाहिए class 10th के, ठीक है। So death is an unavoidable part of life. Death क्या है? एक अनअवॉइडेबल पार्ट है लाइफ का। जैसे कि उन्होंने एक एग्जाम्पल दिया, क्या बोला कि पेड़, पेड़ों से क्या होता है, कई बार फ्रूट्स गिरते हैं, है ना, तो हमारी लाइफ का भी एक नेचुरल एंड है। क्लियर? ही ऑल्सो कंपेयर्ड, उन्होंने लाइफ को एक फ्रेजाइल पॉट से भी कंपेयर किया है जो अल्टीमेटली टूट ही जाता है। तो इससे भी वो क्या दिखाना चाहते हैं कि रोने धो-, रोना धोना जो है वेस्ट है, ठीक है। फ्यूटिलिटी का मतलब होता है वेस्टेज, कि ये सब वेस्ट है, क्या करोगे रो के। लेमेंटिंग होता है एक्सप्रेशन ऑफ ग्रीफ, दुख जताने के लिए जो वर्ड यूज किया है वो लेमेंटिंग है।
समझ गए? दुख का एक एक्सप्रेशन है कि भाई जो जिसकी डेथ हो गई है बस अब उस पर दुख जताने का कुछ नहीं है। आप you know life is all about moving on. Fog का वो याद करो, मूव्स ऑन, कल सिखाया था। Now you have to connect all the chapters. इसीलिए बोल रही हूँ कि थीम्स को दिमाग में बिठा के रखो, कभी भी कुछ भी कनेक्ट करने आ सकता है, ठीक है। फॉग में पढ़ा था लाइफ मूव्स ऑन, क्या कह रहे हैं गौतम बुद्ध? कुछ अलग बोल रहे हैं, यही बोल रहे हैं। हो सकता है पैरेलल क्वेश्चन आ जाए, कैसे लिखोगे? यहीं से लिखोगे। क्लियर है? क्लियर है, बहुत बढ़िया। चलो आप किसा गौतमी का कैरेक्टर स्केच वैसे आता नहीं है, पर फिर भी हम लोग सेफ साइड रहेंगे, लिख देंगे, ठीक है। किसा गौतमी थोड़ी सी सेल्फिश हो गई थी, नो डाउट, ठीक है। उसको बड़ा दुख था अपने बच्चे की डेथ का, अपने ब-, बच्चे को लेकर वो हर जगह जा रही थी, हेल्प लेना चाहती थी। सीक जो है ये सॉर्ट आई मीन सीक का पास्ट टेंस है, राइट। तो उसका दुख हमें दिख रहा है, लेकिन डोंट यू थिंक उसका ये एक्शन कहीं ना कहीं क्या दिखाता है कि थोड़ी सेल्फिश हो गई थी वो इस मामले में, क्योंकि भूल गई थी ये बात कि अब जिंदा थोड़ी हो सकता है कोई मरा हुआ इंसान, है ना। Very good, everything is temporary. तो ऐसे आपको कनेक्ट करना है। अब आप बोलते हो ना कि मैम हम कैसे टैकल करें, हमें नहीं समझ आता पैरेलल क्वेश्चंस, तो आपको थीम्स को कनेक्ट करना पड़ेगा आपस में, ठीक है। ट्रांजिएंट मतलब temporary. Very good, very good. The ball poem को कनेक्ट करो, जॉन बेरीमैन, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, होश में आ गए हो तुम लोग सभी, क्या बात है, क्या बात है। जॉन बेरीमैन का द बॉल पोएम कनेक्ट करो, वो भी तो यही सिखाता है, लॉस इज अनअवॉइडेबल, है ना, आपको मूव ऑन करना पड़ेगा। तो सारे चैप्टर्स कनेक्ट कर सकते हो और यहीं से आपके पैरेलल क्वेश्चंस बन जाते हैं। कुछ अलग थोड़ी आउट ऑफ सिलेबस थोड़ी पूछ लिया है, यहीं से कनेक्ट करना है बस। और यहाँ से आप लिख दोगे कि भाई वो एक टाइम पर सेल्फिश, सेल्फिश हो गई थी क्योंकि वो एक इम्पॉसिबल कंडीशन आगे रख रही थी। इसके बाद हम आते हैं अपने आखिरी चैप्टर पर, विच इज द प्रपोजल। पहले तो एक बार जोरदार तालियाँ, हम लास्ट चैप्टर पर पहुँच चुके हैं। बहुत बढ़िया, बहुत अच्छा जोश, मुझे लग ही नहीं रहा कि हम लोग ने पूरी फर्स्ट फ्लाइट ऑलमोस्ट हमारी डन होने को है, मुझे लग ही नहीं रहा, ठीक है। अभी लेती हूँ क्वेश्चंस, एक बार जल्दी से द प्रपोजल खत्म करते हैं, ठीक है, ओके। तालियाँ हो जाए एक बार जल्दी से, सबके लिए, सबके लिए, सबके लिए, जो थक गए हैं उनके लिए भी कोई बात नहीं यार, जितनी देर तक थे तुम थे, ठीक है। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। चलो चलो, and I want session and होने तक यार 6000 लाइक्स भी कर दो फटाफट से, तो मेरे लिए और मोटिवेशन बढ़ जाएगा। So the proposal by Anton Chekhov. अच्छा, ये चैप्टर में ना एक बहुत ही सिंपल सा आपका, अब एनसीईआरटी रीड करके नहीं जाना है आपको। तुम्हें क्यों लगता है मैंने पूरा फर्स्ट फ्लाइट में इतना टाइम लिया, तुमको वापस से एनसीईआरटी पढ़ने बोलूँगी? बिल्कुल नहीं, अब बुक खोलनी नहीं है, हर एक इंपॉर्टेंट एलिमेंट मैं समझा चुकी हूँ, नहीं खोलनी है बुक, अब चिल करो, रिलैक्स करोगे इसके बाद, ठीक है, ओके। बिल्कुल डाल सकते हो, अगर आपको कोई कोट आता है तो वो डाल सकते हो, बिल्कुल डाल सकते हो, ठीक है।
थक के चेहरे लाल हो गए, अभी मैंने अपना चेहरा नहीं देखा, मेरा चेहरा कैसा हो गया है, ठीक है, बहुत बढ़िया। ये तो इजी चैप्टर है। इसमें तुमने क्या क्या थीम देखा? सबसे पहले हमने क्या देखा? This chapter is a mirror to Russian society, ठीक है। ये चैप्टर क्या है? ये ए है, ठीक है, रशियन सोसाइटी का एक मिरर है। वैसे तो हर लिटरेचर का एक टॉपिक आपको सोसाइटी का मिरर ही बोलना चाहिए, लेकिन ये हमें रशियन सोसाइटी दिखाता है। अब रशियन सोसाइटी को लेकर ये मत सोचना कि मैं रशियंस के पीछे पड़ गई हूँ, नहीं, ठीक है। यहाँ पर हम लोग क्या देखते हैं? वेल्दी एंड एलीट क्लास का सुपरफिशियल नेचर, ठीक है। इसको थोड़ा अलग फॉर्मुलेट करती हूँ मैं, okay, superficial nature of wealthy and elite class, कि यार दिखाएँगे तो ओ my God, मतलब इतना प्यार, my darling, my love and blah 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 blah, लेकिन एक्चुअली में वो कुछ नहीं होता है, ठीक है। आपने देखा बहुत क्लियरली किस तरह से चुबुकोव इतनी प्यार से फिर उसको ग्रीट करने लगा, पर पीछे पीछे सोचा था यार ये पैसे मांगने तो नहीं आ गया है ना, ठीक है। तो ये यहाँ पर हमें क्या दिखाता है, क्या दिखाता है? क्या हो गया तुम्हें, क्या हो गया, क्यों हंसने लग गए? हाँ, ग्रीड हमें दिखाता है हाई सोसाइटी का, बहुत बढ़िया। एलीट क्लास का हमें सुपरफिशियल नेचर दिखाता है। और कुछ, और कुछ तुमको लग रहा है, और कुछ लग रहा है जो तुम ऐड कर सकते हो? और सेल्फिश नेचर, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, है ना, सेल्फिश नेचर, ठीक है, क्लियर। चलो अब इसके बाद this is a one act play, it is a farce by Anton Chekhov, ठीक है। वन एक्ट प्ले मतलब एक तरह से कॉमेडी है, बहुत ही अब्सर्ड सा आपको लगेगा ऑल्दो, लेकिन बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक ये कवर करता है। एक ही एक्ट में पूरे एक ही एक्ट में प्ले खत्म है ये, ठीक है। और society, yes very good, society का रिफ्लेक्शन हमें देता है फनी और कॉमिकल मैनर में अपने कैरेक्टर्स के थ्रू। अब इस चैप्टर की शुरुआत किससे होती है? लोमोव आता है, एक अनएक्सपेक्टेड विजिट देता है। लोमोव पता है ना तुमको, हमारे इस कैरेक्टर का रोमियो है, ठीक है। अभी जूलियट से मिलने आया है उसको प्रपोज करने। प्रॉब्लम कहाँ पर आती है एक बार हम देख लेते हैं पहले पूरा सेटिंग। चुबुकोव का घर है ये, क्योंकि प्ले है तो ये सारी चीजें मैटर करती हैं, ठीक है। चुबुकोव का ये घर है, ओके, एंड लोमोव यहाँ पर इवनिंग अटायर में आया हुआ है। इवनिंग अटायर बहुत स्पेशल ड्रेस होती है। तुम सोचो कि, अ, तुमको फ्रेंड को कहीं घूमने जाना है, सिर्फ कहीं, या समझ लो स्कूल तक जाना है या कुछ ऐसा है, और वो बिल्कुल शादी के ड्रेस में आया हुआ है, तो थोड़ा सा, थोड़ा सा क्या होगा, ये ऑड लगेगा ना, ऑड लगेगा ना भाई। तुम लोग पढ़ भी लो साथ में, ये मत करो, ये मत करो, ठीक है।
तो इवनिंग अटायर में आता है जिसकी वजह से चुबुकोव थोड़ा सरप्राइज हो जाता है कि यार ये ऐसे कपड़ों में क्यों आ गया यहाँ। कभी तुम्हारे पड़ोसी ऐसे करें कि भाई हमें चीनी चाहिए और वो सज धज के आ गए बिल्कुल लहंगा वहंगा पहन के, तो थोड़ा सा लगेगा कि अरे ये क्या हो गया। सो चुबुकोव वाज हैप्पी, बड़ा खुश तो हुआ वो उसे देख के, लेकिन उसके अपीयरेंस को देख के सरप्राइज हो गया और पूछा कि भाई क्या हो गया, आज पार्टी वार्टी है क्या, तुम इतना सज धज के क्यों आए हो। तो लोमोव उसको क्या बताता है कि मैं यहाँ पर एक छोटी सी रिक्वेस्ट करने आया हूं, मैं आपकी बेटी का हाथ मांगने आया हूं, ठीक है, ओके। सो चुबुकोव थॉट, चुबुकोव को लगा कि यार ये कहीं पैसे तो नहीं मांगने आया है, लेकिन जैसे ही लोमोव ने बताया कि मुझे आपकी बेटी से शादी करनी है, कौन थी बेटी, नटालिया, ठीक है, तो चुबुकोव बड़ा एक्साइटेड हो गया और वो अपनी बेटी को बुलाने चला जाता है। इसके बाद, इसके बाद अब होता क्या है, होता क्या है, चुबुकोव को जैसे ही पहले तो ये पता चलता है जाने से पहले कि नो-, लोमोव मेरी बेटी का हाथ मांगने आया है, तो वो उसको तरह तरह के जो है देखो जेस्चर्स के थ्रू दिखाता है, एज if वो लोमोव को कितना पसंद करता है, उसको हग करता है, ठीक है, उसको किस करने लगता है, क्या रिवील करता है कि भाई मैं तो कब से यही चाहता था कि मेरी बेटी और तुम शादी कर लो, ठीक है, इस तरह से। And Chubukov got filled with excitement, Chubukov एकदम खुश कि भाई मैं तो बहुत खुश हूं कि मेरी बेटी की शादी हो जाएगी लोमोव से। अब तुम्हें क्या लगता है ये एक्साइटेड क्यों था, उसके एक्साइटमेंट का रीजन क्या था, क्या रीजन था? हाँ हाँ पक्का पक्का बताओ, उसके एक्साइटमेंट का रीजन क्या था कि मेरी बेटी की शादी हो जाएगी, ये रीजन था? क्या लगता है क्या रीजन था, क्या रीजन था? रीजन ये था that he was happy, reason was that he was happy to get his daughter married to a wealthy family, ठीक है, सब चीज के पीछे पैसा ही एक रीजन था। वो बड़े खुश थे कि चलो, अ, लोमोव जो है वो एक अच्छे अमीर परिवार से बिलोंग करता है, तो मेरी बेटी भी अमीरों में ही जाएगी। और इनके भी, इनके यहाँ ना रशियन सोसाइटी में देयर वाज दिस कल्चर कि वेल्दी फैमिलीज का जो भी अलायंस होगा, ठीक है, आप कोई भी मैरिज वगैरह जो भी सक्सेसफुल होगी वो कैसी होनी चाहिए, वो वेल्दी फैमिली में ही होनी चाहिए, ठीक है, clear. He revealed about Natalia, उसने क्या रिवील किया कि देखो अब यहाँ पर लोमोव पूछता तो है कि मैंने तो अपने दिल की बात बता दी, व्हाट इफ नटालिया इंटरेस्टेड नहीं है, तो वो क्या बोलता है कि नटालिया जो है, नटालिया जो है वो खुद एक लव सिक कैट है, ठीक है, उसको खुद वो चिढ़ाता है नटालिया को ये बोलकर कि यार वो तो कब से मरे ही जा रही है कि शादी हो जाए उसकी फटाफट से, उसको चाहिए ही नहीं, है ना, ठीक है, उसको तो शादी करनी ही है, ओके क्लियर।
अब द टेंडेंसी ऑफ, यहाँ से क्या रिफ्लेक्ट होता है, यही चीज जो मैं आपको बता रही थी कि ये वेल्दी फैमिलीज की टेंडेंसी होती है कि उसी घर में शादी करनी है जहाँ लड़का और परिवार एकदम अमीरों वाला हो, ठीक है, ताकि एक अच्छा इकोनॉमिक सेंस बने। और कहीं हद तक ये बात ठीक भी है कि भाई अपनी बच्ची के लिए वो फाइनेंशियल सिक्योरिटी चाह रहे थे, है ना, ठीक है। इसके बाद, इसके बाद अब लोमोव को, लोमोव अकेला बैठा होता है और वो चले जाते हैं अपनी बेटी को बुलाने। वहाँ पर लोमोव अपना डिस्क्रिप्शन देता है। लोमोव की एज क्या होती है, 35। उसको प्रॉब्लम होती है पैल्पिटेशंस की, बहुत उसको मतलब बहुत reg-, इरेगुलर हार्ट बीट होती है उसकी, स्वेटिंग उसको चालू हो जाती है, नर्वस वो बहुत जल्दी आ जाता है। Please don't use gold digger, it's not a right word, ठीक है। अब यहाँ पर उसको नींद भी नहीं आती है, उसको प्रॉब्लम होती है बहुत ज्यादा। तो ये सारा डिस्क्रिप्शन हमें पता चलता है उसके मोनोलॉग में जब वो खुद से बात कर रहा होता है। और वो क्या डिसाइड करता है कि यार मेरी एज सही है एकदम शादी की, मुझे वैसे भी कोई अच्छी लड़की मिलनी नहीं है तो मैं नटालिया से ही शादी कर लेता हूँ, क्योंकि उसके दिमाग में एकदम एक, अ, टिपिकल वो थिंकिंग थी कि नटालिया अच्छी खासी तो दिखती है यार, गुड हाउसकीपर है, घर का भी ध्यान रख लेती है, स्मार्ट भी है, ब्यूटीफुल भी है, पढ़ी लिखी भी है, और वो खुद को मैनेज कर लेता है और मना भी लेता है कि अब मैं नटालिया से शादी करूँगा। लेकिन फिर भी ही वॉज फीलिंग कोल्ड, थोड़ा सा नर्वस था, ऑब्वियस है यार, ठीक है, शादी होने वाली है भाई बच्चे की, ठीक है। अब यहाँ पर, यहाँ पर, अब यहाँ पर इसके बाद डिस्प्यूट शुरू हो जाता है उनका ऑक्सन मेडोज पर। बहुत इंपॉर्टेंट है ये। लगा था कि एक बहुत रोमांटिक प्रपोजल हम देखेंगे, लेकिन हुआ क्या, बहस छिड़ गई दुल्हा दुल्हन में, लड़ाई हो गई। क्या हुआ देखो यहाँ पर, पहले तो दोनों में बड़ा फ्रेंडली कॉन्वर्सेशन शुरू हुआ। चुबुकोव ने बताया ही नहीं नटालिया को कि वो तुम्हें प्रपोज करने आया है, राइट। और दोनों की कॉन्वर्सेशन वो नॉर्मल बात कर रहे होते हैं कि सडनली ऑक्सन मेडोज का कन्वर्स वहाँ पर टॉपिक छिड़ जाता है, जो कि ऑलरेडी डिस्प्यूटेड प्रॉपर्टी थी, जिसको लेकर पहले से बहुत बहस चलती थी, राइट। अब एक हीटेड आर्ग्यूमेंट शुरू हो जाता है। नटालिया बोलती है कि ये हमेशा से हमारी जमीन थी, लोमोव बोलता है नहीं ये तो हमारी जमीन है, और इस तरह से दोनों की बहस चालू, चालू हो जाती है, शुरू हो जाती है, ठीक है। Lomov claimed that his aunt's grandmother gave the meadows for free use of Chubukov's grandfather's peasants. Lomov क्या बोलता है कि देखो मेरी आंट की ग्रैंडमदर ने तुम्हारे घर वालों को ये जमीन दी थी ताकि तुम इस पर आराम से खेती कर सको। इनफैक्ट चुबुकोव के दादाजी के किसानों को, पेजेंट्स होते हैं फार्मर्स, इनको दिया था, राइट। तो आइडली तो ये हमारी जमीन थी, हमने ही तुम्हें फ्री में काम करने दी थी ये, ताकि तुम यहाँ पर खेती करो और पैसे कमाओ, राइट। लेकिन ये कंटिन्यू रहता है, लड़ाई झगड़ा कर रहे होते हैं, कोई बहसबाजी से पीछे नहीं हटना चाहता है। एंड लोमोव सेज कि अगर तुम्हें यकीन नहीं है तो मैं डॉक्यूमेंट्स भी दिखा दूँगा, वो तो पूरे प्रूफ देने को तैयार है। लेकिन नटालिया मानने को रेडी नहीं है। नटालिया सेज नहीं, मुझे सुनना ही नहीं है, ये मेरी जमीन है।
ओके, ठीक है, क्लियर। अब इसके बाद नटालिया अपने पॉइंट्स रेज कर रही है, पर थोड़ा सा जब अगर आपने ये चैप्टर लाइन बाय लाइन देखा होगा तो चुबुकोव तो एकदम प्रूफ देने को रेडी है ना, वो कह रहा है मैं डॉक्यूमेंट्स दे रहा हूँ ना जमीन के, मेरी जमीन है। नटालिया एक शब्द नहीं सुनना चाहती है, वो बोलती है कि भाई हमारे पास ये 300 सालों से थी तो ये हमारी है, हम मुझे नहीं करना पेपर वेपर का कुछ भी, ठीक है। और वो ये भी बोलती है कि हमने, याद है तुमको थ्रेशिंग मशीन दी थी, हमें कितनी प्रॉब्लम आई थी, फिर भी हमने तुमसे नहीं कहा, तुम कितने बेकार नेबर हो, हमें तो लगता था तुम बहुत अच्छे हो। अब यहाँ पर लोमोव ये समझ बैठता है कि नटालिया उसको लैंड ग्रैबर बोल रही है कि तुम जमीन छीनने वाले एक कल्प्रिट हो, ठीक है, ओके। दे अब्यूज्ड ईच अदर। और सोचो यार, जो उनका एक लव लाइफ हमें देखने को मिलने वाला था वो कैसे शुरू हुआ एक दूसरे के अब्यूजेस से। मन में कितना इन लोगों के भरा हुआ एक दूसरे के अगेंस्ट हेट्रेड, वो सब कुछ हमने देखा। लोमोव के ग्रैंडफादर को अब्यूजेस मिल रहे हैं, उनको ड्रंकर्ड बोला जा रहा है, उसकी छोटी आंट को नस्तासिया को बोला गया कि वो एक आर्किटेक्ट के साथ भाग गई थी। नस-, नटालिया यहाँ तक कि लोमोव को एक रास्कल भी बोल देती है, चुबुकोव उसको विलन बोल देता है, और स्केयरक्रो, मॉन्स्टर, न जाने क्या क्या। तो मुझे बताओ ये सारे नेगेटिविटीज के साथ एक रिलेशनशिप कैसे डेवलप हो? तो ये सब क्या है, ये क्या है? ये हमें दिखाता है कि कितना आर्टिफिशियल रिलेशनशिप है इन वेल्दी फैमिलीज का। कहां पर, कहां पर, कहां पर? रशिया में। या ये जो सोसाइटी दिखाई गई है, जरूरी नहीं है कि हम रशियन कल्चर को ही टारगेट कर रहे हैं, it's you know related to most of the elite class, यही थॉट प्रोसेस होता है। चुबुकोव अनइंटेंशनली रिवील्ड, और वहां पर अनइंटेंशनली चुबुकोव जो है वो रिवील कर देता है कि अरे यार इससे मैं कैसे शादी करा दूं तुम्हारी, ये तो बेकार है। और ये सुनते ही नटालिया को होता है रिग्रेट कि अरे भाई ये क्या कर दिया, वापस बुलाओ अब उसे, मुझे अब इसी से शादी करनी है, मुझे तो पता ही नहीं था कि ये शादी के लिए आया है, ठीक है, right. So she was in hysterics. Hysterics का मतलब क्या होता है? Strong push and pull of emotions. जब आप बहुत सारे इमोशंस एक साथ फील करते हो तो वो चिबुकोव को बोलती है कि आप वापस बुला लो, मुझे शादी इसी से करनी है, राइट। लोमोव रिटर्न्ड, लोमोव वापस आता है, कॉन्वर्सेशन फिर से शिफ्ट कर दी जाती है और अब वो बात कर रहे होते हैं शूटिंग की तरफ, लेकिन अभी भी प्रपोजल हुआ नहीं है। चैप्टर का नाम है द प्रपोजल, पर किसी ने किसी को प्रपोज नहीं किया है, ओके। अब अनदर आर्ग्यूमेंट शुरू होता है, किस पे लड़ते हैं अब वो लोग? डॉग्स पर। पहला आर्ग्यूमेंट किस पे था? ऑक्सन मेडोज पर, ठीक है, ओके। दूसरा आर्ग्यूमेंट डॉग्स पर शुरू हो गया और उनके डॉग्स का नाम क्या था? स्क्वीजर एंड गेस। अब स्क्वीजर जो था वो नटालिया का डॉग था, 85 रूबल्स में उसने खरीदा था। गेस जो था वो लोमोव का डॉग था। दोनों अब एक दूसरे के डॉग को क्या करते हैं? ह्यूमिलिएट करने की कोशिश करते हैं। नटालिया को ये लगता है कि स्क्वीजर बेटर है, ठीक है, क्यों? लोमोव का गेस बेकार है। लोमोव बोलता है नहीं मेरा डॉग जो है वो बेटर है, तुम्हारा डॉग ओवरशॉट है, उसकी लोअर जॉ जो है छोटी है, वो अच्छा हंटर नहीं बन सकता। तो इस तरह से दोनों एक दूसरे को चिढ़ाने लगते हैं और टीज अगेन वही फाइट इनकी शुरू हो जाती है। क्लियर? ठीक है।
अब आर्ग्यूमेंट इतना ज्यादा बढ़ जाता है, एस्केलेटेड मतलब इतना ज्यादा बढ़ जाता है कि हर कोई हाइपर हो जाता है। और लोमोव को तो वैसे भी प्रॉब्लम थी ही, उसको पैल्पिटेशंस का इशू था और वो बेहोश होकर गिरने लगता है, ठीक है। बिल्कुल तीनों ही देखो क्वारलसम नेचर के थे। चुबुकोव एज में बड़े थे तो आइडियली उन्हें शांत कराना चाहिए था अपने बच्चों को, पर कुछ नहीं किया उन्होंने ऐसा, वो भी इसमें पार्टिसिपेट कर रहे थे। तो काफी हमने इनका क्वारलसम नेचर यहाँ पर हम लोग देख रहे हैं अपने सारे ही कैरेक्टर्स का, राइट। कर्सिंग कंटिन्यू रहती है, गालियां दे रहे हैं एक दूसरे को, अब्यूज कर रहे हैं एक दूसरे को, और इनफैक्ट यहाँ ये सब में क्या होता है, लोमोव जो है बेहोश हो जाता है। अब उसको उठाने की भी कोशिश होती है पर कोई फायदा नहीं होता, उन्हें लगता है कि लोमोव हो गया है, अब इसकी हो गई है डेथ, ठीक है। और तभी लोमोव को अचानक से होश आता है, अचानक से उसको थोड़ा पानी वानी पिलाया जाता है। एंड चुबुकोव अब इस सिचुएशन में क्या करते हैं, उनको नहीं समझ आता कि अब क्या किया जाए, कैसे हम आ, इस सिचुएशन से बचे, तो वो क्या बोल देते हैं कि चलो यार तुम्हारी शादी करा देते हैं, ठीक है। चुबुकोव क्या करते हैं, अपनी बेटी के लिए बेस्ट डिसीजन लेना चाहते थे, तो वो ऐसे ही बोल देते हैं कि चलो यार मैं मान लेता हूं इस प्रपोजल को, जबकि कोई प्रपोजल हुआ ही नहीं, ठीक है, कोई प्रपोजल हुआ ही नहीं। लोमोव और नटालिया के बीच में कोई रियल प्रपोजल हुआ ही नहीं था, ये सिर्फ इन्होंने अपनी मुसीबत को कम करने के लिए, to get rid of her daughter, उन्होंने इसको एक्सेप्ट कर लिया। सो चुबुकोव वहां से एग्जिट लेता है और फिर से दोनों में लड़ाई शुरू हो जाती है, राइट। और क्या मस्त तरीका है उनकी मैरिज लाइफ को शुरू, आई मीन मैरिड लाइफ को शुरू करने का, है ना। बार बार वो अपने स्क्वीजर और गेस्ट को लेकर लड़ने लगते हैं। तो ये आप क्या देख रहे हो सिंपली कि भाई कैसे मटीरियलिस्टिक पोजेशंस पर आर्ग्यूमेंट कंटिन्यूड रहता है और एक बहुत ही सुंदर रिलेशनशिप की बिगिनिंग कैसे होती है आर्ग्यूमेंट से, ठीक है। क्लियर है, समझ में आया? तो ये हिपोक्रेटिक एक तरह से देखा जाए तो सोसाइटी में आप देखोगे प्रोमिनेंट हिपोक्रेसी हमें देखने मिली, ठीक है। हिपोक्रेसी, कितने दोगले लोग हैं, सामने कुछ पीछे कुछ। अभी तक अगर लड़ाई नहीं हुई होती तो पता ही नहीं चलता कि इनके मन में एक दूसरे के लिए कितना नेगेटिविटी भरा हुआ है, है ना। अब नटालिया को अगर आपको कैरेक्टराइज, पूरा कैरेक्टर स्केच देना है तो आप कैसे दोगे? देखो, she was a woman of 25, 25 साल की थी, लोमोव के घर के पास रहती थी, अनमैरिड दोनों ही थे, ठीक है। बहुत अच्छा घर के कामकाजों में सब चीज बढ़िया था, लेकिन she always longed for love, इसीलिए उसको लव से कैट बोला है चुबुकोव ने। उसको हमेशा से लाइफ में क्या चाहिए था कि भाई कोई पार्टनर हो, ठीक है। तुम लोग पढ़ नहीं रहे हो, शाम को क्वेश्चंस दूंगी तब पता चलेगा, रुक जाओ। आज तो ऐसा करूंगी ना, सारे घुमा के एमसीक्यूज बना दूंगी और वो एक्सट्रैक्ट बेस्ड, और फिर देखती हूँ कितना तुम लोग आंसर कर पाते हो, ठीक है, तब देखती हूँ मैं।
हर फादर टीज्ड हर, इसीलिए उसके फादर उसे लव सिक कैट भी बोलते थे, ठीक है। और लोमोव को लगता था बड़ी एजुकेटेड है, लेकिन हमें उसकी हरकतों से बिल्कुल भी नहीं लगा, क्योंकि जिस तरह से वो क्वारलसम एटीट्यूड अपना बिहेवियर दिखा रही थी तो कहीं ना कहीं लग रहा था कि यार टू बी वेरी ऑनेस्ट वो लेवल का एजुकेशन नहीं है। एट फर्स्ट वो आर्ग्यू करती है लोमोव से ऑक्सन मिडोज पर, कभी डॉग पर, और उसको रीजन भी नहीं पता होता कि ये आया क्यों है, ठीक है। बिना बात के एकदम पेटी इश्यूज, पेटी इश्यूज क्या होते हैं? पेटी इश्यूज मतलब बहुत ही छोटे से टॉपिक्स पर वो लड़ने लगती है। डिस्पाइट बीइंग शार्प माइंडेड, बहुत स्मार्ट और शार्प माइंडेड होने के बाद भी, पूरा डिफेंसिव रोल निभाने के बाद भी, बाद में कोई सेल्फ रिस्पेक्ट नहीं है, एक्सेप्ट कर लेती है लोमोव का प्रपोजल और carry on, they carried on, ठीक है, ओके, समझ गए। अच्छा, अगर चुबुकोव का कैरेक्टर स्केच देखोगे तो बड़ा ही प्रैक्टिकल मैन था, नो डाउट, ठीक है। उसको अपने पैसे और स्टेटस की बड़ी चिंता थी। अपनी बेटी की शादी का उसको जो सपना उसने देखा ना, वो सिर्फ किस पर्पस से था? Sense of security, financial security, social standing, wealth etcetera, okay. वो चाहते थे कि नटालिया जो है लोमोव से शादी करे, उसके पीछे सिर्फ एक रीजन था, वो था लोमोव का wealth and status, okay, because ये उनकी फैमिली को बेनिफिट देगा। चुबुकोव जो थोड़ा मैनिपुलेटिव भी थे, नो डाउट, कि दूसरी बारी देखो चुबुकोव उसको लोमोव को मना के भी ले आए, है ना, यूजिंग हिज डॉटर जो उन्हें चाहिए था उसको मना के ले आए ताकि यार मैं एटलीस्ट मेरी प्रॉब्लम चली जाए। He tried to convince Natalia, Natalia को भी कन्विंस करने की कोशिश की कि लोमोव जो है अच्छा मैच है यार, उससे शादी कर लो। ओवरऑल चुबुकोव अगर हम देखें तो वो सिर्फ और सिर्फ उसके कैरेक्टर से क्या पता चलता है कि पैसे और स्टेटस के लिए ही ये इंसान इस पूरे चैप्टर में था, ओके। लोमोव का कैरेक्टर स्केच के बारे में आपको क्या कहना है? लोमोव थोड़ा सा देखें तो नो uh, डाउट, ठीक है, यहाँ पर आप यू कर देना। So he decided to propose, no doubt उसने नटालिया को प्रपोज किया था आउट ऑफ लव, वो गया था आउट ऑफ लव, लेकिन जब उसने अपने बारे में बताना शुरू किया चीजों को, डोंट यू थिंक कि वहां पर रिवील हुआ कि वो अपने लिए वो ये सोच रहा था कि मुझे कोई तो मिलने वाली है नहीं, तो मैं ये सेटलमेंट कर लेता हूँ, मैं नटालिया से ही शादी कर लेता हूँ, है ना। तो ये थोड़ा सा हमें एक तरह से कॉम्प्लेक्स कराता है उसके कैरेक्टर स्केच को लेकर, कॉम्प्लेक्सिटी देता है। So Lomov was prone to palpitation and eccentric behaviour. अब उसके साथ थोड़ा हेल्थ इश्यूज भी थे, ठीक है, हेल्थ इश्यूज भी थे, पैल्पिटेशंस का प्रॉब्लम था, हैवी ब्रीदिंग उसको होती रहती थी, और उसको शादी करनी थी नटालिया से, लेकिन आ, बिल्कुल उसने छोड़ा नहीं बहस करना। ट्रिवियल मैटर्स, बहुत ही छोटे से मैटर पर वो लोग लड़ रहे थे, है ना, जैसे कि ऑक्सन मेडोज हो गए, पेट डॉग्स हो गए, लैकिंग कॉन्फिडेंस, और कॉन्फिडेंस भी नहीं था उसके अंदर प्रॉपरली, और रोमांटिकली प्रपोज भी नहीं कर पाया, कुछ नहीं कर पाया और बेहोश और हो गया। तो ये सारी चीजें हमें देखने मिलती है। उसकी मैच्योरिटी भी हम देखते हैं कि भाई अपने मैरिज को ऑलमोस्ट रुइन करने ही वाला था, प्रपोज करने गया था तो प्रपोज करके आता, ये क्या कर दिया।
ठीक है, ओके। ट्रिवियल मैटर का मतलब होता है बहुत छोटी छोटी सी बात। And with this we have completed our First Flight. अब पूछो डाउट्स, अगर कोई डाउट्स है तो जल्दी से, ठीक है, ओके। अब आप लोगों के पास, ओ by the way there was this शायरी, देखती हूँ मैं, रुको, अगर मुझे अच्छी लगी। किसी बच्चे ने यार यहाँ कमेंट्स में डाली थी, एक बार मैं देखती हूँ फटाफट। हम्म, ओके ओके, चलो ये है आपकी शायरी भाई। क्या है देखो, नटालिया ने एक वक्त पे लोमोव को खो दिया और नेल्सन मंडेला ने अपनी स्पीच दी। एक मिनट यार, मुझे पढ़ लेना पड़ेगा पहले, ये क्या लिखा है, रुको रुको, प्रैक्टिस कर लेने दो एक बार। ओहो बहुत बढ़िया यार, बहुत बढ़िया। नटालिया ने एक वक्त पे लोमोव को खो दिया, ठीक है, पहले वाले लाइन में यही हुआ था ना, नटालिया ने एक वक्त पे लोमोव को खो दिया और नेल्सन मंडेला ने अपनी स्पीच दी थी in Union Buildings amphitheatre in Pretoria, ठीक है, ऐसे याद करना है, समझ गए। ये शायरी आई थी भाई अलौकिक की तरफ से, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया अलौकिक। अब, अब यहाँ पर, यहाँ पर, अ, हिस्टेरिक्स का मतलब आप लोग पूछ रहे हो, तुम लोग को याद है फुटप्रिंट्स विदाउट फीट में भी तुमने ये चैप-, ये वर्ड पढ़ा था, जब वहां पर मिसेस हॉल जो एकदम पागलों की तरह, जब बहुत आप इमोशंस को एक्सप्रेस कर देते हो ना, वही जो रिफ्लेक्शन होता है उसको हिस्टेरिक्स बोलते हैं, कि एकदम होश में नहीं होते आप, या तो बहुत खुश होते हो या तो बहुत ज्यादा दुखी होते हो या बहुत ज्यादा रो रहे होते हो, ये इसको हम बोलते हैं इन हिस्टेरिक्स, ठीक है। क्वारलसम नेचर इज लड़ाई झगड़े वाला नेचर, ठीक है, okay. Did Valli do good ride the bus without tolding her mother? हाँ, वेरी गुड मोहित। देखो ये वाला क्वेश्चन आ रहा है एग्जाम में कि क्या वल्ली ने सही किया बिना अपनी मम्मी को बताए वो निकल गई। तो इसमें ना तुम लोग दो पर्सपेक्टिव लिख सकते हो, बैलेंस्ड होके चलो कि बिल्कुल उसने सही नहीं किया, बिकॉज हम इस बात को कहीं भी प्रमोट नहीं करेंगे, प्रमोट नहीं करेंगे कि भाई एक छोटे बच्चे को घर से बिना बताए निकल जाना चाहिए, ठीक है। हम उल्टा यहाँ पर ऐसी चीजें लिख देंगे कि नहीं, she didn't, uh, uh, you know choose the right way without informing her mother about the trip, she could have informed her mother and उसकी मदर जो है आराम से उसको कंपनी कर देती। तो आप प्लीज इसको पॉजिटिवली लिखना, ठीक है, नेगेटिव मत देना। Uh, conversation between Natalia and, uh, and Gregory, ये मेरे को लग रहा है मैंने कल कराया है आप लोगों को, कराया है ना ये वाला क्वेश्चन। देखो एन ग्रेगरी जो है वो तो ट्रू लव की तलाश में जाएगी, लेकिन नटालिया का कैरेक्टर में आप थोड़ा सा क्या देखोगे कि वो फाइनेंशियल सिक्योरिटी की तरफ जाएगी, ठीक है। ये मैंने कल कराया है, मुझे ऐसा लगता है, मुझे ऐसा लगता है।
ओके, हाइपोकॉन्ड्रियाक पूछ रहे हो। हाइपोकॉन्ड्रियाक जो वर्ड यूज हुआ है वो यूज हुआ है लोमोव के लिए। Lomov was you know a hypochondriac. क्यों? क्योंकि वो अपनी बीमारी को लेकर हर टाइम एंग्शियस रहता था कि भाई मुझे तो ये ये प्रॉब्लम है, वो उसको ना ऐसा लगता था कि बस मैं बीमार ही हो जाऊंगा, ठीक है। ओके यार, एक्सट्रैक्ट बेस्ड क्वेश्चंस अब हो जाएंगे, First Flight के तो हो जाएंगे क्योंकि मैंने सारा एकदम इंपॉर्टेंट फ्रेजेस लेके समझाया है, ठीक है, क्लियर। ये मैंने कॉन्वर्सेशन नटालिया और एन फ्रैंक की कराई है तुमको, क्लियर क्लियर। हमारी english मैम का नाम है Deepika and the first army chief is general Cariappa. बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। चलो all right then, all right. मैंने थीम्स आपको शुरू में ही तो बता दी, पेपर टाइम में नहीं हो रहा है यार, आप लोग लिटरेचर से शुरू करो या ग्रामर से शुरू करो, उसके बाद प्रोसीड करो अपने राइटिंग सेक्शन के साथ and then go with, uh, reading section, ठीक है। चलो all right then, thank you so much. I will see you in, uh, कितने बजे मिलना है हमें आज? I will see you at 5, yes, ठीक है। हम लोग की क्लास है, वहाँ क्वेश्चंस हम लोग करेंगे एंड देन रात को 9 बजे है हमारी वॉर, ठीक है। क्वेश्चंस देख लो, बढ़िया बढ़िया क्वेश्चंस होंगे ग्रामर के, तो थोड़ी सी तैयारी भी हो जाएगी। इनकेस कोई ग्रामर रिवाइज कर रहा है अपनी सेल्फ स्टडी में तो उसको मदद मिल जाएगी। कुछ लिटरेचर के क्वेश्चंस भी डालूंगी, राइट। और फन सेशन हम लोग का रहेगा, आप लोगों को डेफिनेटली हेल्प मिलेगी, तो वहां मुझे मिलना। And bye bye, thank you so much, I will see you in the next class. पढ़ाई कर लो तब तक, रिवाइज कर लो। अ, स्लाइड आपको मिल जाएगा अभी Telegram पर, ठीक है। 10-15 मिनट तो दोगे ना सांस लेने का, फिर मैं आपको सेंड कर दूंगी, ठीक है। Bye bye.